गुड मॉनिंग स्टुडेंट आपका स्वागत है मेरे चैनल शोट एंद पे मेरा नाम है किसंसा और मुझे आठ सा लोग पढ़ाते हुए अब तक हम रियल नंबर और पेयर ओफ लीनेर उक्वेशन मतलब वह पोलिनोमियल कर चुके हैं ठीक है आज से हम पेयर ओफ लीनेर उ चली है और एक वन सोट लेक्शर डाल चुका हूँ जिसमें साथ छे गंटे 20 मिनिट की है मैंने सारे कुशन करवाए मतलब mcq केस इस्टेडी असरसन रीजन और लॉंग कुशन सोट कुशन प्रिविएस से तो उनको जागे देखो आपकी तियारी बहुत अच्छी हो जाए होने तो चेप्टर का पहले नाम देखते है क्या लिखा हुआ है और सबसे पहले क्या है और सबसे हैं जहो। इन सब चीजों का मतलब समझोलें, सबसे पहले हम रिक्रम समझते हैm equation क्या होती है ठीक है ? equation का मतलब क्या होता है ? अरहम से ठीक है ? तो मैं इसको लीग देता हूँ क्योंकि time बचाना है और फिर इसको करते है पहले लिग देता हूँ equation होती क्या है til देखो यह मैंने definition में लिख दी, क्या होता है equation, an algebraic expression, algebraic expression हम पढ़ चुके हैं, polynomial में, जो लोग नहीं समझे, पहली बार आया हैं, वो ध्यान रखे हैं, an algebraic expression with equal to sign is called equation, आई बात समझ में, मतलब ऐसा algebraic equation, जिसके equal to में कोई sign हो, तो उसको क्या बोलते हैं, equation, आई बात समझ में, कोई दिक्कत या था, जैसे example देखो, 4x equal to 8, या 3y minus 5 equal to 7, या 3x plus 2y equal to 10, यहाँ पर क्या है, इन दोनों में देखो, खासियत देखो, इसमें एक variable है, x, इसमें भी एक ही variable है, क्या है, y, और इसमें दो variable है, x और y, ठीक है, तो आप क्लास 9 में पढ़के आचुके हूँ, बार-बार repeat कर रहा हूँ, फिर बता देता हूँ, इसकी standard form क्या होती है, linear equation की, चलो अभी जब linear equation पढ़ेंगे, उसमें बताऊंगा standard form क्या होती है, आई बाद समझ में, तो इसको हम equation बोलते हैं, और इसको solve कैसे करते हैं, देखो, 4x equal to 8, तो यहां से x equal to 8 upon 4, मतलब x equal to कितना गया है, 2, मतलब 2 क्या है, 2 इसका एक, x equal to 2 इसका एक solution है, मतलब जिसको हम equation में put करेंगे, तो मेरा answer आजाएगा, जिसको हम equation में put करेंगे, तो मेरा answer आजाएगा, आई बाद समझ में, कोई doubt यहां तक, मेरे ख्याल से नहीं होना चाहिए, समझ में आगया होगा, इसी तरीक से इसको solve करेंगे, तो क्या हैगा, 3y equal to 7 plus 5, तो यहां से कितना आजाएगा, 3y equal to 12, 12, तो y equal to कितना आजाएगा, 12 upon 3, मतलब y equal to 4, मतलब y equal to 4 इसका क्या है, एक solution है, आई बाद समझ में, सर उसको कैसे solve करेंगे, महां तक अभी पहुच रहें, यह थी मेरी equation, आई बाद समझ में, अब दूसरी चीज क्या है, दूसरी हम पढ़ेंगे, linear equation क्या होती है, तो heading डालो, linear equation, linear equation, ठीक है, कि linear equation क्या होती है, आई बाद समझ में, हर एक एक चीज को समझेंगे, फिर हम chapter को समझेंगे, इसको लिख देता हूँ, ताकि आपका time बचे, आप देखो, linear equation क्या होती है, ठीक है, if the greatest exponent or power, ठीक है, greatest exponent or power, underline कर देना, if the greatest exponent or power of a variable, in an equation is one, then the equation is linear equation, जैसे यहाँ देखो, x की highest power कितनी है, one, ठीक है, यहाँ पे देखो, 4x की highest power कितनी है, one, और 5 की y की कितनी है, one, तो इसको हम क्या बोलेंगे, linear equation, आई बाद समझ में, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, कोई समस्या नहीं है यहाँ तक, अब देखो, यह मैं मिटा देता हूँ, अब अगली heading देखते हैं, जल्दी से, ध्यान से देखो, यह मैं मिटा देता हूँ, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है देखो क्या है अगली हेटी अगली हेटी है मेरी linear equation linear equation in one variable ठीक है one variable ठीक है समझ में आ गया अब देखो ये क्या होता है ध्यान से देखो इसको भी लिखते है है ना note down कल लो इसको अब देखो क्या क्या रहा है linear equation in one variable ठीक है इसका क्या मतलब है देखो ध्यान से an equation of the form ax plus b equal to 0 क्या लिखा हुआ है किस form में होनी चाहिए ax plus b equal to 0 या ax equal to b where a and b are real number and a not equal to 0 a क्या नहीं होना चाहिए 0 क्यों देखो भाई अगर इसको एको मैंने 0 रख दिया तो 0 multiply anything तो 0 हो जाएगा क्या 0 b के बराबर हो सकता है नहीं तो a 0 नहीं होना चाहिए क्योंकि यह linear equation बचेगी ही नहीं आई बात समझ में अब इसकी इसके पार में हम पढ़के आ चुके हैं जैसे कि यांपल लिखा मैंने यहीं पीछे वाले यांपल कि 4x equal to 8 तो यहां से x कितना जाएगा 8 upon 4 मतलब x equal to 2 यह होगे और दूसरी equation देख लो जैसे 3x minus 5 equal to 7 तो यहां से क्या हो जागा 3x equal to 7 plus 5 मतलब 3x equal to 12 तो x equal to 4 आई बात समझ में तो मतलब इस तरह की equation को क्या बोलते हैं हम linear equation in one variable अब ध्यान देना हमने class 9th में अच्छे जे पढ़ा था क्या था जैसे कि मैंने को equation लिखी 3y equal to 6 तो यहां से y कितना आ गया मेरा 6 upon 3 मतलब y कितना आ गया 2 तो इसको मैं graph में plot करता था इस तरीके से याद होना चाहिए आपको यह 1 y equal to 1 और y equal to 2 यहां पर आएगा न तो इसकी line हमेशा किस के panel आती थी x-axis के ऐसे याद आया कि नहीं ठीक है तो कोई equation जो इस form में होगी उसकी line हमेशा किस के panel आएगी x-axis के आई बास समझ में not down कर देना और इसका एक और example देखो ठीक है यह मिटा देता हूंगे ठीक है यह आपको समझ में आ गया होगा आप में लिख लिया होगा अच्छे से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए यहां तक ठीक है तो यह आ गया अब जैसे मैंने यह लि होती थी देखो ध्यान से यहां गया मेरा 0,0 यह होता है 1 यह होता है 2 तो यहां पर यह बना के हम ऐसे लाइन खीजते थे तो इसकी लाइन हमें सा किसके आती थी किसके पहला लाती थी y-axis के तो याद रखना x equal to something जो भी होगा उसकी लाइन हमेसा है y-axis के पहला लाइगी औ आई बात समझ में मेरे ख्याल से सारी बात बहुत अच्छे से clear होगी अच्छे से मैं आपको समझाने में कामियाब रहा होंगा अब note down कोड़ो अगला topic हम देखते है linear equation in two variable ठीक है यह one variable है two variable में क्या होता है अब देखो next क्या है linear equation in two variable इसका क्या मतलब है देखो जान से and equation of the form के इस कौनजी form है ax plus by plus c equal to 0 या या ax plus by equal to c equal to 0 where a b c are real number and a not equal to 0 ठीक है a और b भी लिख लो and b b b not equal to 0 is cold is की लिख ले है आर लिख लेतने है आर इज आएगा ना एक है ना इज आएगा इज इज कोड linear equation in two variable देखो इसमें दो variable है कौन कौन से देखो जहन से एक तो x है variable और एक variable y है ठीक है इसी तरीक से एक variable x है और एक variable y है आई बास समझ में तो इसी को और यहाँ पे exponent की highest power कितनी होनी चाहिए 1 पावर कितनी है यह यहाँ पे भी 1 यहाँ पे भी x की power 1 y की भी power 1 ठीक है तो इसी को क्या बोलेंगे हम linear equation in two variable आई बास समझ में मेरी ख्याल से समझ में आ गया होगा अच्छे से no down कर लो एक एक point में clear करते हुए चल रहा हूँ इसको no down करो अब अगला देखते है क्या कह रहा है अब देखो next topic क्या है हमाल solution of an equation ठीक है कि equation का solution का क्या मतलब है the value or values of variable or variables is used in equation which makes two sides of equation equal to the equation is called solution of the equation definition नहीं समझ मैं कोई बात नहीं परिशान मतों example से समझ लो जैसे कि यहां देखो इसको मैंने solve किया तो क्या जाएगा 2x equal to 10 plus 4 मतलब 2x equal to 14 तो x equal to 7 मतलब x equal to 7 रखने पे क्या यह दोनों बराबर हो नहीं देखो तो 2x7 minus 4 equal to 10 मतलब कितना है गा 14 minus 4 equal to 10 और 10 equal to 10 क्या यह बराबर होता है बिल्कुल होता है आई बात समझ में मतलब क्या हुआ x equal to 7 इसका एक solution आई बात समझ में यहां पे देखो इसको solve करते हैं तो इसको अभी फिलाल याद रखलो यहां पे अगर मुझे 6 लाना है तो मुझे x equal to 3 रखना होगा और y equal to 2 रखना होगा आई बात समझ में अगर यह दोनों में यहां पे put करूंगा तो कितना आएगा देखो 5 into 3 minus 3 into 2 equal to 6 तो कितना आ जाएगा यह 15 minus 6 ना करो 3 कर लो इसको भी यह एक काम करो यहां पे 9 कर लो ठीक है 9 कर लो इसको तो ही रखो इसको 9 कर लो ठीक है तो यह कितना आ जाएगा 6 तो इकल टू 9 तो क्या 9 equal to 9 होता है बिल्कुल होता है मतलब x equal to 2 और वो x equal to 3 और y equal to 2 इसका क्या है एक solution है आई बात समझ में मेरी खाल से solution of an equation का मतलब आपको clear हो गया हुआ अच्छे से अब हम main अपना topic पढ़ते हैं जो chapter का नाम था यह अभी तक introduction था जो इस chapter में यूज ह अच्छे से मैंने आपको समझा दिया अच्छे से देखना आपको समझ में आ जागा अब main topic पढ़ते हैं हमारा chapter क्या है तो heading डालो इसको हम पढ़ते हैं यह note down कर लो अब देखो हमारा अगला topic जो chapter main chapter है pair of linear equation in two variable अभी तक जितना पढ़ाया वह introduction था two linear equation of the form form याद रखना form क्या है ध्यान से देखो form है हमारी ax plus by plus c equal to 0 और क्या है ax plus by equal to c taken together forms of pair of linear equation in two variable मतलब दोनों को देखो यह पहले वाले की तरह है देखा जान से देखो इसी form में है यहाँ पर बस प्लस है चलो इसको प्लस कर लो आपको confusion हो तो इन दोनों को प्लस कर लो ठीक है इसी form में है यह यह वाली देखो जान से यह वाली इस form में है और इस वाली को देखो यह वाली इस form में है एक यह, एक एक, यह, क्या लिखा हुआ है यह रहा, जहां पर कुछ ना हो, महाँ वन होता है, चलो वन भी हटा दो, कोई बात नहीं, एक, एक, यह, एक, यह, कुछ ऐसा-ऐसा है, चलो, एक काम करतो, इसको वन ही कर लो, ठीक है, एक जगे कितना आ रहा है? वन, एक, इक, जगे एक, बी की जगे टू, वाइक, इक जगे याँ एक, यह, एक, पर पर पलस है, यह, माइनस है, बस यह डिफरेंस है, तो इसको हम क्या बोलते है, pair of linear equation in two variable, आई बाश समझ में, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, ये था हमारा पूरा अब तक का chapter क्या है, अब इसके हम solution देखेंगे, क्या pair of linear equation in two variable, किसको solve कैसे करते हैं, आई बाश समझ में, तो इसके अब heading डालो next, next कि solution of linear equation in two variable, heading डालो फि linear equation in two variable, समझने से पहले, हमें ये समझना होगा, कि consistent और inconsistent का मतलब क्या होता है, ध्यान से देखो, a system of simultaneous linear equation, simultaneous मतलब दो linear equation, या एक भी ले सकते हो, एक से भी हो जाएगा, ठीक है, वैसे दो से ही होगा, एक से नहीं होगा, और system of simultaneous linear equation is said to be consistent, if it has at least one solution, उसका कम से कम एक solution हो, example से समझो, जैसे कि मैंने क्या लिखा, ध्यान से देखो, कि 2x minus 4 equal to 10, तो यहां से कितना जाएगा, 2x equal to 10 plus 4, मतलब 2x equal to 14, तो x equal to 7, मतलब पूरी दुनिया में, जितने भी real number है, उसमें सिर्फ 7 ही एक ऐसा number है, जो इसको satisfied करेगा, और कोई number satisfied नहीं करेगा, आप चाहिए घर पे करके देख लेना, आई बास समझ में, तो इसको बोलेंगे consistent, क्योंकि इसका at least एक solution है, आई बास समझ में, कि इसका एक solution है, at least का मतलब समझो, कम से कम ही, एक से ज्यादा भी हो सकता है, जैसे मैंने लिखा, 2x plus 4y equal to, कितना हो गया, 40, तो यहाँ पे देखो, एक से ज्यादा, अगर मैं x को 10 रख रहा हूं, और y को 5 रख रहा हूं, तो मेरा काम हो रहा है, बिलकुल हो रहा है, आई बास समझ में, तो इससे मेरा एक सोल्यूशन आजाएगा, दूसरा देखो, दूसरा सोल्यूशन क्या है, कि अगर मैं x को, क्या रख रहा हूं, मैं, 7, 4, 28, और 7, 2, 14, 12, तो x को अगर मैं 6 रख रहा हूं, और y को मैं 7 रख रहा हूं, तो भी मेरा सोल्यूशन मिल रहा है, देखो द्यान से, य यह भी एक सोलीशन है तो ऐसे कई सारे सोलीशन मिलेंगे तो जिसका सोलीशन मिले कम से कम एक मिले एक से जहाना भी मिलेंगे तो भी चलेंगे तो उसको क्या मूं लेंगे हम consistent inconsistent क्या होगा देखो ध्यान से देखो system of simultaneous linear equation is set to be inconsistent if it has no solution जैसे मैंने क्या लिखा अंडरूड 3x minus y equal to 10 और क्या लिख लिया 2x अंडरूड ऐसे लिख लो अंडरूड 3x minus 2y equal to 20 ठीक है अब इसको मैं solve करूँगा तो इसका कोई solution नहीं आएगा ऐसा कोई भी number नहीं है जो इसको satisfied कर दे आई बात समझ में तो बहुत अच्छे से समझना बहुत ही प्यारा बहुत जबर्दस कोशन है बहुत प्यारा conceptual concept है इसमें कि consistent का मतलब क्या होता है और inconsistent का मतलब क्या होता है अच्छे से समझ में आ गया होगा अब अपनी heading डालो system of linear equation in two variable के solution केतने तरीके हैं तो इसको note down कर लो अगला वो करते हैं note down कर लो इसको अब हम देखेंगे solution of linear equation को कैसे solve करते हैं ठीक है दिहान से तो heading डालो solution of linear equation in two variable two variable ठीक है अब इसको solve कैसे करते हैं दो method होते हैं इसके ठीक है ध्यान से समझना दो method कौन-कौन से ध्यान से ऐसे बना ले ना जैसे मैं बता रहा हूँ ठीक है तीर बना के पहला method क्या होतता है graphical method पहला होता है graphical graphical method ठीक है और दूसरा होता है algebraically method अब इस सिर्फ समझो आप फिर इसको detail में अभी सिर्फ अब graphical method में भी तीन होता है कौन-कौन से देखो ध्यान से पहला होता है unique solution या नहीं और एक और इसका नाम क्या है और एक और नाम क्या है intersecting intersecting solution ठीक है intersecting solution ठीक है आई बहुत समझ में इस तरीके से ग्राफिकल में क्या होता है parallel solution ठीक है क्या बोलते है इसको parallel solution और इसका दूसरा नाम क्या है no solution ठीक है clear रहे यहां तक और तीसरा क्या है हमारा तीसरा होता है इसमे infinitely many solution many solution infinitely many solution ठीक है ओर इसका दूसरा नाम क्या है coincident solution ठीक है coincident solution ठीक है के लिए रहे इतने तरीके से इनको हम detail में पढ़ेंगे अभी सिर्फ note down कर लो आप algebraically method में दो method होते हैं हमारे कौन-कौन से एक तो substitution method substitution substitution method ठीक है substitution method ठीक है और दूसरा क्या होता है यहां पर थोड़ा तीर ऐसे बना के लिख लो elimination elimination method ठीक है elimination method कि लिए रहे यहां तक मेरी ख्याल से समझ में आ गया होगा अच्छे से एक एक point अच्छे से ठीक है सबसे पहले इन तीनों को पढ़ेंगे ठीक है फिर उसके बाद उन दोनों को पढ़ेंगे इन पांस solution पर यह पूरा chapter ठीक हुआ है अच्छे से समझ में आ गया होगा मेरी ख्याल से बिल्कुल अच्छे से जैसे मैंने चार्ट बनाया वैसे ही लिखो वैसे हम solve करेंगे अच्छे से अब heading डालो आप unique solution ठीक है unique solution को पढ़ते है actually में होता क्या है अब देखो अब देखो जो हमने पढ़ा unique solution पहले solution और no solution उसका graph कैसे बनता है ठीक है ध्यान से देखना तो अभी graph समझ लो बनता कैसे है इसको detail lecture मैं इसके बात बताता हूं अगले एक करके एक एक topic को मच्छे पड़ेंगे बिल्कुल graph बनाएंगे उसका और उसको समझेंगे कैसे हो रहा है ठीक है तो unique solution का graph देखो हमें पता है ये हमने पढ़ा है x-axis और y-axis ठीक है तो ये होता है मेरा क्या ये होता है मेरा plus y ये होता है minus x ये क्यों होता है plus x और ये क्यो सब्सक्राइब डाइब से यहां पे बनेगा काटेशान प्लेन सराव कि और तीसरा देखो यह क्या है मीरा देख देखो वाइनस से प्लस एक्स और यह फ्लस मीट यह क्या है से इसके ग्राव Стब कैसे है मैं कि ल'llok पैंसे बना के दिखा रहा हूं ताकि आपको समझने में दिख्कत ना है यूनिक सॉल्यूशन का ग्राफ हमेशा एक दूसरे को intersect करेगा मतलब एक लाइन कुछ इस तरीके से आएगी ठीक है और एक लाइन कुछ इस तरीके से जाएगी इस तरीक से तो इन दोनों ने एक दूसरे को कहां कट किया, यहां देखो, यहां पर एक दूसरे को कट किया, इस वाले को यहां पर, यह, तो यह इस unique solution है, जहां पर इन दोनों ने एक दूसरे को कट किया, यह वाली जो equation है, यह red पान वाली, इसको लिखेंगे हम A1X plus B1Y plus C1 equal to 0 से, और इ यह था मेरा यूनिक स्विशन पहलोल स्विशन को कैसे लिखेंगे ध्यान से देखो पहलोल सोल्यूशन का गराफ कुछ ऐसे आएगा इस तरीके से यह आगया एक लाइए और इसी के पैलल यह दूसरी लाइप इस तरीके से ठीक है यह किसी भी उसमें आ सकता है मतलब ऐसा नह लेकिन आएगा कैसा पहले आई बास समझ में और infinite मेनी solution का गराफ कैसे आएगा देखो यह लाइन आएगी कुछ इस तरीके से इस तरीके से और इसी के उपर एक और लाइन आ जाएगी कैसे देखो जहां से इस तरीके से मैं डोटेट बना रहा हूं यह वाली ठीक है यह दोनो कोनाज़ाव कि इस पहल हम डिटेल में बढ़ेंगे फीर इसको पढ़ेंगे फिर हम इस अब हैडिंग डालो आप यूइक सोल्यूसन स्टैस्ट एंड ग्राफ ऑस यूँनिक सोल्यूसन नोड़ाओं करो उसको करते हैं इसको में टाहर पाहूं, ठीक है? आप लेत को सबस्तूं 1 अए और तीन अलेगा बनाओ यांपल यह और इन तीन अलग अलगी में और उंपलिए और मों सब्सका कर लेकिशा न है कि इस पर एक से पूर्णिया है यह कैसे सब्सक्राइब करें इस मांट विए गोट सा मिया है X plus 5 minus 3 equal to G जिल्या ले आता है अब इसकी रखेंगे इससे A1 X plus B1 Y plus C1 equal to G जिसे आठे कुछ नहीं हो तो उस्टाटी क्या हुँटा है 1 इन्हापे भी कुछ नहीं है इन्हापे क्याम लगा रहे है 1 तो A1 कितना आजा लेखो A1 जाजा 1 कि यह हो गा गा गा? 1 पो गूद सब्सक्राइब कि यह गा में यह गा? अब इसको देखो, इस सिट्रेशन को रिखो, क्या दिखा हो गा? 3x minus 2y minus 4 equal to g इसी कंपेशन को किससे? A2x plus B2y plus C2 equal to g कितना है, कहा है? A2 मेरा कितना है? A2y है? V V2 कितना है? minus 2 और C2 कितना है? minus 1 किलिया नहीं करका है? अब ratio डिएँगा अब इसका वहों में स्यत्य इस्यां घ्रद माईनस में सब्सक्राइब है की इसलाहियताओ अपंट संप्यों हाँ वो not equal to a mistake, even upon 2. यहां से इटा, यह minus यहां के यहां होगा है, प्रमाल चुमाल को चाहिए बराबर नहीं है? यह बराबर नहीं है, इसा मतब क्या हुआए? यह जो equation है, यह है unique solution, यह exactly one solution. आएंगा समझे, में इधासे समय में आविया हुआ, अच्छे से मतब दो लो एक चीज़, और इसको लेखे है, तिके? सबसे परिक, क्या यह standard phone में है? नहीं है, यह standard phone में है, यह बिपुछते चाहो, तो आप गोला बनाने कैसे है? यह बिपुछते चाहो, यह बिपुछते चाहो, तो यह standard phone में है? अभी नहीं है, इसको इसा लेखे है, तो क्या हो जागे है? यहाँ से दिको, तो क्या हो जागे है? 2x plus 4y minus 10 is equal to j, और comparison to a1x plus d1y plus c1 is equal to j. इतना, even equal to 2, even equal to 4, once even equal to minus 10. आगे, कि इंगा जूज़ी पर समें को, यह बिपुछते चाहो, तो क्यों में है? इसको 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 आप एको, a2x plus b2y plus c2 equal to j. आप वनिये को सा अप अजरी हमेडो às चाहत को उया हुआ एुद ओित अचछ जरा शरी आप वागे,द ए before हो ओो और हो किव डिक थेसे जा हो यह जैन से लिक पितन लगो जास अबत कया हुआी efficacy. किसी स्वानगाती है sao किसी इतना हर ए रिभ एप्धाτι है और पिसी कितना है उसी करिक से वे अपान युप रीज़िक्ट करें किसी क Kickstarter रिभ ए घडर है और पिस्टा रीज़िव है ठमान कितना है तो थे अपिटम अभरतो माइनस से माइनस कर दियादु नहीं अगले क्यां से रहा है इहां से रिजल यहां से रिए पास, E1 अपोन E2 इपल टू, E1 अपोन E2 नो एकल टू, शिंबल आपोन C, जब भी रिए अजया है, तो इसका मुझा पहुत है, नो सोलिविशन, नो सोलिविशन, ठीक है, नो सोलिविशन, और पैनल लाइस, आप सिंपल साहा कोई इतर आप की ज़ा देखते हैं तो को इसको जार एक स्टैंटर पूर्म कोगा क्ई गणा है a1x plus b1y plus c1 equal to j sine के साथ वे जिए को साथ जो बेजर से सथी यहां से कितना आजागा a1 equal to 4 b1 equal to 6 c1 equal to minus कुशी तरीस है पर हिर सेशनगों वो रिए सो जेहां अग्ले क्लिएसन को जिहां a == ऴार आसवां 254 कितना हमाय हिए एक किटने चलंगेक प्ते हें और प्ते एक अनी तो इस न मिकिना कैना उसकी है पार हें जाया, हुआ ही पिना वीज़ू नितालेंगे किता है शीवा माइनस का फूर्थी और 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 माइनस का फूर्थी दिद्धा फूर्थी और फूर्थी और फूर्थी और फूर्थी और फूर्थी और यह त करदा फ़िटो कि बराबार आजाहें तो इतको बोलते हैं बंशलेटों कि ऊपर जाहें बराबार आजा है तो इसे टीयों किसे और गिरलेटों तो यह तीलों कैसे कंबेंजन करते हैं कैसे एक्वेशन का पता करते हैं बहुत अच्छे से मैंने आपको समझ दिया में जाल के समझ में आगया होगा अच्छे से नोट डाउन करना एक पॉइंट समझ के लिखना अच्छे से दिखना इन सब को आपकंपाईरेशन में आजे द इसको बहुत अच्छे से समझ लेना इसी फिर पूरा है ये चेप्टर पर इस है तो हमारा प्राइच्व कंपेंजर में सबसे पहले रिजर्ट के आया था इसका मतलब क्या होता है हमारा ग्राफिकल की इप होता है मतलब कैसे बना इस तरी से यह एक्से से तो पाला मारत बात पर लाइन किसे आएगी यह तो यह पूंद है यह खूंद है कि आपके ऐसे को सब्सक्राइब ऐसे बनागें ग्राफिक्दियूर्क्स अच्छा ग्राफिकम पर गाते हैं दोने के खना दाटैक्द आपके दूहरें को इस तो अचांग अच्छा हो पांगें 001 शोन जो झान गोचे जिस हो ओर नहीं बहुते हैं तो यूइक शोड़ें सो यूणिक शोलीुटन एक वर करने-ट्र आव ऑल वो स्टिंट नहीं उनिक शोली शोलीयूशा टीकए को तो जो एक पोलों इंटर सार्थिस आंटकों इंटर साथिक आई इंटर सेक्ट intersecting कि ले दिद्या नमेर invari, तीनों का, अच्छे रिस्न मेरा और आज व अब आजयो मतबर ये consistent होता है कि inconsistent तो ये होता है consistent Just consistent également मतब क्या होता है बादेशन हैं जिसके At least one solution, I papod independent, independent का नमतब चाहोता है कि वैल्यू की दूसे पेड नहीं करते हैं अब दूसरा है है यह अधर है था है नूसरा है अधर लाइद नहीं तो दीवन अपून बीडू किसके बराबर रहता है नोट इक्वेल टू सीवन अपून सीदू कि लिए रहा तक मेरे जांसे समय में आ या होगा कोई दिक्कत निया तक नोट डाउन कर लो इसको को अब देखूं ये मारा की तैकर इसागर का जैसे लाओ तरह को में इसमेरों इसति हैं कि यह से आप पय्ले लें चैसे यिए और नहीं है आए ऐसे आए है इसे अचित है यह दोन चैसे जो और उनले का अश्की किसी आप बढ़ी तेर इसको ड़िए इसो वोड़ा तरह नो लूब इसको इसको बोलते हैं पैललल या लान्स कि लिए यह कैसा होगा गर सिसंट की इनकंसिस्टेंट यह गोगा इनकंसिस्टेंट इनकंसिस्टेंट कंन चिस ए ओर इसमें चाहों रहें इंडी पैन तो यह जो हो रहे है इंदी या रहे हैं के आपकर नेस अंच हो यह चाहिए वम आपकों इसे इना संपरेबगा नोग को के इसके पेस्ट रेहां यह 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 इस तरिके से इसके आटशा के आटेसे यह जेह आंडियाघ्याटि ऐसे इस तरी कसे अगर फिसी के उपर णहां नाख म ponieważ इसको बोलता है को इसको निथा इनीन। थो प्रहें हम जूसलिए खुलाइटी है खाँ मैंने मंसें ओर इसका दूसरार नाम जांतने enough को इंसीद्हयम इसको ऑट फ्लिए लाध के दो किरिया रहा है में सबस्त शुरुक्त ओर यहाँ पा Bentelod यहता है अर्य इस देंट पर यहाँ है ओंट ऐcon एप रहा है कि यह अधिक पूरा चार्ट बना अच्छे से एक एरफोर साइच को परना लेना और इसको संभाली गरता क्या कि जितना कुछ है इस चार्ट के अंदर है मैंने सारा आपको बहुत अच्छे से संजा दिया यूनिक चार्ट देगे इसमें सब कुछ है एक जगे सारी चीज कंप और टहरा से बbonता है और गराब बनेंगा तो हम कैसे प्रवां करेंगे हमें कैसे पताचुरिगा तो है कि जाकि पने मैंने झेंड कि मैं क्या लिए है को स्वीषिकरण और इंडर सेंड जराफ्लेएज रभी तुर प्रिछल जो हो regal तरीका देखना तर्यू करता हूं कि इसकोल लिए चाहिए त्यानिया मैं एक्स प्लस वाइप इपुल तो यहां से नहीं क्या लेशकता हूं यह एक्स इक्वल तो 3-1 यह एक्स इक्वल तो 3-5 कोई साथ यह तो किसे को लो शागत आफ नहीं मैं आपको समझाने के लिए डाहरा हूं depends on the तो फ्योंल प्लस या माइनस गोगा उसको उपर लिता है तो तो जट्रें सेटें होगा उसको निचेंगा अब यहां पर वेली रोगों मैंने एक्स को 0 रखा तो 0 अब यहता मुखतम हो मैं तो 3-0 पासा 3 3 1 रखा 1 रखा 3-1 equal to 3 3 2 रखा तो 3-0 equal to 0 और भी रखा इसलिए 3-3 equal to 0 कि यहां समझेगा जया होगा फर्दर भी इसको और आजिक कर सकता है और लेकि इसलिए नहीं नहीं कुछते है और यह वाला क्या आपके लिए रहां सेटेंगा मैंने क्या रिखा 3x-2y equal to 0 अब देखा यहां bet 2 है तो 2 सेटेंगा ज़्यक्त करना ज्यादा सावत तक बजाए 3 तो मैं चाहता रहा हूं इस 2y को इस minus 2y को कि इस लिए नहीं नहीं करना रहां को इस 4 को इन नहीं नहीं रहा है 3x-4 equal to 2y यहां इस वाली सब्सक्त है 2y equal to 3x-3 पिए रहे हैं से सवाजने आए आगा इसे तो मैंने जाटिया 5 इपड़ तू यह सित्म 3x minus 4 अपॉल 2 यह समय में आएगी है जी अफ देपो फिर मुझी काम करना भॉक्स पनाना है फाट अपर मनाना है यह मैंने परबा मना दिया है और यहां पे लाइक चीस दिंगे है दीप लाइडरा सेद मेंग साब नद रायेयों अब देखो धानी से अब मैं यहां पे वन दीघ सकता है कि जिटो तरी से निहीं लतने पे तक गाए,कि दिधास जिटो पर की का 5 देखो तू रत सीन एक डाया sw crystalline z is a हम प्रख़ा सब्सक्राइबlerde इस विए पिवार हो इस विए तो अब देखिए, इस विए है को आप दो आप दो निया है, इस समय कोई वेल्यूप निया है, आप दो जाए दो है। सकते हो जाना है डर चीला कि उ предложकी हो जाना हुआ कारो में ऑर समय को एक सकते है लुग जो तो 6 जा रहा है तो 1 बेस जाता रहाँ तो 7 तो इस बेस जाते रहें यह कित्म है जी मुझे बता है 001 लोग निया रहा 1 2 3 4 5 6 7 तो यह नहीं आपने के चाल से कोई समस्साने नहीं चाहिए उची तरी से वाइपने का ठीक में तो 1 2 3 4 5 6 6 6 5 7 7 6 6 6 जो अलग अलग मारे सिस्के लिए अधियन के उए उसे में वीजी ग्राऊ कि इसके लिए इसके लिए लिए दून से घ्री गवाए फिर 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 ग्रीर मुट। फिर एक्स तूरा है तो शाय को आगला उसन्ति दों किता आईगा एक्स पर उसको अपिर उसको अब किल्या आटा से मिटा देकते हैं तो प्रोटेट लाइगा आख किल्या गाला है कि अब कर दो है कि अब एस लाइं को मिला ओ consonant कि अब के इä स में नहीं है कि यह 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 Cash आग थिए चिपनी सुननार से है้ra मेरें पас और मेरें स्मार्ट नहीं है अब तुमक्राइब 265 355 तुमस्री प्रफ'll करें ऑफ' एकसि उवली हमें? यह एंग प्रेश और सएताश यास प्रेश मalez ने एंग बिचार दिया है आप इसे भी वाइप आप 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 अब्याम है अभी आपयार करे हैं जाक ग Los profund बै coral को यूभी पूई आप मेश नोचे अंजर घानर घाधरिक लाखिए **** पाव औरत अाम यहांगो ज lot तर प्रादर जोस्ट लडरे बानों पूल-खार यहां जो साल मन Сबन लुटipो यू इक्क स्वार्ट का अगया सी से शिंगा haya, उसको नाम देरो, इकमें दीटियाने, A, A, B, S जो क्या लिए क्रेग्रल बनेगे? तो इख ड्रेंटन रहां अग्ध्न, A, A, B, C क्या हमता है? हाफ, विर्णून, बेस, विर्णून, भाइब, D यहार नहीं है इंटरसेटिंग लइने लिए मैक्सिमुन थाइए ना यह lai you की पिड़के कि मुखीया इसे टक्रेंगल के अप साथ से काफने के कीौ पले है कि पले हो तो आप हो सच जचा, बात को यह सच दोकिना पले है एक टोपी तो यहां हमें पता निया है तो इसलिए हमने जाने किया अगला ज़ने है जरूरी लिगना पड़ना इसके पिर मार्स तक जाए मैनि क्याल से संवह में आवला, बहुत तच्छे से मैंने आपको रेक्स और एक्स प्र game उड़ना आपकर रिक्ट साहल करने अब देखो हमारा सेकेंड क्या है पहले लाइन और नो सल्यूशन इसका अगर आप कैसे बनेगा आई बात समझ में तो सबसे पहले हम जो इक्वेशन दिए उसको देखते हैं क्या कह रहा है ठीक है यह होगी मेरी इक्वेशन तू अब क्या करेंगे इस इक्वेशन को ले लेत हमें क्या लिखा मैंने 2x पलस 4y इकल टू 10 क्या करना है किसी भी नम्मर को फॉर से डिवाइट करना ज्यादा आसान होता है बजाए फॉर से तो मैं क्या करूं इस फॉर को उधर ले जा रहा हूं और इसको यह लग रहा हूं तो मैंने क्या लिखा 2x इकल to 10-4y तो यहां से क्या जाएगा x equal to 10-4y upon 2 ठीक है कि लिए रहे इसको फर्दर में यह लिए सकता हूँ x is equal to 10 by 2 minus 4y upon 2 तो यहां से कितना जाएगा x is equal to 5 minus 2y यह चीज़ समझ में आई कि निए बाई देखो यही से कडिया यही से कडिया अब यह ज्यादा सान होगे क्यों divide करने का जंजटी खतम अब क्या करेंगे यहां पर box बना लेंगे ठीक है यह मैंने box बना लिए ठीक है एक दो तीर ठीक है यहां पर लिखेंगे lhs में क्या है व ठीक है y को मैं 1 रख रहा हूं तो 2 बन जा 2 5 में से 2 गए 3 तो अगर मैंने 1 रखा तो क्या है 3 अब 2 रख रहा हूं तो 2 तू जा 4 5 में से 4 गए 1 तो अगर 2 रखने पर कितना रहा है 1 इसी तरीक से आगे भी आप रखते जाओ और solve करते जाओ अब इसको लिखते है ठीक है य 3x is equal to 12 minus 6y कोई दिक्कत नहीं तो यहां से क्या आएगा x is equal to 12 minus 6y upon 3 इसको क्या लिख सकता हूं further x is equal to 12 upon 3 minus 6y upon 3 तो solve किया तो क्या जाएगा x is equal to 2 द्यान से देखो 12 को इससे divide करेंगे तो 4 minus यह इससे कड़िया 3 upon 3 2 तो 2y किलियर है यहां तक अब इसका भी walks बना लो देखो है ना तो यहां से क्या आएगा द्यान से देखो ए 2 3 वैल्यू ले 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 टें निए ठीक है कैसे अब मैं यहां पे लिख रहा हूं y और यहां लिख रहा हूं x y को अगर मैं 0 रख रहे हूं तो y 0 रखने पे पर प्या यह 0 हो गया 4 बचेगा ठीक है 1 रखने पे तो 2 चारस तो तो फीसे क्यानने फेल रखने यहां पर था यहां पर 5 और यहांपर 4 वन और यहांपर कैसे बcandoेंगे जिए यह देखने यहां पर 2021 तो यह कहीं यहां पर इस वाले box को मैं यहां लेक्ता हूं क्योंकि यह हिस्सा मेरे को किसे लिए चाहिए ग्राइप लोट करने के लिए तो यह हिस्सा मैंने यहां पर लिए ठीक है यह कितना है यह और यह पर कितना है गादेखो जीरो वन तू और यह कितना रहा है फोर तू जीरो आज बार समझ में मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा है ना किलिया रहे यहां तक अब ध्यान से देखना बहुत ही जबरदस और बहुत प्यारा कुशन नहीं है गराफ बनाते है ठीक है यह रह गराफ तो सारी वैल्यू प यहां पर कितना आएक यह 1-2-3-4-5 ठीक है खिलियर है यह रहा था यह होता है यह होता है वाई और यह होता है मेरा X आफ बात समझ में अब देखना ग्राफ को लोट कर रहा हूं ऐख है द्यान से देखना इस वाले के लिए इस वाले के लिए इस को मैं हरे से दिखा रहा y equal to 0 पे x कितना है 5 तो y 0 पे x कितना है 5 यहाँ पे गोला बनेगा y 1 पे x कितना है 3 तो 1 यह रहा और x कितना है 3 तो ऐसे करके यह something यहाँ पे आ गया y equal to 2 y equal to 2 यह रहा x कितना है 1 तो 2 पे 1 2 पे कितना है यह 1 यह point आ गए किलिया रहे आतर अब देखो यह जो dotted है इसको मैं मिटा देता हूँ ठीक है के लिए रहे अब इसको प्लोट करता हूँ देखो तो यह कैसे आ रहा है यहां देखो यह कैसे आ गया इस्टेट लाइन इसको फर्दर भी आगे बढ़ा लो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है अब इसको प्लोट करते हैं ठीक है यहां देखो तो ट jewel पूर्द है फोर सब्सक्राइब इक चीटा नुसमतिंग यह जी रहां तू इस तaces फिर वाई टू पर वाई टू इह रहाँ एक्स कितना एम इस तरीकेश नहीं У1122 पैले हेस्थ गत्सकाज़ तो यह तो यह नहीं कर दोनों ग्राफ एक दूसरी के कैसे यह थोड़ा इस्टेट बनना बना लेगा मेरे हाथ में वह है क्या बोलते हैं इस्टेट निया सीदा सीदा क्योंकि मेरे पास इसे नहीं है अब इन दोनों को आप एक बहुत अच्छी चीज इसमें आपको देखने को मिलेगी यह यहां से घिर गया देखो यह यहां पर यह लाइन और इसको देखो द्यान से देखो मारकर को देखो यह वाली लाइन और यह वाली लाइन और यह वाली लाइन सीधी यह नहीं है यह इस तरीक से यह घिर गयान यह वाला यह वाला और कहीं पर यह कट रहा है नहीं कट रहा है यह तो शेड़ेड एरिया मेरा अब यह यह मुझसे पूछ ले तो यह मैं कैसे निकालूगा अब ध्यान जेदेखो बहुत अच्छे से समझना बहुत ही जबर्दस कंसेप्ट है इसको नाम लिए तो मैं यहां यहां लिख दिया B यहां लिख दिया इसको मिटा के O इसको लिख दिया इस पॉइंट को C और इस पॉइंट को D अगर मुझसे एरिया पूछे कि किसका A B C D का एरिया तो A B C D का एरिया कैसे निकालेंगे ठीक है जहान से देखना बच्छे लोग बहुत ही जबर्दस यह मैं मिटा देथा हूं ठीक है ध्यान तो यह पुरा मिटा दिया एरिया ओफ A B C D तो अरिया ओफ एरिया ओफ शेडड और इसा है और शेड़रीजन कोन सा है शेड़रीजन a b c a b c d इसका area कैसे निकालेंगे ज़ाणस देखना अच्छे से समझना यह वाला area देखो देखो यह वाला a यह वाला area यह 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 पूरा क्या बनिया यह पूरा य ट्रैंगल बनिया बनिया इस पूरे ट्रेंगल में से अगर मैं ये वाला इरिया माइनस कर दूँ ये वाला ध्यान से देखो मारकर कर देखो ये वाला इरिया ये वाला इस ट्रेंगल के एरिये को माइनस कर दूँ तो यही एरिया बचेगा अजबार समय में तो वही मैं कर रहा हूं कैसे लिख रहा हूं ए एरिया of triangle कौन सा triangle AOD area of triangle AOD minus area of triangle कौन सा BOC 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 इन दोलों को minus कर देंगे तो यही वाला area तो बचेंगे आई बस समझ में अब इसको कैसे करेंगे देखो AOD कितना होता है half into base B1 into H1 minus इसके लिए कितना लिखेंगे half into B2 into H2 किलियर है आई बस समझ में half common ले लिया ठीक है B1 AOD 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 के लिए OD क्या है base OD क्या हो गया base into half common ले लिया रहा दोलों में से height कितनी है AO height कितनी है AO minus B2 B2 के लिए देखो क्या है OC base क्या है OC into height कितनी है आई बस समझ में clear है रहा तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं है अब यहां पर value रख दो half into OD OD कितना है O से लेके D तक कितना है 5 ठीक है into AO AO कितना है 3 3 है 3 minus लगबग 3 पर आएगा वो scale पर यहां पर मतलब यह 3 पर आएगा यहां पर यहां पर यहां पर यहां से करेंगे इसको तो वन बाइटू ऐसे ही रहा यह कितना यहां पांच तिया पंदरा माइनस चार दुनी आठ तो यह कितना जाएगा सेवन बाइटू ठीक है किलियर हो कितना आगया सेवन बाइटू यूनिट इसको आए तो यह मेरा एरिया है ABCD का तो इस तरीके से shaded part का एरिया निकल लगा ले तैम से पैलर लाइन में मेरे ख्याल से आपको बहुत अच्छे से समझ में आगया होगा बहुत सिंपल तरीक से मैंने गराब बनाया और आपको पूरी तरीक से समझाने की कोशिस की फिर भी अगर एक परसेंट आपको समझ में ना है तो वीडियो को दुबारा देखना ऐसा हो नहीं सकता कि आपको समझ में ना है अच्छे से एक एक पॉइंट जितनी बात बताई मैंने उसको कोपी में नोट डाउन करना कि सरने इसका एरिया कैसे निकाला था कैसे प्लोड किया था कैसे इसको सरने से डिट किया अच्छे से समझना बहुत प्यारा बहुत जबरदस कोशन है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंट सब्साइब कर देना और बैल आइक अबाद देना ताकि जैसे मैं कोई नई वीडियो टालू उसका नोटिफिकिसन आपको तुरंत मिल जाए और इससे पहले मैं दो लेक्चर ओल ले चुका कि इंफिनाइट मैंनी सोल्यूसन इसका ग्राफ कैसे बनेगा ठीक है द्याहां से देखना सिंपल जाहें कैसे करेंगे द्याहां हो गई मेरी उक्वेशन वन और यहोगे इक्वेशन टू क्या लिखा हुआ है तो ग्राफिकली शोल ग्राफिकली 16 वहीं यह सोल नी सोल solve graphically the system of equation graphically solve करता है कैसे करेंगे दिहान से देखेंगे सबसे पहले ये equation ले लो क्या लिखा है 2x plus 3y equal to 6 किलिए रहे यहां तक इसको क्या लिख सबता हमे 2x equal to 6 minus 3y तो यहां से क्या जाएगा x is equal to 6 minus 3y upon 2 किलिए रहे यहां तक अब देखो ध्यान से यह मैंने क्यों किया अब इसको मैं इसके नीचे नहीं रह सकता क्यों क्योंकि यह 1.5 आजाएगा तो इसको solve करना थोड़ा complicated होगा तो ध्यान से देखना value हम कैसे choose करेंगे ठीक है 3 value लेंगे ठीक है यहां देखो 3 क्या 4 भी ले सकते हो जीरो रखता हूं तो 3 into 0 0 क्या बचा 6 6 upon 2 मतलब कितना जाएगा 3 अब मैं y को 1 नहीं रख सकता 1 रखने पर क्या होगा यह 6 minus 3 मतलब 1.5 उसको plot करना ज्यादा मुश्किल होगा तो बजाए मैं क्या रख रहा हूं y को 2 रख रहा हूं तो 2 रखने पर कितना आएगा 3 2 जा 6 6 minus 6 0 अब 0 2 रखा 3 नहीं रख सकता 3 3 जा 9 9 में से 6 मतलब 3 बचेगा उसको plot करना मुश्किल होगा तो 4 रख रहा हूं मैं तो यह कितना जाएगा 4 जा 12 12 में से 6 गए तो minus का 6 उसको 2 से डिवाइट करेंगी तो minus का 3 आई बस समझ में अच्छे से समझ में है मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होगी और फर्दर सुल कर सकते हो minus कहीं ले लो अगर सारे अगर लेने हैं तो minus कहीं ले लो अगर अब 4 ले लिए इकोल टू 12 तो इसको क्या लिख सकता हूँ में 4X is equal to 12 minus 6Y तो यहां से कितना आ जाएगा X is equal to 12 minus 6Y upon 4 तिलियर है यहां तक मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अब देखो ध्यान से ठीक है ध्यान से समझना बहुत अच्छे से इसकी value कैसे लेंगे हम ठीक है यहां पर लिखो Y और यहां लिख रहा हूँ मैं X ठीक है अब मुझे ऐसी value लेनी है जो 4 से divide हो जाए ठीक है अब उसके लिए क्या करेंगे अगर मैं 0 रख रहा हूँ तो Y 0 रख रहा हूँ तो 0 into यह क्या 6 तो 6 into 0 12 बचेगा 12 को 4 से divide करेंगे तो कितना आएगा 3 अब 1 रखने पे काम नहीं चल रहा है 2 रखने पे 6 2 यह 2 रखा मैंने तो 2 रखने पे 6 2 यह 12 12 माइनस 12 0 तो 0 आ गया अब 3 रखने पे काम नहीं चलेगा 4 रखने पे Y equal to तो मैंने 4 रखा तो 6 चुक 24 तो माइनस का 3 आएगा करके देख लेना आई बास समझ में clear है अब इसको plot करते है देखो अब आपको देखके idea लग जया होगा कि यह दोनों graph एक जैसे है एक जैसे कैसे हैं यहां देखो 0 पे 3 0 पे 3 2 पे 0 2 पे 0 4 पे 3 4 पे माइनस 3 अब इसको plot करते है ठीक है ध्यान से देखना ठीक है यहां देखो x पे कितना जा रहा है माइनस 3 माइनस 6 और y पे कितना जा रहा है y पे कितना जा रहा है यह है 6 तो इसको यहां से ले लेते हैं इसको यहां ना लेके यहां ले लेते हैं ठीक है कोई फरक नहीं पड़ेगा ठीक है इस तरीके से ठीक है इस तरीके से तो यह कितना हो जाएगा y-x plus x और minus y ठीक है अब देखो धियान से प्लोट करते हैं इसको ठीक है y पे कितना जा रहा है 0, 2, 4, 6 6 तक जा रहा है और x पे कितना जा रहा है minus 6 तक तो minus 6 तक और 4 6 तक तो यहां पर कितना जाएगा यह 1, 2, 3, 4 5 और यहां कहीं पर 6 यह y है ठीक है और यह कितना जा रहा है यह 0, 0 होता है origin ठीक है 1, थोड़ा सा gap देखे 2, 3, 4 ठीक है 5 और 6 किलियर है यहां तक अब इसको प्लोट करते हैं देखो देहां से कैसे प्लोट करेंगे अच्छे से समझ रहा है पहले मैं इसको प्लोट कर रहा हूँ, red वालो को ठीक है, red से इसको तो 0 पे कितना रहा है, 6, 0 पे 3 y equal to 0 यह रहा y equal to 0 यहां पर रहा minus 3 पे 4 मतलब 4 पे minus 3 तो 4 यह रहा, minus 3 यह अच्छा हो हो, एक मिनट उजाओ हमने value गलत ले ली, क्यों यह तो minus वाले हैं ना, रूँ जाओ, रूँ जाओ, ठीक है एक मिनट उजाओ, ठीक है ठीक है यह तो minus वाले हैं ना सारे ठीक है, minus वाले, अब फिर से दिखते हैं एक मिनट, 0 पे कितना है 3, x equal to 3 और y equal to 0 तो 3 कहा है, x equal to 3 यहां पर होगा ठीक है, something 1, 2, 3 x equal to 3 पे y कितना है 0, x equal to 3 पे y कितना है 0, तो 3 पे यह गोला बना दिया ठीक है, अब कितना है x equal to 0 पे x equal to 0 x equal to 0 यहां, y कितना है, 2 तो 2 यहां पर है फिर कितना है, x equal to minus 3 पे y कितना है, 4, तो minus 3 यहां, 4 यहां ठीक है, इस तरीके से ठीक है और कितना है, x equal to minus 6 पे y कितना है, 6 तो minus 6 यहां और 6 यहां देखो यहां पर इस तरीके से परको हैं आगे बास समझ में मेरे घ्र DAY में यह मिटां देता हूं यह वाली लाइन एक है यह वाली ठीक मुझे काम नहीं आश्य से हिरको इस लाइन को कीस ते कि भाषंट करता है यह कैसा रही है देखो का गुए आगर स्टेंट लाइन आगए कि लियर है रइड वाले के अब हरे वाले किलOOOO करते हैं सेमेड जीज़ है हरे वाले के लिए दकूँँ और आगे एक और प्रोट करेंगे तो pourquoi है आएगा तो देखो नों नोट कि एक लेंग यह देखो तो बोलताई कौ इंचिडेंट मैं आपको अच्छे से दिखा रहा है दो ही यह दो दोनों जो पिस्ञेंगा इसी को बोलते हैं को इंसीडेंट इस पर हमेशा एक की उपर एक लाइग चड़ी हुई रही इस अच्छे से लगे तो लाइक कर देना और बैल आइकन दबातेना कि जैसे मैं कोई ने वीडियो डालो उसका नोटिफिर किसन आपको तुरंत मिल जाए मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत प्यारे कोशन के साथ तब तक के लिए बाई-बाई दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चानल अब हमने ठीरी पढ़ लिया है आज से हम एंसे टेस्ट बुक के एकसराइज करेंगे और यह 3.1 एकसराइज है इसके हम कोशन करेंगे ठीक है सबसे पहला कोशन देखो क्या कहा रहा है द्यां से समझना बहुत ही सिंपल सा और बहुत बहुत बह से फॉलुविंग प्रोबलम एंड फैंड देर सॉलूइशन ग्राफिकली कैसे हमें सुलूइशन पटा होना चाहिए दो एक्स और वाई में या एकस एकस में भी हो जाएगा काम चल जाएगा ठीक है यह एक्स वाई दोनों में चाहिए ठीक है क्यूंकि हमारा चैप्टर का ओफ किलास 10 टुक पार्ट इन मैथ क्यूज ठीक है दस बच्चे है अब बच्चे है तो सीदी सी बात है किलास में लड़का लड़की दोन होते हैं ठीक है इफ दा नंबर ओफ गल्स इफ फोर मोर देन दा नंबर ओब बवाई तो देखो जहां से यह हमारी दो कंडिशन है इली कंडिशन यह है 10 student takes part in a math quiz, यह first condition है, यह second condition है, क्योंकि if लिखा हुआ है, if का मतलब क्या है, नई condition, if the number of girls is four more than the number of boys, ठीक है, यह दूसरी condition है, तो क्या क्या रहा है, find the number of boys and girls who took part in the quiz, आई बास समय है, तो करेंगे कैसे ध्यांता देखो, तो सबसे पहले हम क्या लिख लेते हैं, let's number of boys, number of boys in class, को क्या मालिया मैंने, x, number of boys कितने है, x, इसी तरीक से let's number of girls, ठीक है, in class, उनको क्या मालिया मैंने, i, y, ठीक है, y, अब क्या कहा रहा है, according to question, according to question, क्या कहा रहा है, 10 student है, मतलब इन्हीं दोनों को तो मिला के 10 होगा, भाई, simple सी बात है, girls और boys को मिला के ही, तो 10 होगा, मतलब क्या हो जागा, x plus y equal to 10, clear है, यहां तक, यह हो गई मेरी equation, यह question ही लिखते, यहां समय यह लिखता हूँ, y equal to, x equal to लिख लो, ज्याद अच्छा रहेगा, x equal to 10 minus y, clear है यहां तक, यह बन गई मेरी first condition, equation 1, अब हम क्या करते थे, class 9 में आपने जरूर पढ़ा होगा, कि box बनाते थे, कैसे, ऐसे है, याद करो, इस तरीके से, ठीक है, यह box बना लिए हमने, और यहाँ पर हम value लिखते थे, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, सर, यहाँ पर क्या लिखे है, देखो, जो भी हमारा RHS में होगा, right hand side में, उसको लिखेंगे उपर, और जो भी मेरा left hand side में होगा, उसको लिखेंगे नीचे, अब देखो, y को मैं 0 रख रहा हूँ, क्या रख रहा हूँ, 0, तो y को 0 रखा, तो 0 रखने पर यह खतम हो, यह पहले वाली ग्राफ आगया मेरा ठीक है अब दूसरा सोल करते हैं ध्यान से देखो यहाँ पर मैंने बना दिया अब सेकेंड की से इस इस फिर नमबर ओफ गल्स फूर्मोर देन दानुम्बर अब बॉइस तो नमबर ओफ गल्स ठीक है नमबर ओफ गल्स जो है वो क्या है number of boys से कितनी ज़्यादा है plus का 4 ज़्यादा है number of girls कितना माना था मैंने y तो मतलब यहां से कितना हो जागा y equal to यह कितना है number of boys x plus 4 आई बास समझ में अब same condition होई box बनाएंगे यहाँ पर यह box बना लिया ठीक है और box में यह value रखेंगे 1, 2, 3, 4, 5 5 value रख लो बहुत है enough है 5 से ज़्यादा रखने की ज़रूत नहीं है तो यहाँ देखो अभी मैंने बताया था जो हमारा right hand side में होगा उसको उपर लिखेंगे और जो left hand side में होगा उसको नीचे लिखेंगे ठीक है अभी बस समझे है अब यहाँ पर x को रखो x 0 रखा तो 0 रखने पर यह खतम हो गया कितना बचा 4 x को 1 रखा तो 1 रखने पर कितना आएगा यह 5 2 रखने पर कितना आएगा 6 और 3 रखने पर कितना आएगा 7 4 रखने पर कितना आएगा 8 आई बस समय है अब इन दोनों ग्राफ में एक solution ऐसा होगा जो दोनों में common होगा देखो मैं दिखा देता हूँ दोनों में क्या common है यहां देखो x equal to 7 x equal to कहा गया यह रहा 3 और 7 और 7 और 3 मतलब 4 और 6 कुछ value common दिख रही है x4 पे ठीक है मतलब एक intersection point मिल गया मतलब 3 और 7 देखो दोनों में common है ना 3 और 7 अब इसको करेंगे कैसे ध्यान से देखना बहुत अच्छे से समझना ठीक है इसको मिटा देता हूं आगे चाहो तो और आगे बना सकते थे हम चार पर 8 आठा रहा है पांच पर 9 अएगा ठीक है तो अब देखो आगे मेरे खाल से किलियर होगा अब इस यह पूरा मिटा देता हूं क्योंकि मेरा काम हो गया अब गराब बनाना है ठीक है गराब बनाने के लिए देखो ध्यान से द्यान से समझना में ठाएएए यह मैंने इसको मिटा दिया और इधर इसको मिटाएए ठीके ध्यान से देखना ये पूरा mph दिया हमारा ठीक है यहां देखो ठीक है कि लिए यहां तक अब गराब बनाते हैं ठीक है ध्यान से देखना यह बना दिया मैंने x coordinate यह रहा और यह हो गया मेरा y coordinate सारी value plus में है तो plus में लेते हैं minus की जरूरती नहीं है ठीक है यहाँ देखो ठीक है यह होता है मेरा minus x यह होता है plus y यह होगा minus का y और यह क्या होगा plus का x किलिए रहे यहां तक यह क्या होता है हमारा origin 0 0 0 0 ठीक है यहां तक कि मेरे ख्याल से को 1 यह तूउ 3 4 5 X पर कितना जा रहा है मैक्सिमम थेन तक 5 ठीक है और आगे बढ़ा लेते हैं यहां पर 6 रहा हैम तो एड लिए लिए लिते यहां पर इसिक नाइन और यहां पर तेन के लिए रहा तक वाई पे कितना जा रहा है maximum वाई पे जा रहा है एट तक तो एट लिख लेते हैं वाई पे तो यह हो जाएगा 1 2 3 4 5 6 इसको और आगे बढ़ा लेते हैं ठीक है 6 यहां देखो यह 7 और यह 8 कि लिए यहां था मेरी ख्याल से समझ में आगा अब देखना ध्यान से मैं इस वाले ग्राफ को इसको तो मैं प्रोट कर रहा हूं लाल से ठीक है और इसको मैं प्रोट कर रहा हूं हरे से अब आपको समझ में आगा इस ग्राफ में सही दिख जाएग x10, x10 कहा है मेरा ही रहा, 10, 10 पे y कितना रहा है, 0, तो मतलब y पे तो चला ही नहीं, तो 10 पे हम क्या करते थे, ऐसा गोला बना ले थे, यादे कुछ, अब 1 पे कितना रहा है, 9, तो 1 ये रहा, 9 पे कितना रहा है, 1, तो हम कैसे करते थे, याद करो, ऐसे करते थे न कुछ, और यहाँ पर बना दिया फीर फीर टू पर कितना रहा है तो two कितना है यह रहा है थो पर कितना रहा है यह eight ठीक है इसी तर quería से three पर कितना रहा है by three पर ह्रा रहा है by seven clear रहे यहां तक देखो three पर seven fourth sixth forty ihran और six kagaj mera he four perds Vasquez 5 पर five तो five यहाँ पर है और यहाँ पर ट्रीफ के एप याद अखे से समझ में मेरी ख़ाल से कोई समस्या और देन टीक है। यह फाली चीजो को हुट्रीन तीया कि ये सिरफ आपको रहने कीलिए था यह कि हैं अब इन सब को मिला दूं थो इन सब को मैने रहा है यहां तो मेरा स्वक्राइट Say वह मतलब सब प्लresser kit 266 यह कैसे बनेंगी इस्टेट करते हैं किसको इस वाले को हरे वाले को तो x equal to 0 पे y कितना है 4 तो 0 यह रहा y 4 यह रहा तो यहां पर ऐसे इस तरीके से 1 पर कितना है 5 मतलब x equal to 1 1 यह रहा ठीक है 1 यह रहा और 1 पर कितना है 5 तो 5 1 पर 5 तो ऐसे आएगा इस तरीके से यह रहा ठीक है फिर कितना आएगा jm2 पर कितना यह nice 3 7 तो 3 10 यह तो देखो और इस तरीके से मैं तो स्पॉर्ट इस तरीके से को हाई को मैं इसको मैने यह श्यू अपया टीका हो तो द्यान से देखना बहुत अच्छे से देहां जब से यह समझ में आ इस तरीक एक इसको और बढ़ा यहां थोड़ा पी डितने थोड़ा यह लान वाले खो ठोड़ा सा और बढ़ा रहे गार इस तरीख से यह ज़ए पर यहां गूब आप सकते से इस तरीक से बढ़ा लू को कई ली करती और हम भरे वाली हो तो फरे वाली को यह जा रहा है इस नहीं किया यहां पे इसको किéner आपको यहां पे इसने क्या कियाम से छाय काले मार करत मतलब 3 और 7 पे दोनों के common point है ठीक है चाहे चेक भी कलो देखो 7 पे कितना है या 3 यह देखो y equal to 7 और y equal to 7 और यह कितना है x equal to 3 और x equal to 3 आई बात समझे तो इसके common solution क्या हो गए जहां पर intersect किया इसने तो इसके common solution क्या हो गए x equal to कितना है x equal to 3 और y equal to 7 तो मतलब girls और boys कितने हैं कि girls तो है 7 और boys है 3 क्या यह इस boys से 4 जाता है बिल्कुल जाता है आई बात समझ में यह मेरे को समझ में आग्या अच्छे से इसको मैं यह भी तो लिख सकता हूँ देखो x को 7 को मैं y को यह भी तो लिख सकता हूँ और 4 प्लस 3 और 3 कितना है 3 को मैं इस 3 को यहां से क्या लिख सकता हूँ x तो मतलब कितना जागा 4 प्लस x तो हो गई मेरी condition satisfied इस तरीके से हमें गराभ बनाना होता है बहुत simple और बहुत साधारन तरीका है मैंने बिल्कुल अच्छे से आपको explain करके एक एक पॉइंट खोल के बता है अच्छे से देखना समझना और वीडियो अच्छी लगे तो like and subscribe कर देना और bell icon दबा देना ताकि जैसे में कोई नए video डालो उसका notification आपको तुरंत मिल जाए मिलते अगली वीडियो में बहुत अ मस्ते हैं graphically solve करना इसको algebraically यह कहला है five pencil and three pencil together cost rupees 50 ठीक है यह पहली statement है यह वाली और यह दूसरी statement है यह वाली कि जो पांच pencil है और साथ pen दोनों मिलके कितने क्या है 50 रुपे यह पहली statement है ठीक है उसके आगे whereas whereas मतलब second statement करेंगे कैसे देखो हमें pencil का और pen का रीट नहीं प्य price of pencil price price of pencil ठीक है price of pencil equal to x और उसी तरीक से let's price of pen pen को क्या मान दिया मैंने y अब देखो pencil कितनी है 5 तो 5 into x क्या होगा अब according to question according to question कितनी pencil है by 5 एक pencil का x है और एक pencil का y है price of one लिख लो one pencil और one pen ठीक है अब ज्यादा सही है तो एक pencil का x है तो मिरे पास कितनी है 5 पांच pencil तो कितना हो जागा यह 5x और लाज एक pen का y है तो 7 pen का कितना होगा 7y और दोनों को मिला के कितनी रुपे हो रहे हैं 50 यहां तक clear है अब देखो इसक सर 7 को उधर ले जाओं कि 5x को उधर ले जाओं ठीक है देखो देहां से 7y को उधर ले जाओं बताता हूं क्यों तो यहां से मेरा कितना जागा देखो 5x इकोल टू 50-7y ठीक है यहां से क्या जागा देहां से देखना तो यहां से कितना जागा x equal to 50-7y upon 5 ठीक है यहां से फ सार ऐसा क्योंकि अभी आपको समझ माया जागा बस आप देख लो तो एक्स इकॉल टू यहां से कितना जागा टैन माइनस सेवन अपोन फाइब इंटू वाई ऐसा करके मुझे फाइदा क्या हुआ अब मुझे वाई के वाई ऐसे रखने होंगे जो सेवन कमल वो फाइब कमल जाए तो इसको मेन क्या लिख रहा हूं तोब मैं भॉक्स मना देता हूं इसली के साथ साथ देखो समय तो यहां से कितना जाएगा देखो fat बना दिया यह जहां से देखना बिटा बहुत अच्छा को सब्सक्राइब इतनी डिटेल में इसलिए बता रहा हूं कि यह आपसे गड़बर ना हो यहां पर क्या लिखोंगा मैं वाई क्योंकि आरेचेस में जो होता है उसको उपर और जो एलेचेस में नीचे अब मैं देखो जीरो रख दूँ जीरो रख दिया तो जीरो रखने पर यह कितना हो गया यह तो पूरे जीरो हो गया यह पूरी टर्म्स हतम होगी ना जीरो मॉल्टिपिला को ऐसे लिख रहा हूं 10-7 अपोन 5 into 5 तो 5 से 5 कड़िया तो 10 में से 7 कितना तो 5 रखने पर कितना रहे 3 अब 0 रख लिए 5 रख लिए अब 10 10 रखने पर कितना आएगा 10 तो 10 रखने पर दो कितना आएगा यह 10 तो यह कड़िया तो 10-14 मतलब माइनस का 4 तीन रख लो बस इस तीन से मेरा ग्राब बन जाएगा ठीक है इस तीन से ही मेरा काम हो जाएगा अब आजाओ इस वाले पर इसमें क्या कर रहा है 7 pencil 7 pencil मतलब और pencil को क्या माना था मैंने x प्लस 5 y याद होगा मैंने मिटा दिया याद होगा आपको तो यह 7 x प्लस 5 y इकल टू कितना हो जाएगा 46 ठीक है अब देखो मैं क्या कर रहा हूं ध्यान से देखना ध्यान से देखना मैं यह लिख सकता हूं 5 y इकल टू 46 माइनर 7 x ठीक है क्लियर है तो यहाँ से कितना आजएगा y इकल टू 46 माइनर्स 7 x अपों में 5 ठीक है तो यहाँ से कितना आजएगा y इकल टू ध्यान से देखना 46 अपों 5 माइनर्स 7 अपों 5ays इंटू x य adjustments मैं आई किनी यह चीस समंघ मैं आना आपका बहुत जोरी है आई वास अब देखो क्यों कि आमेने ऐसा देखो ध्यान से इसको रखने से बहुत फाइद हैं देखो देखो इसके डाटा ही बड़ी अजीब से हैं तो इसलिए इसको क्या करूँगा अब इसको इससे डिवाइट करोगे तो यह आ जागा देखो ध्यान से 9.2 माइनस इसको डिवाइट करोगे तो कितना आएगा यह 17 1.4 x ठीक है 14 पंजे 70 आई बास समझ में अब क्या करेंगे ध्यान से देखना अब हम वैल्यू प्लोट कर रहे हैं इसके लिए ठीक है यहाँ पर बॉक्स बना दिया मैंने यहाँ पर लिखोंगा x और यहाँ लिखोंगा y अब देखो मुझे ऐसी वैल्यू रखनी होगी जो पूरा-पूरा इससे खट जाए मतलब यह पूरा-पूरा एक नमबर देदे तो देखो वन रखने पर कितना आएगा वन तो इस में से माइनस वन रखेंगे तो देखो 9. औरमोर फेल यहाँ दे नमबर रखनेंगे पर यहाँ आंपी फॉर मसल्ग हटा-पूरा आप अपर चक्तर सकते हैं किना जाएगा देखो कैसे 9.2 माइनस 1.4 इंटू 3 तो यह कितना जागा 9.2 माइनस 4.2 अब देखो यह पूरी-पूरी वेल्यू मिल रही है तो मैंने पहली वेल्यू क्या रखी 3 तो 3 रखने पे X को 3 रखने पे Y कितना आ रहा है 5 किलियर है 3 अब 3 के बाद देखो 4 रखने पे 5 रखने पे 6 रखने पे मिल जाएगा मेरा तो 6 रखके देखते है तो कल लेते हैं है ना तो 14 28 24 42 अना और 14 कितना रहा है 5.6 नहीं होगा ठीक है 0 रखने पे बहुत काम नहीं हो रहा है ठीक है और 5 रखने पे 60 505 काम नहीं हे रहा है 64 84 सकते 7k रखने पर 7kon एक्ला ऊब 8를 काम की 8 राएगा 8 यहां और कितना रहा हो यहां रहा हो पुआ कितन और 2 माइनस का तो कितना आएगा माइनस का तो इसको कितना लिख लेंगे माइनस का टू ठीक है दो ही ले लो है ना ज्यादा लेने की ज़रूत नहीं है इतने से मेरा काम हो जाएगा यह को सन ही बड़ा अट-पठा सा इसको क्या ही कर सकते हैं तो इसको नोट डाउन कर लो अच्छे से अब इसका गराब बनाते है ठीक है देखो देहां से यह मिटा दिया मैंने सारा आपको काफी हद तक मैं सम्झाने में कामियाब रहूंगा ठीक है कुम्प्लिकेटर सा है मानता हूं लेकिन क्या करें बिटा कड़ना तो पड़े गई सीट का कॉस्टन है देखो गराब यह कितना जा रहा है x पे maximum 10 जा रहा है और y पे maximum कितना जा रहा है 5 तो x पे 10 लेते हैं और y पे 5 लेते हैं ठीक है x पे 10 तो यह कितना हो जागा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और यहां पे यह 10 ठीक है और x पे 10 जा रहा है न y पे कितना जा रहा है y पे भी 10 जा रहा है तो y पे भी देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 कोसन मिटा दूं है न कोसन का काम हो चुका है है न 8 और यह हो गया 9 और यह हो गया 10 किलियर रहा है रेंडम बना रहा हूं देखो क्या कर सकते हैं और x पे maximum कितना जा रहा है 1-1-2-3-4 यह होता है 1-1- well- x पताः होगा आपको फिर भी लने थे देता हूं 2020 का वाई माई नस का वाई और प्लस का X किलियर है Y पे कितना जा रहा है Max-2 तो Y एह रहा -1,-2 ठीक है अब इसको upload करते है मेरे ख्याल से समझ में आगया होगा देखो दियान से 0 पे कितना है 10 X 10 X 10 कहा है यह रहा 10 यह रहा 10 पे कितना है 0 तो 0 लिख दिया थिरी पर कितना है 5 तो फिरी यह रहा तो यह ऐसे आएगा देखो इस तरीके से 3 पर 5 यह मिटा दिया बने ऐसे बनाते थे याद होगा आपको और माइनस फूर पे कितना है टेन तो माइनस फूर यह रहा एन यह रहा देखो यह हटा देते हैं है ना यह रहा माइनस फूर पे टेन तो यहां पर यहां पर यहां पर किलिए रहा तक मिटा दिया यह समझ में आ गया अच्छे से ध्यान से देखना बेचा बहुत है न अब इस तीनों को मिला दो तो देखो कैसे होगी स्टेट लाइन आई यह देखो ध्यान से यह बन गई स्टेट लाइन ठीक है थोड़ा अर्जेस्ट कर ले ना माया ना इस्टेट नहीं है वो थोड़ी उपर नीचे हो गई है ना क्या करें यारी स्केल नहीं है अपने पास वर वाइट बोर्ट भी नहीं है कि बिल्कुल स्मार्ट बोर्ट जिस पर करते हैं अब इसका है यह बन गया कोला तो देखो आपको दिग या दोनों ने एक द्रसरी को क्या क्या किया इंटरसेक्ट कर दिया मोकर और इंटरसेक्ट है हम ऐगली वैल्य करेंगे यह माइनस 2 और 8 तो यह ऐसे आएगा लेकिन इसको प्रलोट करने जरूरत है x equal to y equal to minus 5 पे y equal to 5 पे यह 2 है यह रहा है ना और 8 पे 8 यह रहा 8 पे कितना है यह 2 तो यह something ऐसे आएगा देखो 8 पे minus 2 यह रहा ठीक है अब देखो नो दिहान से इसको मैंने मिटा दिया ठीक है अब यह लाइन खीच रहूं में देखो कैसे आ रही है यहां देखो यह इस तरीके से हैं हूँ यह कर दिया इंट्रसेक्ट दोनों ने एक दूसरे को इसको फरदर आगे बढ़ा दो इस तरीके से इस तरीक से आईगी दोनों ने एक दूसरे को कहां काटा यहाँ पर यह देखो इस वाले पॉइंट पर काट दिया तो दोनों का कॉमन पॉइंट क्या है एक्स पर कितना है द एकोल टू-3 इस ग्राफ का सउल्यूशन है आई बार समझ में मेरे खिसे समझ में आ गया होगा बहुत सिंपल सा था थोड़ा lindy था लेकिन क्या करने बिटा इतना ही है यह एसे ही इसको करना है और यही इसका तरीका आई आई बस समझ में अच्छे से मेरी ख्याल से समझ में आ गया होगा कोई डाउट नहीं होनी चाहिए अच्छे से नोग डाउन करो एक एक पॉइंट लिखना जो मैंने बताया अगला कॉस्टन करते हैं नोट डाउन कुलो इसको कोस्टर नमर सेकिंड देखेंगे क्या कह रहा है ध्यान से समझेगे अराम से कि ओन कंपेरिंग रिशो A1 A2 B1 B2 C1 C2 find out whether the line represent the following pair of linear equation intersecting at one point are parallel or coincident तो ध्यान से देखेंगे सबसे पहले equation लिख लेते है इसको solve कर रहा हूँ तो क्या लिखा मैंने 5X minus 4Y plus 8 equal to 0 और इसी के साथ मैंने दूसरी लिख ली 7X plus 6Y minus 9 equal to 0 क्या करेंगे simple सा comparison करेंगे किससे A1 X plus B1 Y plus C1 equal to 0 से यहां से क्या करेंगे A2 X plus B2 Y plus C2 equal to 0 से अब देखो कई बच्चे comparison में भी गलती कर देते हैं जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे करना कभी गलती नहीं होगी यहां पे X है यहां पे X है तो इसको cut कर दो A1 के सामने कितना लिखा 5 यहां पे Y है यहां पे Y है कट कर दो B1 के सामने कितना लिखा है साइन के साथ minus 4 और C1 के सामने कितना लिखा 8 तो क्या जाएका मेरा A1 equal to 5 B1 equal to minus 4 और C1 equal to 8 आई बाद समझ में इसी तरिक से A2 कितना आएका मेरा A2 equal to 7 B2 equal to 6 और C2 equal to minus 9 यहां तक क्लिए रहे अब देखो ratio निकालेंगे ratio कैसे निकालते है देखो देहन से A1 upon A2 तो मैं क्या लिख रहा हूँ A1 upon A2 कितना है 5 upon 7 इसी तरिक से B1 upon B2 कितना है रहा है यह माइनस का 4 upon 6 इसको काट लेंगे फर्दर तो कितना जगा माइनस का 2 upon 3 ठीक है और C1 upon C2 C1 upon C2 यह कितना रहा है 8 upon minus का 9 तो minus का 8 upon 9 अब देखो कोई विश्मे से बराबन नहीं है तो हमारा result क्या निकला देखो रिजल्ट क्या निकला देहां से देखना कि एवन अपोन एटू नॉट इकोल टू बीवन अपोन बीटू अब जो बच्चे ने मेरे थियोरी के लेक्चर देखेंगे उसको ज़रूर पता होगा कि इसको कैसे करते हैं सिंपल सी बात है एवन अपोन एटू नॉट इ पहुंआ कंसिस्टेंट भी बोल सकते हैं इसको और कंसिस्टेंट यह कंसिस्टेंट कंसिस्टेंट तो यह सब है invention में मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा पहला कैसे किया मैंने असानी से कोई मुश्किल नहीं था इसको Śचा सऽ हो घया अप मसला और सेकिन ऑल ऐसारी कि बगल में लिख लेता हूं 18x प्लस 6y प्लस 24 इकोल टू जीरो ठीक है कंपेरिजन करते हैं तो कंपेरिजन के लिए बताया था मैंने सिंपल सा है तो किसे a1x प्लस b1y प्लस c1 इकोल टू जीरो से a1 कितना है देखो सिधा-सिधा 9 साइन के साथ b1 इकोल टू 3 और c1 इकोल टू 12 इसी तरिक से इसकी कंपेरिजन करेंगे a2x प्लस b2y प्लस c2 इकोल टू 0 से a2 कितना है जी a2 है सामने-सामने 18 थारा बीटू कितना है छे और c2 कितना है 24 आ रिशू निकालते है peng बन अन पां टू तो कितना है नाइन अपन 18 फॱ्धर काड़़ देंगे तो कितना है 12, उरुदर कितना है 24, मतलब 12 upon 24, तो इसको काड़ देंगे, तो कितना आ जागा, 1 by 2, तिनों क्या आ गए, बराबर, मतलब क्या आ गए मेरे पास, E1 upon E2 equal to, B1 upon B2 equal to, C1 upon C2, किसकी condition होती है, जिसने lecture देखा होगा, उसको पता होगा, सर यह होता है, co-incident, या infinite solution, या infinite solution, आई बास समझ में, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, बहुत सिंपल सिंपल सा है, बस comparison करो, ratio निकालो, और जो तीन result है, उसको याद रखो, तभी आप कर पाऊगे, आपको result पता होना बहुत जरूरी है, अब तीसरा देखते है, ठीक है, जल्दी से, यह भी मिटा दिया, मैंने, हो गया मेरा यह, तीसरा दिखते है, जल्दी से, कि तीसरे में क्या कहा रहा है हम से, ठीक है, यह मिटा दिया, देखो, तीसरी equation क्या है, 6x-3y-10-0, और क्या है, 2x-y-9-0, यहां से क्या आजाएगा, a1x-b1y-7-0, और यहां से क्या आएगा, a2x-b2y-c2-0, comparison कर रहे हैं, ठीक है, a1 कितना है, a1 equal to 6, b1 equal to कितना है, minus का 3, और c1 equal to कितना है, 10, यहां पे देखो, a2 कितना है, 2, b2 कितना है, minus का 1, जहां कुछ ना हो, तो आप 1 होता है, इसको मैं यह भी तो लिख सकता हूँ, इस तरीके से, और c2 कितना है, 9, अब निकालो, a1 upon a2, ठी a1 कितना है, 6, a2 कितना है, 2, काट दो, तो कितना आएगा, 3 ratio 1, b1 upon b2 निकालो, यह कितना है, minus का 3, और minus का 1, काट दो, कितना आगया, 3 upon 1, c1 upon c2 निकालो, कितना है, 10 upon 9, कटेंगे नहीं यह, तो इससे result क्या निकल गया मेरे पास, देखो ध्यान से, यहां से result निकल गया, a1 upon e2, equal to b1 upon b2, not equal to c1 upon c2, अब आपको पता होगा, अबर आपने lecture सही से देखा होगा, तो यह किसी condition होती है, यह parallel की condition होती है, क्या होती है, parallel lines, ठीक है, parallel lines, और इसको no solution भी बोलते है, no solution, ठीक है, ठीक है, और इसको inconsistent भी बोलते है, inconsistent, ठीक है, inconsistent की consistent, एक मिनट चेक करने दो मुझे, ठीक है, inconsistent है, अगर कोई solution ना हो, तो inconsistent, समझ में आ गया, तो इस तरीक से यह question हमें करने थे, मेरे ख्याल से काफी हद तक मैं आपको समझाने में कामियाप रहाऊंगा, अच्छे से देखना, वीडियो अच्छी लगे, तो like and subscribe कर देना, और bell icon दबातेना, ताकि जैसे मैं कोई नेट वीडियो डालू, उसका notification आपको तुरंट मिल जाए, यह question number 2 था, हमारी exercise का, आप question number 3 करते है, note down कर लो, अच्छे से, और जितनी बात बता ही, मैंने, उसको भी note down कर देना, ठीक है, bye bye दोस्तो, Good morning student, आपका स्वागत है मेरे चैनल, show 10 पे, हम NCRT chapter 3 की exercise 3.1 कर रहे थे, एक वीडियो में already बना चुका हूँ, वो वीडियो लगबग 40 मिनट के थी, उसमें question number 1 और question number 2 करवाया है, यह question number 3 है, वो इतने लंबी ना हो जाए, इसलिए इसको करवाया गया है, ठीक है, दो पार् देखके आराम से समझ रखो, अब यह third question है, इसको देखो कैसे करते है, आराम से समझना, क्या लिखा हुआ है, on comparing the ratio, A1 upon A2, B1 upon B2, C1 upon C2, find out the whether the following pair of linear equation are consistent और inconsistent, कैसे करेंगे ध्यान से देखो, सबसे पहले यह equation ले लो, ठीक है, मैंने equation सारी लाइन से लिग दी, तो सबसे प plus 2Y equal to 5, और दूसरी क्या है, 2X minus 3Y equal to 7, सबसे पहले यह देखेंगे, क्या यह इस form में है, AX plus BY plus C equal to 0, दोने equation इस form में नहीं है, तो इसको पहले इस form में लाएंगे, क्या लिखा मैंने, 3X plus 2Y minus 5 equal to 0, पहले वाली, अच्छे से clear हो गया, क्या क्या कहा मैंने, क्या equation को दिखेंगे, क्या इस form में है की नहीं है, इस form में नहीं है, तो इस form में लाएंगे, फिर क्या करेंगे, इसकी comparison किस से, A1X plus B1Y plus C1 equal to 0 से, A1 कितना आया, 3, B1 कितना आया, 2, और C1 कितना आया, minus 5, इसी तरिक से second equation क्या है, 2X minus 3Y minus 7 equal to 0, इसकी comparison करेंगे किस से, A2X plus B2Y minus C2 equal to 0 से, A2 कितना है यहाँ पर, A2 equal to 2, B2 equal to minus 3, और C2 equal to minus 7, plus से, plus वाले से comparison करते हैं, किलियर है यहाँ तक, अब रिशो लिख लिए, अब हम क्या करेंगे, A1 upon A2, A1 upon A2 निकालेंगे, कितना है A1, 3, और A2 कितना है, 2, उसी तरिक से, B1 upon B2 निकालेंगे, कितना है B1, 2, और B2 कितना है, minus का 3, उसी तरिक से, C1 upon C2, कितना है, minus का 5, और minus का 7, तो minus से minus कर दिया, तो यहाँ से देखके, मुझे क्या दिख गया, कि A1 upon A2 जो है, वो not equal to, किसके, B1 upon B2 के, तो जब भी A1 upon A2 not equal to, B1 upon B2 आ जाए, तो इसको बोलते है consistent, क्या बोलते है, consistent, आई बास समझ में, clear है यहाँ तक, तो यह पहले वाली equation कुन सी है, मेरी consistent, तो यह ही इसका answer है, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, अब second वाला देखते हैं, ठीक है, यह मिटा दूँ, लिख लिया होगा आपने, second वाला, यह वाला, ठीक है, देखो जहाँ से, यह अच्छे सी रेज कर देखते हैं, अब second वाला क्या है, इसको देखो, क्या लिखा हुआ है, 2X minus 3Y equal to 8, सबसे पहले क्या करेंगे, इसको standard form में देखेंगे, यह है, नहीं, standard form क्या है, यह, AX plus BY plus C equal to 0, नहीं है न, इस form में, तो इस पूरे को उठा के यहां लाएंगे, तो क्या होजागा, 2X minus 3Y minus 8 equal to 0, अब क्या लिखेंगे, A1X, comparison, किसे, A1X plus B1Y plus C1 equal to 0 से, comparison कर लिया, A1 कितना है, 2, B1 कितना है, minus 3, और C1 कितना है, minus 8, पहले equation लिख लिखेंगे, अब second equation लिखेंगे, कौन सी, यह वाली है, 4X minus 6Y equal to 9, देखेंगे क्या इस फूम में है, नहीं है, तो इसको भी ऐसे ही करेंगे, 4X minus 6Y minus 9 equal to 0, अब comparison करेंगे किसे, A2X plus B2Y plus C2 equal to 0 से, आगे हैं समझ में, A2 कितना है, A2 equal to 4, B2 equal to minus 6, और C2 equal to minus 9, कि लिखेंगे, अब क्या करेंगे, ratio निकाल लेंगे, A1 upon A2 का, कितना है A1, 2, और A2 कितना है, 4, उसी तरिक से B1 upon B2, कितना है, minus 3 upon minus 6, उसी तरिक से C1 upon C2, कितना है, minus का 8, और C2 कितना है, minus का 9, इसको solve करेंगे, फर्दर, तो कितना जागा है, 1 by 2, इसको solve करेंगे, तो minus से minus 3 बंजा 3, 2 जा, 1 by 2, और यह कट नहीं सकता, तो यह क्या जागा, 8 by 9, तो यहां से देख के मुझे idea लग गया, कि क्या है यह, E1 upon E2 equal to B1 upon B2, not equal to C1 upon C2, जब भी B1 upon E2 equal to B1 upon B2 किया जा है, और not equal to C1 upon C2 का है, तो इसको बोलते है, inconsistent, inconsistent, ठीक है, और no solution भी बोलते हैं इसको, आई बस समझ में, तो यह question number second था हमारा, असानी से आपको समझ में आ गया होगा, question number third देखते हैं, note down कर लो इसको जल्दी से, अब third question देखेंगे, इसमें देखो upon में आ गया, बच्चा confuse हो जाएगा कि करे कैसे, simple सा है, पहली question लिख लो, क्या लिख लिख दिए है, 3 upon 2, x plus 5 upon 3, y equal to 7, कि लिए यहां तक, कोई doubt, सबसे पहले क्या करेंगी, इसका LCM लेकी इसको solve कर लेते हैं, तो इसको इधर भीज़ दो, और इसको इधर भीज़ दो, तो कितना जाएगा है, 3 into 3x plus 5 into 2y upon में 2 into 3, equal to 7, तो कितना जाएगा है, 3, 3, 9x plus 10y upon 6, equal to 7, तो यहां से कितना जाएगा, 9x plus 10y equal to 7 into 6, कितना जाएगा है, 9x plus 10y equal to 42, यह मेरी इस equation को simplify करके आया, कि लिए रहे हैं तक, अब ध्यान से देखो, क्या यह standard form है इस वाले में, ax plus by plus c equal to 0, नहीं है न, तो इसको standard form में बन लाएँगे, 9x plus 10y minus 42 equal to 0, अब क्या करेंगे, a1x plus b1y plus c1 equal to 0 से comparison, उपर वाला लिख लिया होगा आपने, जगे नहीं है, इसलिए मिटा देता हूँ यह मैं, ठीक है, तो a1 कितना आया, देखो ध्यान से, a1 equal to 9, b1 equal to 10, और c1 equal to minus 42, किलियर है, यहां तक समझ में आ गया होगा अच्छे से, अब देखो ध्यान से, इसको लेते हैं, second equation को क्या दिया हुआ यह, 9x, 9x minus 10y equal to 14, क्या यह इस फोम में है, ax plus by plus c equal to 0, नहीं न, तो इस 14 को इधर लाएंगे, तो क्या होगा यह, 9x minus 10y minus 14 equal to 0, अब क्या करेंगे, a2x plus b2y plus c2 equal to 0 से comparison, कितना आया, a2 equal to 9, b2 equal to minus 10, और c2 equal to minus 14, अब क्या करेंगे, t0 का ratio निकाल लेंगे, तो a1 upon a2, कितना है a1, 9 upon a2 कितना है, 9, 9 upon 9, कटके कितना आया, 1, इसे तरिक से b1 upon b2 निकाल लेंगे, कितना है, देखो ध्यान से, 10 upon minus 10, तो कटके कितना आजाएगा, minus 1, इसे तरिक से c1 upon c2 निकाल लेंगे, कितना आया, minus का 42 upon minus का 14, तो minus से minus कट लिया, 14 बन जा, 14 3 जा, तो 3 ratio 1, तो इसे result क्या आया, ध्यान से देखो, even upon a2 not equal to b1 upon b2, मतलब कैसा है ये, पहले कोशन में मैंने बताया था, कि जब भी even upon a2 not equal to b1 upon b2 क्या आया है, मतलब ये, consistent है, क्या है ये, consistent, किलियर है, तो तीनों कोशन असानी से आपको समझ में आ गए होंगे, बहुत असान तरीकी से मैंने solve करके आपको बता दिया, अच्छे से no down करना, ऐसे ही इनको करने का तरीका है, simple simple से कोशन है, बस क्या होता है, कि कई कई बाहर हम से comparison नहीं किया जाता, हम sign गलत रख देते हैं, या काटा पिटी गलत तरीके से करते हैं, तो हमें confusion हो जाता है, और हम उलच के रह जाते हैं, बिल्कुल आराम से धीरे धीरे सोच समझ के करना, बिल्कुल answer आएगा, ठीक है, no down कर लो, चोथा करते हैं तब तक, फोर्थ पार देखेंगे, डी पार्ट, है न, क्या कहा रहा है, लिख लेते हैं, 5X-3Y-11, हर किसे में यही देखना है, क्या यह इस फोर्म में है, EX-BY-C-0, नहीं है न, तो 11 को इधर लाएंगे, तो क्या हो जागा यह, 5X-3Y-11-0, अब क्या करेंगे, इसकी comparison, किस से, A1X plus B1Y plus C1 equal to 0, A1 equal to कितना है, 5, B1 equal to कितना है, minus 3, और C1 equal to कितना है, minus 11, आया समझ में, second लिखेंगे equation कितना है, minus 10X plus 6Y equal to minus 22, क्या यह, इस फोम में है, नहीं है, AX plus BY plus C equal to 0, नहीं है न, तो इसको इधर लाएंगे, तो कितना हैगा, minus 10X plus 6Y plus 22, देखो यह minus है, तो इधर आगे क्या हो जागा, plus का, अब क्या करेंगे, इसकी comparison, A2X plus B2Y plus C2 equal to 0 से, कितना है, A2, A2 equal to minus 10, B2 equal to, देखो ध्यान से, 6, और C2 equal to 22, ठीक है, अब comparison, क्या है, A1 upon A2, कितना है, A1, देखो ध्यान से, 5 upon minus 10, तो कितना जागा यह, कटके, तो minus का 1 by 2, उसी तरिक से, B1 upon B2, कितना है, minus का 3 upon में 6, तो यह भी कटके कितना जागा, देखो ध्यान से, minus का 1 by 2, उसी तरिक से, C1 upon C2, कितना है, minus का 11 upon 22, तो यह भी कटके कितना जागा, minus का 1 by 2, आ गया, तो जब धी अब, E1 upon E2 equal to B1 upon B2 equal to C1 upon C2 तीनों ये ratio कैसे आ रहे है equal देखो ध्यान से तीनों ratio equal आ रहे है न तो इसको बोलते है consistent क्या बोलते है consistent आया समझ में तो इस तरीक से इनको करना होता है बड़े simple simple question है अराम से no down कर लो ये था हमारा question number 4 अच्छे से समझ में आगया होगा अब question number 5 करते है no down कर लो इसको NCRT test book का question number 4 देखेंगे ठीक है simple सा है समझेंगे हाराम से और करेंगे कैसे वो भी step by step समझेंगे कि question में क्या क्या रहा है हमसे ये क्या रहा है which of the following pair of linear equation are consistent slash inconsistent if consistent obtain the solution graphically मतलब ये क्याना है कि अगर ये consistent है या inconsistent है ये बताओ और अगर ये consistent है तो उसका solution graph से निकालो हमें पता है inconsistent का no solution होता है उसका solution हम नहीं निकाल सकते हैं तो हम पहले ये check कर लेते हैं कि consistent है कि inconsistent है फिर solution करेंगे तो हमें पता है कि बहाई standard form क्या होती है ax plus by plus c equal to 0 क्या यह यह वाल equation इस form में नहीं है तो इसको पहले standard बनाएंगे क्या लिखेंगे x plus y minus 5 equal to 0 अब comparison करेंगे इससे a1x plus b1y plus c1 equal to 0 a1 कितना है a1 equal to जिसके आगे कुछ ना हो 1 यहाँ पे भी कितना जागा b1 equal to 1 और c1 equal to minus 5 किलियर है उसी तरिक से दूसरी equation क्या है 2x plus 2y minus 10 equal to 0 इसकी comparison करेंगे कि से a2x plus b2y plus c2 equal to 0 से a2 कितना आगया a2 आगया 2 b2 कितना आगया यह भी 2 है और c2 कितना है minus का 10 किलियर है यहाँ तक अब ratio निकालेंगे किसका a1 upon a2 का तो क्या लिख रहा हूँ मैं a1 upon a2 कितना है a1 कितना है 1 और a2 कितना है 2 उसी तरिक से b1 upon b2 कितना है b1 1 और b2 कितना है 2 उसी तरिक से c1 upon c2 यह कितना है minus का 5 और यह कितना है minus का 10 तो minus से minus कर दिया 5 बन जा 5 2 जा आई वाद समझ मैं कि लिए रहे हैं यहां से तो यहां से मेरे पास result क्या है A1 upon A2 equal to B1 upon B2 equal to C1 upon C2 तो यह क्या होता है consistent ठीक है or infinitely many solution or infinitely many solution कि लिए रहे हैं तक infinitely many solutions मतलब यह पता चलिया कि भाई इसके solution निकलेंगे कैसे निकलेंगे अब इसका गराब बनाते हैं ठीक है ध्यान से देखना बहुत सिंपल सा है ठीक है यह मिटा देता हूं सारा में थेला मेरा काम हो गया ठीक है जो मुझे पता करना था वो मैंने पता कर लिया अब इसका गराब बनाएंगे देखो ध्यान से कैसे तीजी से बिलकुल ठीक है यहां देखो इसको क्या लिखा मैंने x प्लस y इकोल टू 5 यहां से मैं यह लिख सकता हूं x इकोल टू 5 माइनस y ठीक है अब क्या करेंगे यहां देखो यह लिख लिए अब बोक्स बनाएंगे बोक्स बनाते थे थे न यहाद है कि नहीं कुछ तो 4-4 value ले लिते हैं ठीक है 4-4 value ले लिते हैं यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं y y क्यों लिख रहा हूँ जो rhs में होगा उसको उपर जो lhs में होगा उसको नीचे y equal to 0 रखने पे यह कितना आ रहा है 5 1 रखने पे तो 5-1 4 2 रखने पे 3 और 3 रखने पे 2 उसी तरीक से एक box ले ले लेते हैं 2 रखने पे कितना 1 वो 4 रखने पे 1 ठीक है तो देखो यह increase हो रहा है यह decrease हो रहा है आई बास समझ में इसी तरीक से इसका गराब बनाएंगे क्या होगा यह 2x plus 2y equal to 10 इसमें से कुछ को मना रहा है बिल्कुल 2 को मना रहा है तो क्या हो जागा यह x plus y equal to 10 तो यहां से क्या जाएगा x plus y equal to 10 upon 2 मतलब क्या जाएगा x plus y equal to 5 अब मैं क्या कर रहा हूँ यहां से y को ऐसी रखा 5 minus x यह लिख लिया अब यहां पर box बना लिते हैं देखो यह रहा तो कितनी लिया है मैंने इसमें 5 1,2,3,4,5 तो इसमें भी 1 1,2,3 3,4,5 ठीक है और यहां पर देखो अब यहां पर क्या लिखूँगा मैं उपर x और यहां क्या लिखूँगा y x equal to 0 रखा तो y कितना आएगा 5 1 रखा तो कितना आएगा 4 2 रखा तो कितना आएगा 3 3 रखा तो 2 और 4 रखा तो 1 ठीक है आज बाद समझ में clear है मेरे ख्याल से कोई समझ्या नहीं होनी चाहिए है ना आगे समझ में अच्छे से एक एक point ठीक है अब इसको upload करते है ठीक है ग्राफ को देखो देहाँ से कैसे upload करेंगे तो गेरे था प्लस y और यह होगा प्लस x x पर मैक्समूं कितना जा रहा है 5 तक और y पर मैक्समूं कितना जा रहा है 5 तक ठीक है तो यह होता है हमारा origin 0,0 यह हो गया 1 2 3 4 5 और यहां पर कितना हो जागा 1 2 3 4 5 ठीक है ध्यान से देखना हम ठीक है मैं इस वाले को ले रहा हूं इस वाले को तो मैं इसको रेड पैंसे बनाऊंगा और इसको ग्रीन पैंसे बनाऊंगा ताकि आपको कोई कोई कन अरुपी कसि दीए अर इसके लिए देखो है का इक्स का इकषए लिए य उरलर वाई कितना है जीरो तो यहां पर एक गोला बनेगा फिर फोर पे कितना है वन तो फोर यह रहा वन ठीक है यहां देखो ऐसे फिर टू पे थ्री वो फोर फिर थ्री पे कितना है टू तो थ्री यह रहा ठीक है इस तरीक से फिर यहां पर फिर फोर पे कितना है वन तो फोर कहा है यह रहा वन और फोर आई बात समझ में यह अब मैं क्या करूंगा जहान से देखो जैसे बार-बार कर रहे हैं हम इस लाइन को मिटा देंगे यह वाली को ठीक है यह जो डोटेड वाली थी क्यों ऐसे बनाते थे ना तो इसको बाद में मिटा देना एगर आप में ठीक है बिल्कुल accuracy के साथ ठीक है अब देखो यह पिकर यह जहन से यह लाइन मेरी हुगई ऐसे ठीक है एव एक कैसी लाइन यह कैसी यह से यहां और यहां तक मेरे ख्ळार से समंझ में आगा हूगा अच्छे से अब इसको प्लोट और चैसर करते हैं देखो dispara. तो जीरोपे कितना है जीरोपे है 5 जीरो पे 5 तो इसको फड़्स फडला दोής़्क्त स्थाइब एक स्वैल्ट ले लेंगे तो यह यहां तक चला जाएगा थेक है एक वैल्मे ने लियू यहाँ ऑफालेगे तो इसको देखो एकस जीरोपे ऩ कितना है फ्पर जिसको यह फिर कितना है तो वन पे फूर तो वन यह रहा फोर यहाँ पर सम्थिं यह रहा देखो यहाँ यह दूसरा दोला फिर टू पे कितना है यहाँ देखो एक एक वेलियो रखोगे तो यहाँ पर आजा जाएगा अब क्या करेंगे इसको भी फिर मिटा देंगे देखो द्यान से यहां पर देखो दियान से अच्छे से light बार बार bring कर रही है थोड़ा बिजली की समझ्या है इसको मिलाओ तो देखो ये कैसे आगेे दोझे दोनों गर वण एक दूसरे पर कैसे आगए ये दोनों एक दूसरे पर कैसे से आगए consistent एक दूसरे पर आए ना विल्क 과llers से बनां ऋगा एक दूसरे पर यह तो यह*** बूलते मेंगे हुआ मोने माड़ एक जींदेंट बनता इसको माँ सतो हम सारी ही। स्भी स्वेय इंगे सारे इससे नहीं सारे यहाँ पर कितना है यहां पर देखो 0,5 और यहां यहां पर कितनी है खुटक दीना है यहां पर कितना है 3 कोमा 2 और यहां पर कितना है और 16ग इस तरीक से इस कोनी को पूरे अच्छे से हमें करना था मेरी ख्याल से बिल्कुल तेल में मैंने आपको समझाया है समझ में आ गया होगा किसी तरह की कोई समस्या नहीं होगी अच्छे से 3y equal to 60 सबसे पहले क्या करता है यह देखते हैं क्या यह standard form में standard form क्या है मेरी ax plus by plus c equal to 0 यह standard form है कि लिए रहे अब इसको क्या करेंगे इधर लेकर आएंगे क्योंकि यह standard form में नहीं है तो इसको इधर ले आएंगे a1 कितना है a1 equal to 1 b1 कितना है minus 1 और c1 कितना है minus 8 कि लिए रहे यहां तक similarly दूसरी equation को भी हम क्या करेंगे standard form में इस form में लाएंगे क्या हो जागा यह 3x minus 3y minus 16 equal to 0 अब क्या करेंगे इसकी comparison a2x plus b2y plus c2 equal to 0 यहां से कितना जागा a2 equal to 3 b2 equal to minus 3 और c2 equal to minus 16 कि लिए रहे अब रिश्यो निकालेंगे किसका a1 upon a2 a1 upon a2 कितना आ रहा है 1 और यहां से कितना है 3 b1 upon b2 यह भी कितना है minus 1 और यह कितना है b2 minus 3 तो minus से minus कर दिया कितना गया 1 by 3 उसी तरिक से c1 upon c2 कितना है minus का 8 और यह कितना है minus का 16 तो minus से minus कर दिया 8 बन जा 8 अब देखो यहां से आपको रिजल्ट दिख गया हुगा क्या रिजल्ट है a1 upon a2 a1 upon a2 equal to b1 upon b2 not equal to c1 upon c2 इसका मतलब क्या होता है inconsistent क्या होता है inconsistent ठीक है और क्या होता है इसका मतलब पैलल लाइन और क्या होता है इसका मतलब क्या होता है no solution ठीक है तो ध्यान रखना जब भी inconsistent आ जाए या पैलल लाइन आ जाए ठीक है inconsistent या पैलल लाइन एक ही बात है ठीक है इसका graph से हम कोई solution नहीं निकाल सकते है इसका मतलब भी क्या है no solution का मतलब है इसके कोई solution नहीं है तो इसको हम graph से solve नहीं कर सकते आई बात समझ में तो इसका graph नहीं बनेगा अच्छे से no down कर लेना एक एक point जो बताया मैंने उसको अच्छे से लिख लेना ठीक है समझ के बिल्कुल clear हो जाना चाहिए आपको किसी तरह कोई doubt नहीं रहना चाहिए question number third देखते हैं अब इसका ठीक है no down कर लो इसको आप देखो third part ठीक है यह दो equation दी हुई है यह equation 1 है और यह equation 2 है ठीक है इसको लिख लो equation 1 और इसको लिख लो equation 2 कि लिए रहे हां तक मेरे क्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए सबसे पहले क्या देखेंगे क्या यह standard form में है ax plus by plus c equal to 0 बिल्कुल इसी form में है नहीं है तो अब comparison कर दो इसकी किसकी 2x plus y minus 6 equal to 0 की comparison कर दो किसे e1x plus b1y plus c1 equal to 0 से e1 कितना है e1 equal to 2 b1 equal to 1 और c1 equal to minus 6 कि लिए रहे हैं यहां तक कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अच्छे से अब अगला देखो इसको लिखो 4x minus 2y minus 4 equal to 0 अब क्या करेंगे a2x plus b2y plus c2 equal to 0 से a2 कितना है a2 equal to 4 b2 equal to minus 2 और c2 equal to minus का 4 कि लिए रहे हैं यहां तक मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अब रिश्यो निकालते हैं किसका a1 upon a2 b1 upon b2 c1 upon c2 तो यहां के लिखा हमें a1 upon a2 equal to a1 कितना है 2 और a2 कितना है 4 b1 upon b2 कितना है b1 b1 कितना है यहां पर देखो 1 upon b2 कितना है minus का 2 ठीक है minus का 1 होना चाहिए पलस कोई एक मिनाट equation देख लिता हूँ यह है ना 2x plus y हाँ ठीक है यह equation है ठीक है और c1 upon c2 देखो c1 upon c2 यह कितना है minus का 6 और यह कितना है minus का 4 इसको solve करते हैं तो 2 1 जा 2 2 जा यहां से यह solve नहीं होगा तो कितना है और only one solution only one solution ठीक है only one solution अब इसका एक ही solution मिलेगा आई बास समझे में मतलब इसका solution जरूर निकलेगा लेकिन एक ही होगा ठीक है अब उसको कैसे निकालेंगे ध्यान से देखो इसको मिटा देता हूँ मैं यह मेरा पूरा काम हो गया गर आप कैसे बनाना है वो मैं आपको देखना ठीक है देखो ध्यान से इसका एगर आप कैसे लिखेंगे इसको इसको मैंने क्या लिखा 2x प्लस y-6 इकोल टू 0 ठीक है इसको क्या लिख सकता हूँ 2x यही रहा 6 को उधर ले गए तो प्लस का 6 और y उधर जाके माइनस का y ठीक है तो यहां से कितना जागा x इकोल y अपोन 2 तो यहां से x कितना जाएगा 3-y अपोन 2 किलिए रहे यहां तक मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अब देखो ध्यान से यह मैंने इसका box बना लिया ठीक है एक, दो, तीन, और एक, चार, चार value ले ठीक है ध्यान से देखना यहां पर y क्योंकि जो RHS में होता है उसको उपर जो LHS में होता है उसको नीचे है अब y क्या है 2 से डिवाइड हो रहा है तो इसका मतलब मैं सीधर सीधर 2 के multiple रख दो तो मेरा काम हो जाएगा बिल्कुल हो अब y कोल्टू में 2 रख रहा हूं क्यों 2 अपॉन 2 मतलब 1 आएगा तो 3 में से 1 गए 2 अब देखो वाइगो टू तू रख दिया अब 4 रख रहा हूं 4 रखने पर कितना आएगा 4 अपॉन 2 मतलब 2 और 3 में से 2 गए 1 ठीक है अब अगला 6 रख रहा हूं 6 रखने पर क्या यह value अच्छे से इसी तरीक से अब इसको solve करते हैं ठीक है second value को ध्यान से देखना 4x minus 2y minus 4 equal to 0 ठीक है क्या कर रहा हूं है ध्यान से देखना 4x minus 4 को यहीं रखा और 2y को उधर ले गया ठीक है मतलब मैं क्या लिख रहा हूं 2y equal to 4x minus 4 यहां से क्या आजाएगा y equal to 4x minus 4 upon 2 तो कितना आजाएगा 4 upon 2 into x minus 4 upon 2 यहां से y कितना आजाएगा 2x minus 2 किलियर है यहां तक अब देखो box बनाते हैं फिर से ठीक है ध्यान से देखना तो चार वेली रखूंगा मैं है न यहां देखो x को मैं 2 रख रहा हूं ठीक है 2 रखने पे तो यहां पे x लिख लेता हूं और यहां पे y 1 रख लेते हैं चलो 1 रखने पे तो 2 बन जा 2 2 मेंसे 2 गए 0 तो x को 1 रखा तो यह कितना आज़ा 0 तो 2 रखा तो 2 तू जा 4 4 मेंसे 2 गए 2 तो मतलब x equal to 2 रखने पे y भी कितना रहा है 2 3 रखा तो 3 3 3 जा 6 6 मेंसे 2 गए 4 ठीक है और 4 रखने पे 4 तू जा 8 8 मेंसे वो गए तो कितना हैगा 6 किलियर यहां तक अब ध्यान से देखो दूनों गराफ को इसमें एक solution ऐसा है जो दूनों में common है ध्यान से देखो यह वाला यह इसमें भी है और यह इसमें भी है आई ब लोट करना है ध्यान से देखो अना गराफ में बना देता हूं ठीक है यही पर बना देता हूं इधर कोने में एक्स पर कितना जा रहा है maximum एक्स पर जा रहा है फूर य पर कितना जा रहा है इस तो ध्यान देखो गराफ देखो यहां पर अ कि कितना जा रहा है ये maximum 6 तो 1 2 3 4 5 6 और यहां पर कितना जा रहा है one two three four five six ठीक है प्लोट करते हैं इसको ध्यान से देखना इसको मैं प्लोट कर रहा हूं हरे से और इसको मैं प्लोट कर रहा हूं नीले से ठीक है इसको मैं प्लोट कर रहा हूं नीले से ध्यान से देखना ठीक है कितना है y 0 पे x कितना है 3 तो 0 यह रहा और x कितना है 3 है ठीक हो जीलो नहीं पर आएगा और एक रात Yeहां पर एंगा तो यहां पे वन पर फॉर वन यहां produits लेंगी ठीक है फिर कितना है शिक्स पे जीरो और जीरो एक नहीं पे ठीक है यहां तक अब देखो ना द्ध्यान से न मिटा देता हूं मैं अराम से है ना घ्यान से समझना बहुत ही साधारन है, कोई मुस्किल नहीं है, पता नहीं बच्चों को क्यों गर आप में बहुत प्रोबलम होती है, यहां देखो, इसको मिला दो, ठीक है, यह, इस्टेट लाइन आईगी, बिल्कुल सीधी-सीधी, ठीक है, थोड़ी तेड़ी हो गई, लेकिन सीधी आईगी बिल्कुल, ठीक है, अब देखो, इसको प्लोट करता हूँ, ठीक है, इसको, एक्स इकोल टू वन पर कितना है, जीरो, तो वन यह रहा है, जीरो यह रहा है, तो यहां पर गोला बना दिया, ठीक है, फिर कितना है, टू पर टू, तो यह टू, यह टू, देखो ध्यान से, य हो दो एक मिनट है एक्स एकोल्ट टू तो थ्री यहाँ पर है यांपा रहें ठीक है फिर किपना है और सिक्स एक्स इकोल टू प woll तो इतamente यहां पर आई बात समझ में अब इसको मैं मिटा देता हूं देखो ध्यान से इस वाले को नीले वाले को है ना ध्यान से समझना बहुत असानी से मैंने आपको समझाने की कोशिस की है अब इस पॉइंट को मिलाते हैं ठीक है देखो ध्यान से इस पॉइंट को मैं मिला रहा हू यह cutting वाला point क्या है common point common point जो अनों में क्या है 2,2 क्या है यह 2,2 यह इसका solution ग्राफिकली आई बात समझ में मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा बहुत असानी से ग्राफ बना लिया मैंने बिल्कुल अच्छे से आपको समझानी की कोशिस की है एक एक point के लियर करके बताया फि वीडियो अच्छी लगे तो like and subscribe कर देना और बैल आइकन दबा देना मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत अच्छे कोश्ण के साथ बाइबाई दोस्तों नोट दाउन कर लो इसको question number 4 देखेंगे कैसे करना है आराम से समझेंगे क्या क्या रहा है इसको निकालना है कि भाई इसका graphically solution पहले यह देखेंगे कि इसका solution मिलेगा की नहीं solution मिलेगा तभी तो गराब बनाएंगे तो करेंगे कैसे as usual हमेशा की तरह जो इस equation दिए है इसको standard equation में देखेंगे क्या क्या करेंगे अब comparison तो 2x minus 2y minus 2 equal to 0 से किसे comparison करेंगे a1x plus b1y plus c1 equal to 0 से a1 कितना आया a1 equal to 2 b1 कितना आया minus का 2 और c1 कितना आया यह भी minus का 2 है इसी तरिक से दूसरी equation क्या लिखेंगे 4x minus 4y minus 5 equal to 0 किसे comparison करेंगे a2x plus b2y plus c2 equal to 0 से a2 कितना आया a2 equal to 4 b2 equal to कितना आया minus 4 और c2 equal to minus 5 किलिए रहें यहां तक a1 b1 c1 आ गए a2 b2 c2 आ गए अब ratio निकाल लेते हैं क्या आया a1 upon a2 ठीक है कितना है a1 2 और a2 कितना है 4 तो देखो यह 2 1 जा 2 2 जा तो कितना आया 1 by 2 B1 upon B2 का ratio निकाल लेंगे कितना है ये minus का 2 upon minus का 4 तो minus से minus कट लिए 2 1 जा 2 2 जा तो ये भी कितना आगया 1 by 2 और ये भी कितना आगया 1 by 2 उसी तरिक से C1 upon C2 निकाल लेंगे कितना है minus का 2 upon minus का 5 तो 2 से 2 कट लिए ये कटेगा ये कटेगा निए तो इसके बराबर नहीं है तो इसका मतलब क्या होगा कि इसका solution ही नहीं मिलेगा तो इसका answer क्या होगा no solution और क्या होगा यह inconsistent अगर मेरा lecture शुरू से आप देखते आ रहे होंगे तो मैंने consistent और inconsistent की definition बहुत अच्छे से समझाईए inconsistent होते हैं जिसमें कोई solution ना मिले consistent क्या होते हैं जिसमें at least one solution मिले तो unique solution और infinite many solution consistent होता है और no solution inconsistent होता है तो इसका हम graphically solve नहीं कर सकते आई बात समझ बे तो बहुत अच्छे से यह मैंने 4 question आपको समझा दिए समझ में भी आ गए होंगे कोई doubt नहीं होगा note करना एक एक point लिखना जितनी बात बताई मैंने बहुत detail में समझाया है इतने detail में YouTube पे साइधी किसी ने बता रखा होगा अच्छे से देखना note down करना ठीक है और वीडियो अच्छी लगे तो like and subscribe कर देना और bell icon बातेना कि जैसे मैं कोई ने वीडियो डालू उसका notification आपको तुरंत मिल जाए डेली चैनल पे रात को आठ बएए मैं एक वीडियो जरूर पब्लीज करता हूँ चाए कुछ भी हो जाए आती ही आती है तो अगर आप मेरे साथ पढ़ते रहोगे तो आपको खई और से पढ़ने की युरूरत नहीं पढ़ेगी मैं बहुत डीटिल में आपको समभ्या रहा हूँ मैं वैसे ही पढ़ाता हूँ जैसे offline में मैं बच्चों को पढ़ाता हूँ कोई अंतर नहीं है कोई डिफ्रेंस नहीं है आई बार समझ में even मैं online में ज्यादा अच्छे से पढ़ा पता हूँ क्यों क्यों कि यहां पर concentrate रहता है एकी आदमी पर focus रहता है मतलब मेरा focus रहता है camera के सामने कि कितनी अच्छे से पढ़ाना है बाकी और उस पढ़ान रहता है और दीहान डाईवाटinding होता ओफ लाइन में क्या होता है कि और उफ लाइन बार बचचे है मेरे चैनल शोट हैं अब तक हम पेर ओफ लीनियर की सारी थियोरी पढ़ चुका हैं सबसे पहले मैंने आपको एक्वेशन के बारे में बताया था फिर मैंने यूनिक सोल्यूशन पैलल सोल्यूशन इंफानाइट मैनी सोल्यूशन की कंडिशन बताई थी फिर उसका मैंने ग्राब बनाया था टोटल अब तक पांच लेक्षर मैं ले चुका हूँ अगर आप चैनल पर पहली बारा है तो उन पांचों लेक्षर को जाके देखिए तभी आपको अ बहुत फ्रिट्रियूशन हमसे क्या पूछ रहा है देहां तो देखो हमसे यह कहना है कि find the value of k so that the pair of equation यह दुनों हैं यह वाली है जाइन यूनिक स्लूशन सबसे पहले क्या देखते हैं हम सबसे पहले इन equation को यह देखते हैं क्या यह standard form है यह standard form है एक्स प्लस बी वाई प्लस सी इकोल टू जी यह तो इस फोम में है लेकिन यह नहीं है तो इसको पहले इस फोम में लाएंगे तो क्या लिख रहा हूं इकोल टू जीरो से यहां पर कुछ नहीं है तो वन लगा दो तो एवन कितना आगया वन बी वन कितना आगया टू और सी वन कितना आगया माइनस फाइड ठीक है कि लिए रहे यहां तक सिमिलरली इस उक्वेशन को देखो 3X पलस KY पलस 15 इकोल टू 0 कमपेरिजन करेंगे किसे A2X पलस B2Y पलस C2 इकोल टू 0 से तो A2 इकोल टू कितना आगया 3 B2 इकोल टू कितना आगया K और C2 इकोल टू कितना आगया 15 हमें युणिक स्वाइन की कंडिशन पता है क्या होता है वह होता है jo on 1 upon a2 not equal to b1 upon b2 थीक है यह हमारी condition हुती है कुछ नहीं करना है इसमें value रख दो a1 की जगा कितना है 1 upon a2 की जगा कितना है 3 equal to b1 की जगा कितना है 2 और b2 की जगा कितना है के यहां से cross not equal to यहां से cross multiply कर दो ऐसे और ऐसे तो K not equal to 6 मतलब इसकी मतलब यह हुआ कि K की वैल्यू 6 नहीं होगी मतलब K 6 से इक्वल नहीं हो सकता और दुनिया में सारी वैल्यू चलेगी इस तरीक से इस question को करना होता है आई बस समझ में तो यहां पर हमसे पूछा है कि find the value of k, तो क्या लिखेंगे, k, k can take any values, any values except, except 6, तो यही इसका answer है, आई बास समझ में, clear है, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, दो नमबर का बहुत सिंपल सा question था, लेकिन इन तरह की question की हमारी practice नहीं होती, तो एक एक हिजाम में हम कर नहीं पाते हैं, और कहीं ना कहीं calculation mistake कर देते हैं, अराम से देखना, एक एक पॉइंट समझ के देखना, यह इसमें unique solution में first type का question था, दूसरे type का question देखते हैं, कैसे करेंगे, no down कर लो इसको अच्छे से, question number 2 देखेंगे, ठीक है, question number 2 दिया हुआ है, यह वाला, क्या पूछा है कि find the value of k, क्यों हमें यह बताना है, कि k के case value के लिए, यह unique solution हो जाए, as usual हमेशा की तरह, direct question को नहीं करने लग जाना है, सबसे पहले यह देखना है, क्या यह standard form है, मतलब ax plus by plus c equal to 0, इस form में है, यह नहीं है, और यह भी नहीं है, तो पहले इसको इस form में लाएंगे, तो क्या करेंगे, इस पूरे को उठा के यहान ले आओ, तो kx plus 3y, अब ध्यान दखना, अब जब आप इसको उठा के ला रहे हो, ध्यान लखना, तो minus का sign लगाओ, और bracket में k-3 लिख दो, ऐसे आपसे कभी गलती नहीं होगी, ध्यान लखना, आई बास समय में, अब क्या करेंगे, इसकी comparison किससे, a1x plus b1y plus c1 equal to 0 से, क्या हैगा, a1 equal to k, b1 equal to 3, और c1 equal to minus bracket अंदर k-3, किलियर है, similarly, इस equation को लिखेंगे, 12x plus ky minus k equal to 0, comparison करेंगे, a2x plus b2y plus c2 equal to 0 से, a2 equal to कितना रहा है, 12, b2 equal to k, और c2 equal to minus k, as usual अब क्या करेंगे, comparison कैसे, a1 upon a2 not equal to b1 upon b2, a1 कितना है, k upon b2 कितना है, वो a2 कितना है, 12, equal to b1 कितना है, 3, b2 कितना है, k, not equal to, यह not equal to, cross multiply, यह इधर, यह इधर, तो यहां से क्या आजाएगा, k2 equal to not equal to 36, तो यहां से क्या आजाएगा, k not equal to plus minus under root 36, मतलब क्या आजाएगा, k not equal to plus minus 6, मतलब k की value plus 6 और minus 6 और नहीं होनी चाहिए, और दुनिया की साही value चलेगी, आई बात समझ में, के लिए रहे हैं यहां तक, मेरी ख्याल से कोई दिक्कत नहीं है, समझ में हागया होगा, तो इस तरीके से इस question को करना होता है, यह हमारा second type का question था, unique solution में, अच्छे से देखना, कोई doubt नहीं है, इसमें, simple simple से question है, note down कर लो, अगला question करते हैं, note down कर लो इसको, question number third देखेंगे, यह हमारा question number third है, question third, अब देखो, यह question confuse करने के लिए दिया हुआ है, confuse मतलब, समझ में नहीं आएगा, करेंगे कैसे, ठीक है, simple सा question है, कुछ नहीं करना है, अपने जो basic standard है, जैसे हम करते आ रहे हैं, उसी को break, follow करना है, मतलब rule break नहीं करना है, जैसे करते आ रहे हैं, वो ऐसे करेंगे, ठीक है, सबसे पहले क्या है, यह standard form में है, इस form में, ax plus by plus c equal to 0, नहीं है न, तो इसके को इधर लाओ, तो क्या हो जागा यह, 4x minus 5 by minus k equal to 0, comparison कर लो, a1x plus b1y plus c1 equal to 0 से, a1 कितना आ गया, a1 equal to 4, b1 equal to minus 5, और c1 equal to minus k, इसी तरिक से इस equation को लिखेंगे, 2x minus 3y minus 12 equal to 0, क्या हो जागा यह, a2x plus b2y plus c2 equal to 0, कितना आया, a2 equal to 2, b2 equal to minus 3, और c2 equal to minus 12, ठीक है, अब जो condition पता है, वो लिख लो, क्या होता है भाई, unique solution, condition, condition, 4, unique solution, unique solution की condition क्या होती है, a1 upon a2, not equal to b1 upon b2, a1 कितना है हमारा, a1 कितना है, 4, upon a2 कितना है, 2, not equal to b1 कितना है, minus 5, और b2 कितना है, minus थी, तो minus से minus कर दिया, 2 बन जा, 2, 2 जा, तो यहाँज़े क्या आ गया, 6 not equal to 5, होता है न, लेकिन सर इसमें तो हमें k की value पूछी थी, तो देखो इसको इतना करके क्या लिखेंगे, यहाँ पर, because, k does not depend on a1 upon a2, और b1 upon b2 value, मतलब क्या है, k इन दोनों की value पर depend नहीं करता, so, k can take any real value, यही इसका answer है, ठीक है, तो यहीं लिखना था इसका answer, आई बसमें, यह question मैंने क्यों करवाया, क्योंकि आपको confusion नहों, आपको समझ में नहीं, एकदम से एक आईक हिजाम में आए, तो आप एकदम मतलब चकरा जाओ क्या रहे, हुआ क्या है, ऐसा तो कोई question नहीं किया, तो इसलिए जितने type के question थे, मैंने सारी करवा दिये, अच्छे से note down करना, बहुत simple simple से, और अच्छे-च्छे से question है, यहाम में बहुत frequently आता है, note down कर लो, यह unique solution कि जितने भी type थे, मैंने सारी करवा दिये, अब हम करेंगे parallel के solution, ठीक है, कि उसमें क्या condition है, तो note down कर लो, अगला topic वही पढ़ते हैं, इसको लिख लो, अच्छे से, question number next देखेंगे, अब जितने भी question है, हम no solution वाले करेंगे, ठीक है, कि no solution में के की value कैसे निकालते हैं, ध्यान से देखेंगे और करेंगे, और बहुत frequently यह exam में आते भी हैं, ठीक है, क्या दिवाए, find the value of case, so date the following system of equation has no solution, हर बार की तरह, यह step by step, जितना मैं बता रहा हूँ, उतना लिख लो, अगर आप से पूरा answer नहीं भी आया, तो कम सकम step marking के आपको थोड़े भूत तो number मिल जाएंगे, लेकिन हम कोशी से करेंगे, कि हमारा पूरा answer आए, ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको देखेंगे, क्या यह standard form में है, standard form क्या है, ax plus by plus c equal to 0, क्या यह इस form में है, नहीं है, क्या यह इस form में है, तो इसको पहले इस form में लाएगे, तो इसको क्या लिख रहा हूँ, 3x plus y minus 1 equal to 0, और यहाँ पर क्या लिख रहा हूँ, ध्यान से देखना, 2k minus 1 into x plus k minus 1 into y अब ध्यान से देख रहा है जब इसको हम उठा के ला रहे हैं तो minus और bracket में ही लिखेंगे चेंज नहीं करेंगे ठीक है ऐसे ही लिखेंगे इसको ठीक है इसको यहाँ minus लगाने है यहाँ पर bracket ही रखेंगे ठीक है अब क्या करेंगे इसकी comparison किससे a1x plus b1y plus c1 equal to 0 से a1 कितना है 3 b1 कितना है b1 जिसके आगे कुछ नहीं है तो 1 और c1 कितना है minus का 1 किलियर है यहाँ तक इसी तरीके से a2x plus b2y plus c2 equal to 0 से comparison a2 कितना है यहाँ से a2 equal to देखो ध्यारन से 2k minus 1 b2 कितना है यह पूरा k minus 1 और c2 कितना है यह पूरा minus bracket लगा के 2k minus 1 ठीक है अब हमें पता है यहाँ पे लिख लिखते है no solution condition no solution condition क्या होता है यह यह होता है a1 upon a2 equal to b1 upon b2 not equal to c1 upon c2 इसको parallel solution भी बोलते है independent भी बोलते है inconsistent भी बोलते है तो यहाँ में 4 आ जाए तो जहां रखना है सबका मतलब 1 है copy में note down करके लिख लेना अच्छे से आई बास समझ में अब इसको solve करते है value रखते है a1 कितना है 3 upon a2 कितना है 2k minus 1 is equal to b1 कितना है 1 upon b2 कितना है k minus 1 और not equal to c1 कितना है minus 1 और c2 कितना है minus का 2 और bracket way k minus 1 आई बास समझ में अब इसको solve करेंगे ध्यान से अब देखो कई बच्चे इसको solve करने में बहुत ही ज़्यादा गलती करते है हमें कैसे करना है पूरा solution मैं आपको बताऊँगा तभी आपको पूरे marks मिलेंगे otherwise आपके पूरे number नहीं आएंगे और आपको पता भी नीचलेगा कि आपके गलती कहाँ हो गई इसमें हमें दोनों solve करने कि k की value क्या होनी चाहिए और k की value क्या नहीं होनी चाहिए आज बास समझ में तो पहले वाला लेता है ये दोनों ताकि k की value आए क्योंकि ये दोनों equality में है तो मैं क्या लिख रहा हूँ 3 upon 2k minus 1 is equal to 1 upon k minus 1 ठीक है cross multiply ये इधर और ये इधर तो क्या जाएगा 3 into k minus 1 is equal to 1 into 2k minus 1 यहाँ से क्या जाएगा 3k minus 3 equal to 2k minus 1 क्या करेंगे अब इसको इधर और इसको इधर तो 3k minus 2k equal to minus 1 पलस में कितना जाएगा 3 तो यहाँ से कितना जाएगा k equal to 2 मतलब k की value क्या होनी चाहिए 2 अब ध्यान से देखना ठीक है k की value 2 होनी चाहिए और k की value क्या नहीं होनी चाहिए वो ऐसे करेंगे या तो इन दोनों को ले लो वो इस दोनों को ले लो या इन दोनों को ले लो एक ही बात है ठीक है तो मैं क्या लिख रहा हूं द्यान से देखना मैं इन दोनों को ले रहा हूं तो क्या हो गया 1 upon k-1 equal to यह minus से minus 1 upon minus का bracket में 2k-1 तो इससे यह कर दिया cross multiply तो 2k-1 equal to 2k-1 अब क्या होगा दियान से देखना इसको solve करते हैं तो इधर तो एक मिनट एक गलती होगे यह k-1 है यह k-1 है यह 2k-1 और यह इधर गया तो k-1 अब इस k को इधर और इस 1 को इधर तो इधर से क्या जागा 2k-k equal to minus 1 plus 1 तो k not equal to है यह not equal to है क्योंकि not equal to मैं तो not equal to ध्यान रखना तो k क्या नहीं होना चाहिए k0 नहीं होना चाहिए क्यों अगर k equal to 0 होगा तो यह क्या हो जाएगा infinite मिलनी solution आई बास समझ में तो इस तरीक से इस question को करेंगे अच्छे से समझ मैं तो k की condition यह नहीं होनी चाहिए दोनों solution मैंने करवा के दिखा दिये अच्छे से no down करना एक एक point समझ के लिखना जितनी गहराई में मैंने बताया है उतनी गहराई में आपको side किसी ने बताया होगा जितने अच्छे से मैंने explain किया एक-एक point लिखना ताकि आपको future में कोई लिक्त ना हो लिख लो अच्छे से question number next दिखते हैं इसको note down कर लो question number 5 देखेंगे no solution कैसे करेंगे ध्यान से as usual हमेशा की तरह है क्या ये दूनो standard form में है standard form क्या है ax plus by plus c equal to 0 ठीक है और ये भी क्या है ax plus by plus c equal to 0 ये already standard form में है तो इसको standard form में करने की जरूरत नहीं है अब क्या करेंगे इसकी comparison किससे देखो ये इस form में है अब इससे comparison किससे a2x वो a1x plus b1y plus c1 equal to 0 से a1 कितना है a1 equal to जिसके आगे कुछ नहीं है तो 1 b1 कितना है 2 और c1 कितना है minus का 5 उसी तरीके से इसकी comparison किससे करेंगे यहाँ पर लिख लो a2x b2y और c2 equal to 0 से तो a2 कितना है यहाँ यहाँ पर 3 b2 कितना है k और c2 कितना है 15 अब क्या करेंगे हमें पता है कि condition 4 no solution no solution condition ठीक है क्या होता है a1 upon a2 equal to b1 upon b2 not equal to c1 upon c2 कि k के value क्या निकालनी है तो k के value निकालने के लिए हमें equal to में रखना होगा not equal to से यह पता चलेगा कि k के value क्या नहीं होनी चाहिए तो k के value क्या होनी चाहिए a1 कितना है देखो इन दोनों को ले लेता हूँ इन दोनों को A1 upon A2 equal to B1 upon B2 A1 कितना है? 1 और A2 कितना है? 3 equal to B1 कितना है? 2 और B2 कितना है? K तो यहां से cross multiply करेंगे यह इधर तो K कितना आ गया? K equal to 6 K equal to अगर हम 6 रख देंगे तो यह unique solution बन जाएगा आई बास समझ में clear है? कोई दिक्कत यहां तक मेरे क्याल से समझ में आ गया होगा? बहुत ही simple question था इसलिए करवा दिया ताकि यह दूसरी type का अमारा question था अच्छे से इसको आपको समझ लो, note down कर लो एक एक point लिख लो ताकि आपको किजी तरी की कोई समस्या ना हो है न? question number 6 करते है इसको note down कर लो, अच्छे से question number 6 देखो अब थोड़ा सा अच्छे level का question है क्योंकि इसमें square आ गया है करेंगे कैसे? ध्यान से देखना as usual हमेशा की तरह है सबसे पहले ax plus by plus c equal to 0 क्या यह इस form में है? बिलकुल है क्या यह भी इस form में है? ध्यान से देखो ax plus by plus c equal to 0 क्योंकि यह हमारी standard form है सबसे पहले यह चेक करेंगे अगर इस form में नहीं है तो इसको इस form में लाएंगे कैसे? यहां से उठा के इस तरफ लाएंगे ठीक है? तो यह already है तो यह मैं मिटा दिता हूँ इसको चेक करने की जोरोत नहीं है अब दूसरा क्या करेंगे? इसकी comparison किससे? a1x plus b1y plus c1 equal to 0 से और इसको किससे? a2x plus b2y plus c2 equal to 0 से आगया समझ में a1 कितना है? a1 equal to 3k plus 1 b1 कितना है? b1 कितना है? 3 और c1 कितना है? minus का 2 इसी तरिक से यहां पे a2 कितना है? a2 equal to द्याहन से देखो k square plus 1 b2 कितना है? द्याहन से देखो k minus 2 और c2 कितना है? minus का 5 किलिए रहे हैं तक अब क्या करेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे हम, conditions for no solution, कि no solution की condition क्या है, क्या होता है जी वो, a1 upon a2 equal to b1 upon b2 not equal to c1 upon c2, a1 कितना है, देखो ध्यान से, तो 3k plus 1 upon a2 कितना है, k square plus 1, is equal to b1 कितना है, 3, और b2 कितना है, k minus 2, और not equal to c1 कितना है, minus cut 2, और c2 कितना है, minus का 5, तो हमें तो k निकालना है, तो normal सी बात है, इस equal to को हमें साथ लेना होगा, तभी हमारा solution आएगा, उससे तो not equal to में आजाएगा, तो इसको लिख लेते हैं बच्चे से, और इसको solve करते हैं, ठीक है, यह मिटा दिया मैंने, तो देखो ध्यान से, दोनों क मैं लिख लेता हूँ, क्या है, 3k plus 1 upon k square plus 1 equal to 3 upon k minus 2, सर कैसे करेंगे, cross multiply, यह इधर, यह इधर, तो कितना आ जाएगा, 3k plus 1, और bracket में, k minus 2 equal to 3 into k square plus 1, कि लिए रहे हैं यहां तक, मेरे ख्याल से समझ में आ जया होगा, कोई समस्या नहीं होनी शाहिए, अब note down करते हैं, देखो, इसकी multiply करेंगे, तो इस पूरे की, इस से, तो क्या जाएगा, 3k square, फिर इसी की multiply, इस से, तो 3, 2 जा, minus का साहिन है, तो minus का 6k, यह काम खतम होगया हमारा, अब plus के 1 की, इस से, तो plus का k, और plus minus, minus, minus का 2, और इधर से क्या जाएगा, 3k square, प्लस 3, किलियर है, अब देखो, यहाँ 3k square, यहाँ 3k square, दोनों आपस में, कट जाएगे, क्या बचा आप देखो, 6k, minus का 6k, प्लस का k, तो minus का 5k, minus का 2, is equal to, इधर से कितना जाएगा, 3, अब यह 2 कहाँ जाएगा, उधर, तो क्या लिख दिया मैंने, minus का 5k, equal to 3, plus 2, किलियर है, यहाँ तक, मेरे ख्यालते समझ में आ गया होगा, अच्छे से, अब देखो, क्या लिखेंगे, minus का 5k, equal to 5, हाँ, तो k equal to 5, upon minus 5, मतलब k equal to minus 1, इस तरीक से इस question को किया जाता है, क्यों उठाया यह question मैंने, क्योंकि इसमें calculation थोड़ी सी अच्छी ह बच्चा देखके घबरा जाता है, कि करना कैसे है, बहुत असानी से मैंने समझा दिया, यह खुदी कर जाएंगा, automatically कुछ करनी की जरूरत नहीं है, अच्छे से no down करना, एक एक point समझ की लिखना, जितनी मैंने बात बताई, उसको अच्छे से लिख लेना, और वीडियो आपकी practice होती रहेगी, और आप अच्छा करते चले जाएंगे, ठीक है, तो no down करो इसको अगला करते हैं topic, ठीक है, अब देखो, अब तक हम लोग unique solution और no solution के find k वाले question कर चुके है, आज से हम infinite many solution के question करेंगे, जिसमें हमें k की value find करनी होगी, जिसके लिए equation क्या हो जाए, infinite many solution, बहुत ज्यादा frequently jam में ये पूछा जाता है, jaminer का one of the best topic यही है, तो 100% chance है इसे question आने के, वीडियो को अच्छे से देखना, बहुत detail में समझाओंगा, कोई भी चीज ऐसी नहीं होगी, जो आपको समझ में आया है, इस बाकि मैं guarantee लिता हूँ, बस आप वीडियो को सही से और अच्छे से note down करना, देखो क्या कहा रहा है, ध्यान से समझो, यह यह कहा रहा है, find the value of key for which the following pair of linear equation has infinite have been, 2019 में दो number का आया है, कैसे करेंगे, हमेशा की तरह, as usual, क्या equation को देखेंगे, यह standard form में है, standard form क्या है, ax plus by plus c equal to 0, इस form में है यह, नहीं है, इसको देखेंगे, तो ax plus by plus c equal to 0, यह भी इस form में नहीं है, तो पहले इसको इस form में लाएंगे, कैसे लाएंगे, इस पूरे को उठाके, इस 7 को उठाके, यहां ले आएंगे, तो क्या लिख रहा हूं है, 2x plus 3y minus 7 equal to 0, और इस सी तरिक से इसमें क्या लिखेंगे, k plus 1 into x plus 2k minus 1 into y, और इस पूरे को उठाके लाएंगे, तो देखना ध्यान से, बच्चे कैसे लिखते है, minus का 4k plus 1 equal to 0, इस तरीक से लिखते है, यह बहुत गलत तरीका है, ऐसे नहीं लिखना है, कैसे लिखना है, मैं बताता हूं, देखो यहां से, इसको कैसे लिखेंगे, इसको ऐसे ही लगे, minus और bracket लगा द plus c1 equal to 0 से, और इसकी किस से करेंगे, a2x plus b2y plus c2 equal to 0 से, किलिया रहे हैं तक, a1 कितना है, a1 equal to 2, b1 कितना है, b1 equal to 3, और c1 equal to minus 7, इसी तरीक से, a2 कितना है, a2 है, k plus 1, b2 कितना है, ध्यान से देखो, तो 2k minus 1, और c2 कितना है, minus का bracket के अंदर, 4k plus 1, clear है यहां तक, मेरे ख्याल से, सब चीज़े clear होगी होगी, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको मिटा देता हूँ, क्योंकि मुझे थोड़ी जगे चाहिए, और जगे बोर्ड पे बची नी, ठ जैसे step by step मैं लिख रहा हूँ, ऐसे ही लिखना आपको, क्योंकि step के भी marks मिलते हैं, ठीक है, conditions, condition, 4, in 5, condition लिखलो, conditions नहीं होते है, condition 4, in 5, nightly, many solution, ठीक है, infinitely, many solution, ठीक है, क्या होती है, condition, पता होनी चाहिए, a1 upon a2 equal to b1 upon b2 equal to c1 upon c2, ठीक है, a1 कितना है, 2 upon a2 कितना है, k plus 1, is equal to b1 कितना है, 3 upon b2 कितना है, 2 k minus 1, और c2 कि 3, 1 कितना है, minus 7, upon में minus और bracket के अंदर, 4 k plus 1, clear है या तक, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, अच्छे से note down करना, यह आ गया न, यह, अब हम क्या करेंगे, देखो ध्यान से, अब आप किसी भी दो को ले लो, या तो इन दोनों क इन दोनों को इकोल टू में रख दो, ठीक है, या पहले और तीसरे को रख दो, किसी को भी रख दो, तो हम यह देखेंगे, कि किस से सोल करना हमें जादा साल लग रहा है, मैं यह दोनों वैल्यू ले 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 था हूं, क्योंकि इसमें मुझे multiply करने में असान रहेगा, क् इन दोनों वैल्यू को ले रहा हूं, ठीक है, तो मैंने क्या लिया, 2 upon k plus 1 is equal to 3 upon 2k minus 1, के लिए रहे, इसकी multiply इधर, इसकी multiply इधर, तो क्या लिख रहा हूं, मैं, 2 into, देखो धांसे, 2k minus 1 is equal to 3, और bracket में क्या हैगा, k plus 1, ठीक है, multiply कर दो, तो 2 टू जा, 4k minus 2 is equal to 3k, plus 3, अब क्या करेंगे, इसको इधर और इसको इधर, तो कितना जाएगा, 4k minus 3k is equal to 3 plus 2, तो यहां से k equal to कितना आगया, 5, मतलब k equal to 5 रखनी पर, यह क्या हो जाएगा, infinite many solution, आगी बैस समझ में, इस तरीक से इस question को करना होता है, बहुत frequently board में आता है, और बहुत जाला बार पूछा भी गया है, तो note down करो, अगला question देखते है, question number 2, जो previous year's का है, मैं previous year's इसलिए करवा रहा हूं, ताकि उसके साथ साथ आपको यह भी idea लगया है, कि board में इस तरह के question पूछे जाते है, आगी बास हमें note down करो, question number 2 करते है, question number 2 देखेंगे, यह भी 2019 में दो number का आया हुआ है, ठीक है, as usual हमेशा की तरह है, सबसे पहले करने से पहले हम यह देखेंगे, क्या यह standard form है, standard form क्या है, ex plus by plus c equal to 0, और यहाँ पे भी ex plus by plus c equal to 0, यह standard form में बिल्कुल है, दो number से, अब क्या करेंगे, as usual, देखो ध्यान से, हम इसकी comparison करेंगे, किस से, ध्यान से देखना, a1x, b1y, c1, और इसकी किस से करेंगे, a2x, b2y, और c2 से, comparison कर दिया, कितना है, देखो a1 कितना है, a1 equal to c, b1 equal to कितना है, ध्यान से देखो 3, और c1 equal to कितना है, 3 minus c, इसी तरिक से, a2 कितना है, a2 equal to 12, b2 equal to c, और c2 equal to minus c, के लिए रहे हैं तक, अब as usual, हमारी जो condition है, infinite money solution की क्या होती हो, a1 upon a2 equal to b1 upon b2 equal to c1 upon c2, ठीक है, कुछ नहीं करना है, इसमें अब value put कर देनी है, a1 कितना है, यहां से देखो a1 है, c upon a2, a2 कितना है, 12, equal to b1 कितना है, 3 upon b2 कितना है, c, और उसी तरिक से, c1 कितना है, 3 minus c, और वो कितना है, minus का c, इलिए रहे हैं तक, मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, अब देखना ध्यान से, बहुत ही प्यारा और conceptual question है, पूरी वीडियो देखना, इसकीप मत करना, बढ़ना आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है, ध्यान से मैं इन दुनों को ले लेता हूँ, मैंने क्या लिया, c upon 12 equal to 3 upon c, तो यहां से क्या जाएगा, यह इधर, यह इधर, तो c square equal to 36, तो c equal to plus minus under root 36, तो c equal to plus minus 6, c की दो value आगे, ठीक है, बच्चे इतना ही करके छोड़ देता है, जो की गलत answer है, हम कौन सी, इन दुनों में से कौन स उसके लिए फिर हमें पहले और इसको solve करना होगा, दूसरे को, ठीक है, तो यहां से मैं लिख लेता हूँ, क्या रहा है, 3 upon c equal to 3 minus c upon minus c, cross multiply, यह इधर, यह इधर, तो क्या जाएगा, minus 3c equal to 3c minus c square, क्या रहा है यहां तक, अब यहां से देखो कैसे करेंगे, यहां से यह इध इधर और यह इधर, तो इसको लेगा इधर और इसको लेआ है इधर, तो क्या गया, c square equal to 3c plus 3c, तो c square equal to 6c, अब देखो कई बच्चे कैसे करेंगे, यहां पर फिर गलती करेंगे, यहां पर फिर बच्चे गलती करेंगे, यहां पर क्या करेंगे, इससे इसको काट देगे, नहीं काटना है यहां पर यह लिखेंगे c2-6c0 तो c common ले लिया तो यहां से क्या जागा c-6 अब दो value देखो या तो c-6 तो c की दो value आ गई अब common value क्या है प्लस का 6 मतलब इस equation का answer क्या होगा c equal to 6 ऐसे करना है आई बस समझ में यहां आई पर अगर आधे में छोड़ दोगे तो आधे ही नंबर आएंगे आपको कभी अपनी पता ही निचे लेगी कि मेरे से गल्ती कहां हो गई आई बस समझ में क्योंकि बोड है यह इसमें आपको कोपी दिखती नहीं है आपके मार्स दिखते हैं कोपी भी दिख जाएगी लेकिन उसके लिए बहुत इस्टगल करना पड़ेगा आपको फोम बढ़ना पड़ेगा उनलाइन फोम आएगा फिर उसके मैसेज आएगा टाकि जिनजटी कातब हो जाए कि मेरे मार्स कटेगा आइबास और यह कोशन नमर 2 था बहुत प्यारा कोशन है बहुत कंसेप्ट्युल कोशन है नोड़न कोशन नमर 3 करते हैं अब दिखो और 3 यह भी बहुत जब्रस श्यूंदास है अच्छे से समझेंगे एक इकी इस्ट तरह हम यह देखेंगे क्या यह स्टेंडर्ड फोर्म में स्टेंडर्ड फोर्म क्या है एक्स प्लस बीवाई प्लस सी इकॉल टू जी और इसको भी देखेंगे यहां से क्या है एक्स प्लस बीवाई प्लस सी इकॉल टू जी यह दोनों इस फोर्म में नहीं तो सबसे पहले इस इसको इस फॉर्म में बनाएंगे कैसे बनाएंगे ध्यान से देखो इस 5 को उठाके यहां ले आएंगे तो क्या हो जाएगा के माइनस 1 इंटु X प्लस वह प्लस कहा रहा हूं माइनस का Y और 5 है तो इधर आगे क्या होगा माइनस का 5 इकल बन गया इस फॉर्म में मतलब यह दोनों एक जैसे हो गए ठीक है इसी तरीक से इसको भी बनाएंगे क्या होगा यह के प्लस 1 इंटु X प्लस 1 माइनस K इंटु Y और देखो यहाँ पर गलती कर देते हैं बच्चे इसको कैसे करना है इसको पहले ब्रेकेट में ले लो और माइनस का साहिं लगा के ब्रेकेट में 3 के प्लस 1 इकल टु यह लिखना बना आंसर आपका गलत आजाएगा जरूर आएगा ठीक है 100 परसेंट गलत आंसर आएगा आप उल्जी हुए रहो है क्या इस फोम में बन गया यह बिल्कुल बन गया दोनों इसी फोम में बन गये अब क्या करेंगे इसकी कंपेरिजन किससे A1 X प्लस B1 Y प्लस C1 इकल टू 0 और यहां से क्या होगा A2 X प्लस B2 Y प्लस C2 इकल टू 0 से किले रहे कितना है A1 A1 इकल टू ध्यान से देखो k-1 b1 कितना है b1 कितना है जिसके आगे कुछ ना हो तो 1 तो b1 equal to minus 1 और c1 equal to कितना है minus का 5 उसी तरिक से a2 equal to कितना है k plus 1 b2 equal to कितना है 1 minus k और c2 equal to कितना है minus का bracket लगा के 3k plus 1 किलियर है यहां तक अच्छे से समझ में आया मेरे ख्याल से समझ में आगया होगा कोई समस्या नहीं है अब as usual हमेशा कितरे जो अपना फंडा है उस पे चलते हैं ठीक है यार ये गलत मिट गया ज़्यादा एक नटू क्या हो e2 e2 कितना है यहां से देखो e2 equal to k plus 1 ठीक है ये मिटा दिया मैंने इंफाइनाइट इंफाइनाइटली मैनी सोल्यूशन इंफाइनाइटली मैनी सोल्यूशन ठीक है क्या कंडिशन है देखो जहां से हमें पता है a1 upon e2 equal to b1 upon b2 equal to c1 upon c2 कितना है a1 a1 कितना है k-1 तो यहां पे रख दो value k-1 upon a2 कितना है k-1 is equal to b1 कितना है minus का 1 upon b2 कितना है 1 minus k equal to c1 कितना है minus का 5 और c2 कितना है minus bracket में लिखे 3k plus 1 के लिए रहे यहां तक समझ में आ गया अब नीचे का मिटा देता हूँ यह मेरा काम हो गया ठीक है ध्यान से देखना अब क्या करेंगे किसी भी 2 को लिलो या तो इन दोनों को लिलो या इन दोनों को लिलो किसी को भी लिलो किसे भी answer आ जागा ठीक है तो यहां पर देखो क्या आ रहा है तो k-1 cross multiple है यह इधर यह इधर upon k-1 is equal to minus 1 upon 1 minus k मैंने इन दोनों को लिया तो यह इधर यह इधर तो क्या जाएगा k-1 और इधर से कितना जाएगा 1 minus k equal to minus 1 और k plus 1 clear है यहां तक मेरी ख्याल से समझ में आ गया होगा अब देखो कैसे करेंगे इस minus को अंदर भीज़ दो इस minus को अंदर भीज़ दो क्या जाएगा k-1 1 minus k equal to अब यह अंदर जाएगा तो क्या जाएगा देखो ज्यान से यह आजाएगा minus का k और minus का 1 clear है यहां तक कोई समझ्या नहीं है आ गया समझ में अब क्या करेंगे इसकी multiply कर दो तो देखो k की multiply करी तो यहां से कितना है गा देखो ज्यान से minus का k तो k की one से करी k तो k और minus का k square minus का k square minus का one और plus का k minus का one और plus का k equal to कितना है minus का k minus का one देखो ज्यान से इस one से यह one कट गया कट गया ना तो क्या रहा er देखो द्यान से के और के मिलकर कितने होंगई तू के द्धार कि कितने हो गए फिकिरिया गया माइनस चींवता यहां तक कोई समस्य यहां तक नहीं होनी चाहिए पूरी में से क्या को मना रहा है k को मना रहा है तो k को मन लेके मैंने क्या बना दिये k3-k equal to 0 अब यहां से दो value आएगी या तो k equal to k equal to 0 होगा या 3-k equal to 0 होगा तो यहां से k कितना जाएगा k equal to 3 अब k की दो value आगई sir k equal to 0 और k equal to 3 sir किसको रखे है ठीक है ध्यान से देखना किसको रखे है अगर हम यहां पे इसमें देखो satisfied करवाते हैं अगर मैं 0 रख रहा हूँ ध्यान से देखना बेटा बहुत conceptual question है अगर मैं 0 रख रहा हूँ तो यहां देखो putting putting यहां पर कितना आजएगा minus ka 1 और upon में 1 और इधर कितना आएगा minus ka 5 और इधर से कितना आजएगा minus ka 1 तो इससे तो answer नहीं आ रहा है यह यह बराबर है यह दुने तो बराबर यह बराबर निए अब अगला कर करके देखते है k equal to 3 रख के देखते है तो k equal to 3 रखने पर देखो k equal to 3 रखने पर तो यहाँ पर 3 रखने पर तो कितना आएगा 3 minus 1 upon 3 plus 1 is equal to minus 1 upon 1 minus k की जगे कितना रखने है 3 is equal to minus का 5 और minus का bracket लगा के 3 कितना रखा k को 3 plus 1 तो देखो इस minus से यह minus कर दिया तो यहाँ से कितना आएगा 3 minus 1 मतलब 2 upon 4 is equal to minus का 1 upon minus का 2 is equal to 5 upon 10 तो देखो इस minus से यह minus कर दिया तो यह कितना जाएगा 2 बन जा 2 तू जा और यहाँ से कितना आएगा 5 बन जा 5 तू जा सारे बराबर आगए, तो इसका आंसर क्या होगा, k equal to 3, इसका ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर होगा, तो पूरा concept यही है, आप क्या करोगे, इतना करके छोड़ दोगे, और सोचोगे कि मेरा आंसर सही है, जो की बिल्कुल सरासर गलत है, पूरी वीडियो अच्छे से समझना पूरा question आप करते ही नहीं हो, इसलिए आपका अंसर नहीं आता है, अच्छे से देखना, एक एक बात जो मैंने बताई, उसको no down करना, तभी पूरा answer आएगा, अच्छे से देखना, बहुत ही प्यारा question है, वीडियो अच्छी लगे, तो like and subscribe, please जरूर कर देना, और bell icon दबा देना, कि जैसे मैं कोई नई वीडियो डालो, उसका notification आपको तुरंत मिल जाए, मिलते हैं अगले वीडियो में, बहुत प्यारे question के साथ, तब तक के लिए, बाई बाई दोश्तों, देखो ये question, 2013 में 4 नमर आया था, 10 साल पुराना question है, लेकिन बहुत ही conceptual question है, इसलिए कर बाई रहा हूँ, क्यों इसमें दो value निकालनी है, M और end, अभी तक हमने एक value निकालने वाले question किये थे, ये दो value निकालने वाले है, इसको कैसे करेंगे, ध्यान से देखना, अच्छा question है, कैसे करेंगे, सबसे पहले as usual हमेशा की तरह है, क्या ये standard form में है, ax plus by plus c equal to 0, नहीं और इसको भी उठाके यहां ले आएंगे, तो क्या होगा, ध्यान से देखना, 2m minus 1 into x plus 3y minus 5 equal to 0, और यहां से क्या हैगा, 3x plus n minus 1 into y, और minus का 2 equal to 0, अब क्या करेंगे, हमेशा की तरह है, अपनी standard equation जो है, उससे comparison, क्या ही standard equation, देखो ध्यान से, ये होती है, हमारी a1x plus b1y plus c1 equal to 0 से, और इसकी a2x plus b2y plus c2 equal to 0 से comparison, ठीक है, कितना आया, a1, a1 कितना आया, देखो ध्यान से, a1 equal to 2m minus 1, b1 कितना आया, देखो ध्यान से, 3, और c1 कितना आया, minus का 5, उसी तरिक से, a2 कितना आया, equal to 3, b2 कितना आया, n minus 1, और c2 कितना आया, minus का 2, किलियर है यहाँ तक, मेरी ख्याल से समझ में आ गया होगा, कोई समझ्या, नहीं होनी चाहिए, अब as usual, अपनी जो condition है, वो लगाएंगे, ठीक है, condition क्या है, infinite money solution की, द्यान से देखना, बहुत ही conceptual question है यह, अच्छे से note down करेंगे, एक एक point समझेंगे, क्या है, infinite money solution की condition, कि a1 upon a2 equal to b1 upon b2 equal to c1 upon c2, value put करो, a1 कितना है, 2m minus 1 upon a2 कितना है, 3, is equal to b1 कितना है, 3 upon b2 कितना है, n minus 1, is equal to c1 कितना है, minus का 5 upon minus का 2, तो यह minus से, यह minus कड़ी गया, अब देखो, हमें m और n निकालने हैं, तो क्या करेंगे, ध्यान से देखना, बहुत ही बहतरीन question है, मैं confuse होके, बढ़ना गलबड़ कर दोगे, m निकालने के लिए, मैं इन दोनों को बराबर रख रहा हूं, ठीक है, क्यों रिख रहा हूं, क्योंकि इसमें m है और इसमें नहीं है, और n निकालने के लिए, इन दोनों को equal रखूँगा, ठीक है, क्योंकि इसमें m है, इसमें नहीं है, तो as usual कैसे करेंगे, सबसे पहले, इन दोनों को बराबर रख लेते हैं, तो 2m-1 upon 3 is equal to 5 upon 2, किलियर है यहां तक, cross multiply, तो यह इधर, यह इधर, तो कितना आ जाएगा, 2 into 2m-1 is equal to 5 into 3, कितना जाएगा, यह 2 to 4m-4 is equal to 15, अब यह 4 उधर जाएगा, तो कितना जाएगा, 4m is equal to 15 plus 4, तो यहां से m equal to कितना जाएगा, 19 upon 4, यह मेरा m आ गया, आई बार समझ में, m की value यह है, n की value निकालने के लिए क्या करेंगे, m कितना आया, देखो यहां से, 2, बेटा यहां पर गलती हो गई, यहां पर 2 आएगा, minus का 2, कितना आएगा यह, और यह plus का 2, तो यह कितना हो जाएगा, 70, देखो, calculation mistake हो गई, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, अब यहां पर देखो, इसको करेंगे, इन दोनों को equal 3 into 2 is equal to 5 into n minus 1, तो यहां से कितना आजाएगा, 6 is equal to 5n minus 5, यह इधार आके कितना हो जाएगा, 6 plus 5 equal to 5n, यहां से कितना आजाएगा, 11 equal to 5n, तो n equal to कितना आजाएगा, n equal to 11 upon 5, तो इस तरीक से m और n की value निकार लेंगे, बहुत ही प्यारा, बहुत ही conceptual question है, जाम में आया बहुत साल पहले आया था, लेकिन इसलिए करवा दिया, क्योंकि अगर यह concept repeat हो जाए, तो अगर आपने यह question नहीं किया होगा, तो आप पकई जाम में छोड़ किया जाओगे, 100% guarantee है, आप दिमागी नहीं लगाओगे कि करेंगी कैसे, और वही question एक बार हमने कर लिया, और वैसा डीजेट बजल के दूसरा गया में आ गया, तो हम तुरंट समझ जाता है कि इस तरह का question मैंने कर रखा है, इसको ऐसे ऐसे करेंगे और हम कर भी लेते हैं, तो इस तरीक से इसको note down करना अच्छे से, बहुत ही जबर दरस question है, और वीडियो अच्छी लगे, तो लाइक जैसे मैं कोई ने वीडियो डालू, उसका notification आपको तुरंत मिल जाए, मैं अब तक इस पर साथ lecture ले चुका हूँ, बहुत डिटेल में बताया है, सारी वीडियो आप जाके देख लेना, प्लेलिस्ट कोलना, सारी वीडियो आपको line से मिल जाएगी, मिलते हैं अगली वीडि में, infinite money solution, unique solution और no solution की बारे में पढ़ चुके हैं, उनका graph कैसे बनता है, वो भी हम अच्छे से discuss कर चुके हैं, उस पे जितने related question थे, previous days मैंने सब आपको करवा दिये, तीन गंटे की वीडियो है, वो जो लोग चैनल पर पहली बारा हैं, उसको भी जाके देख लो, लगबग मैंने 6 या 7 lecture बना चुका हूँ, आज से हम substitution method पढ़ेंगे, और बहुत simple method है, यह बहुत आसान है, करने से पहले इसको देख लेंगे करते कैसे हैं, substitution का मतलब क्या होता है, ठीक है, तो चलिए वीडियो को start करते हैं, जैसे question ले लेता हूँ, मैं आपकी book का ही, यह आपकी book है ncrt, इसी का question ले लेता हूँ, पहला question, 3.2 का, पहला question क्या है, यह वाला, कि x plus y equal to 14, और x minus y equal to 4, ठीक है, अब इसको हमें substitution method solve करना है, सबसे पहले हम यह समझते हैं, substitution का मतलब क्या होता है, जैसे आजकल IPL चल रहे हैं, और आप लोग भी IPL देखी रहोगे, उसमें आता है, substitute कर दिया, या impact player आ गया, तो इसका मतलब क्या होता है, उस player को हटा के, उसकी जगह दूसरा player आ जाता है, same उसी तरीक से substitute है, मतलब एक को हटा के, उसकी जगह दूसरा आ जाता है, ठीक है, करेंगे कैसे, यहाँ पे player कितने हैं, यहाँ दूभी player है, कौन x और y, तो इसको न इस side, मतलब left hand side में minus वाली चीज हो, उसको हम substitute करें, क्यों वो ज़्यादा आसान रहता है, यहाँ से इसको करेंगे, तो यह minus में चला जाएगा, फिर solve करने में, थोड़ी सी calculation में हमें दिक्कत होती है, तो वो नहीं करेंगे, हम यह लेखेंगे, मैंने क्या किया second equation को, इस equation क मैंने यह लिख दिया, x minus y equal to 4, और x को मैंने यह लिख दिया, कि 4 plus y, मतलब इस y को उठा के मैं यहाँ ले गया, तो यह बन गई मेरी equation, इसको नाम दे दो equation 3, अब क्या करेंगे, equation 3 में जो x है, equation 1 में जो x है, और जो equation 3 में x है, तो इस x को मैं equation 1 में रख दूँगा, उसे फ y को solve कर देंगे, और बापस से इस equation में y को रख देंगे, तो x है जाएगा, तो देखो मैं क्या कर लिख रहा हूँ, यह लिख लो, from equation 3, putting the value of x, putting the value of x, putting the value of x in equation 1, मतलब equation 3 से x c value equation 1 में रख रहा हूँ मैं, तो x की जगे कितना लिखा हूँ है, देहान से देखो, चलो पहले equation लिख लिख लिता हूँ, x plus y equal to 14, x की जगे कितना लिखा हूँ है, 4 plus y, देहान से देखना, इसमें बहुत बच्चे frequently गलती करते हैं, बहुत जागा, x की जगे मैं क्या लिख रहा हूँ, अलग pen से लिख इस x की जगे, मैं लिख रहा हूँ, 4 plus y, ये समझ मैं है, और ये वाला y मेरा पहले से ही था, मतलब ये वाला y already है, तो ये कितना हो जाएगा, 14, अब ध्यान से देखो कैसे करेंगे, ये कितना हो जाएगा, 4 plus 2y equal to 14, अब क्या करेंगे, इस 4 को उधर ले जाएंगे, variable एक त 4, तो यहां से कितना है, 2y equal to 10, तो y equal to 10 upon 2, अब मतलब y equal to 5, मतलब y की value आगए, कितने हैं, 5, अब y की value, equation third में रख देंगे, उससे क्या होगा, x आ जाएगा, तो मैं क्या लिक रहा हूँ, putting value of y, value of y, from equation 4, इसको नाम दे दो 4, from equation 4, to equation 1, equation 3, तो equation 3 क्या है मेरी, x plus x is equal to 4 plus y, तो यहां से कितना जाएगा, x equal to 4 plus y की जाएगा, 5, तो कितना जाएगा यह, x equal to 9, इस तरीक से हम x और y को solve करते हैं, मेरी ख्याल से समझ में आ गया होगा, बहुत simple कोशन है, अब चेक करना है, कि क्या यह मेरी value सही है, कि गलत है, तो इन दोनों value को यहां रख के देखो, x जाएगा कितना है, 9, और y की जाएगा, 5, तो 9 plus 5, 14, 14 होता है, बिल्कुल हो गया, उसी तरीक से x की जाए, 9, और y की जाए, 5, तो 9 minus 5, equal to 4, तो 4 होता है, बिल्कुल हो गया, मतलब दोनों equation मेरी सही है, और मेरे answer भी सही है, तो इस तरीक से इसे हमें करना होता है, बहुत simple question होता है, लेकिन क्या होता है, कि हमारी calculation mistake हो जाती है, या इजाम में हम समझे नहीं पाते, एक आए, क्या है, हमें पूरे साल तक ये चीज़े याद रखनी है, अभी चल रहा है माई, अगले साल मार्च में पेपर होगे, तो दस महीने पढ़े हुए अभी आपके पास, इस तरीक से पढ़ा ही करो कि ये आपको याद रहे, इस तरीक से नहीं कि अभी करा और अगले महीने भूल गए, होता क्या है, कि हम जब नया चेप्टर करते हैं, तो पुरारा चेप्टर इसकी फोता चला जाता है, मतलब हम नहीं करें, तो इसको nowdown करो, question number 2 करते हैं, not down करो इसको, अब देखो, question number 2, कैसे करेंगे, सबसे पहले as usual, इसको नाम देदक वान और इसको नाम देदक वान, और सबसे पहले क्या करेंगे, जो ये fraction है, इस fraction को solve कर लेते हैं, ये लिखा हूँ है, ना S upon 3 प्लस T upon 2 इकल टू 6 क्या करना है क्योंकि इसको मैं इसलिए सोल करवा रहा हूं ताकि आपको असान लगी बढ़ना फ्रेक्शन सोल करने में भी बहुत गलती होती है इसकी मल्टिप्लाइए इधर करो और इसकी मल्टिप्लाइए इधर करो और नीचे क्या हैगा इन दोनों की मल्टिप्लाइए तो मैं क्या लिख रहा हूं 2 इन्टू S प्लस 3 इन्टू T upon 2 इन्टू 3 इन्टू 2 इकल टू 6 ऐसे करना है ठीक है समझ मैं तो 2 इन्टू S मतलब 2S प्लस 3T upon में 6 इकल टू कितना जाएगा 6 इस 6 को अब इधर भेज दो तो क्या जाएगा 2S प्लस 3T इकल टू 6 इन्टू 6 मतलब कितना जाएगा 2S प्लस 3T इकल टू 36 ठीक है इसको नाम दे दो इकवेशन ठीट यह हो गई एकवेशन ठीक है अब हमें एकवेशन 1 और ठीक का महां मतलब यह जो सेकन्ड एक्वेशन है एक्वेशली वह इस फूम में है इसको इसको सिक से डिवाइड कर दो तो बापस से यही फूम आ जाएगा मैंने इसको क्यों चेंज किया ताकि fraction में ह ज़्याद आसान होता है तो मैं क्या निक रहा हूं यहां से देखो ध्यांसे देखना इस फ्रों है फ्रों होग के वेशन वन तो पुटिंग फूटिंग वेल्यू आफ वेल्यू आफ वेल्यू आफ S in equation कौन सी? third तो पहले इसको solve कर लेते हैं तो क्या हो जागा यह S minus T equal to 3 अब इस पूरे को उठाके इधर ले जा रहा हूँ तो क्या हो जागा यह S is equal to 3 plus 3 plus T ठीक है? अब इस value को इस S को मैं यहां पे रख रहा हूँ ठीक है? plus 3T equal to 36 S की जेगे क्या लिख रहा है? 3 plus T तो 2 S ही रहा ध्यान से देखो तो 3 plus T plus 3T equal to 36 अब क्या होगा? इसकी multiply 3 to 6 plus इसकी multiply 2T plus 3T equal to 36 अब यह 6 का जाएगा? इधर minus में तो क्या जाएगा? इन दोनको add कर दो तो 5T equal to 36 minus 6 मतलब 5T equal to 30 तो T equal to 30 upon 5 तो T equal to 6 आया समझ में? अब इस T को बापस से इस equation में रख दो equation 4 में ठीक है? यहाँ पे देखो द्याहन से putting यहाँ पे लिख लेना चाहे putting value of T value of T in equation 4 तो देखो 4 वाली equation क्या है? S equal to 3 plus T तो S is equal to देखो T T कितना आया है? महरा 9 तो यहाँ पे put कर दो तो 3 plus 6 3 plus 6 आया है 6 तो S equal to कितना जागा? 9 आई बापस समझ में? अब दोनों को इस equation में रख के देखो क्या value satisfied हो? यह बिल्कुल हो रही है देखो S की जगे 9 और 9 और T की जगे 6 तो 9 minus 6 3 क्या 3 3 के इक हो लो? तो यह बिल्कुल होता है उसी तरीक से यहाँ पे रख के देख लो क्या आएगा यह? 9 9 upon 3 9 upon 3 मतलब 3 और T कितना आया है? 6 अब देखो यह कोशन बहुत ही प्यारा और बहुत जवर्दस कोशन है ठीक है? ध्यान से देखना ultimate कोशन है बरना यहाँ मैं उलज़के दे जाओगे substitution से करना कैसे है? यह हो गई equation 1 और यह हो गई equation 2 ठीक है? equation 1 को मैं यह लिसकता हूँ ध्यान से देखना ध्यान से समझना ठीक है? 3x minus y equal to 3 इसको मैं इधर ले जा रहा हूँ तो क्या जा गई है? 3x equal to 3 plus y के लिए रहे हैं यहाँ तक? यह होगई equation 3 अब equation इसको देखो क्या बोलता है? second को equation second को मैं यह लिसकता हूँ ध्यान से देखना बहुत अच्छा कुस्षान है ध्यान से समझना इसको क्या है यह? 9x minus 3y equal to 9 लेकिन मेरे पास तो 3x है तो इसको 3x बनाने के लिए क्या कर सपना हूँ? इस पूरे में से कुछ को मना रहा है? बिल्कुल आ रहा है 3 तो यह क्या हो जाएगा? 3x minus 3y equal to 9 किलिए रहे हैं तक? अब मैं यहाँ पर क्या लिख रहा हूँ? 3x इसको नाम दे दो 4 तो putting ध्यान से देखना putting value of 3x from from equation third to equation 4 मतलब equation 3 से 3x ये value equation 4 में रख रहा हूँ तो क्या आएगा ये? ये बनी तो मैं क्या लिख रहा हूँ? putting value of 3x from equation 3 to equation 4 तो यहाँ पर देखो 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 अब मैं क्या लिख रहा हूँ? 3x से ही रहा और 3x अब 3x से जगे मुझे क्या लिखना है? देखो देहान से यहाँ से 3x से जगे क्या लिखना है? 3 plus y 3 plus y minus y equal to कितना है? 9 तो यहाँ से देखो इस y से ये y कर देखा तो यह क्या आगया? 3 plus 3 9 equal to 9 हो गया समझ में ये? मतलब यहाँ से तो सर कोई value ने निकली ने निकली ना? तो देखो देहान से थोड़ा सा आप दिमाग लगाते तो यह equation आपको clear हो जाती कैसे clear हो जाती? यहाँ देखो यह है 3x minus y equal to 3 है ना? सबसे पहले इसको क्या करेंगे? ax plus by plus c equal to 0 से comparison करेंगे यह काएगा इधर तो क्या हो जागा यह? 3x minus y minus 3 equal to 0 अब क्या हो जागा? a1x plus b1y plus c1 equal to 0 आगी बस समझ में a1 कितना आया है यहाँ से? a1 equal to 3 और b1 equal to minus 1 और c1 equal to minus 3 आगया यहाँ तक समझ में? ध्यान से देखना? अब similarly यह equation को लिखो यहाँ पर केतना है यह? देखो ध्यान से 9x minus 3y equal to 9 इस 9 को इधर लाओ तो क्या हो जागा यह? 9x minus 3y minus 9 equal to 0 तो यहाँ से कितना जागा? इसकी comparison करो e2x plus b2y plus c2 equal to 0 से e2 कितना आया? e2 equal to 9 b2 कितना आया? b2 equal to minus 3 और c2 equal to कितना आया? minus 9 किलिए रहे? यहाँ तक अब देखना ध्यान से आपको यह question में अच्छली सुरू में ही देखना नहीं चाहिए यह था लेकिन क्या है? कि एका एक दिमाग काम नहीं करता है अब a1 upon a2 नीकलो a1 upon a2 कितना है यह? देखो ध्यान से 9 upon 3 मतलब कितना है थ्री उसी तरीक से b1 upon b2 नीकलो कितना हैगा? minus 3 upon minus 1 तो minus से minus कर दिए कितना है थ्री मैंनस का 9 upon minus का 3 तो minus से minus कर दिए 3-1 9 अब लेकिन फिर बीकिलेगा यहां से कितना आया 0-0 इकोल टू 3 तो यहां से कितना जगा 3x इकोल टू 3 तो X इकोल टू 1 तो बॉसीवल कोई स्विशन क्या है य इकोल टू 0 इकोल 2 यह भी इसका एक स्विशन हो सकता है आया समझ में बहुत ही प्यारा बहुत conceptual question था नोट डाउन कर लेना अग बहुत अच्छे question में से एक question है यह अच्छे से समझना जितनी बात बताई उसको लिख लेना ना समझ में दुबार से देखना ऐसा हो नहीं सकता कि समझ में ना है आई बाद समझ में अगला question देखते हैं question number four देखेंगे fraction में आ गया बहुत बच्छे इसको देखके घबरा जाएंगे गलसलत कर देखेंगे जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे करना कभी आपसे गलती नहीं होगी यह है मेरी equation कौन से 1 और यह है मेरी equation 2 ठीक है 1 और 2 सबसे पहले यह लिख देना है सबसे पहले क्या करेंगे द्यान से देखो equation 1 को क्या मैं बापस से ऐसे लिख सकता हूँ द्यान से देखना पॉइंट 2x पलस .3y इकल टू 1.3 अब ध्यान से देखो इसमें एक pattern है यहाँ पे भी पॉइंट के बाद एक digit है यहाँ पे भी पॉइंट के पाद एक digit है यहाँ पे भी पॉइंट के बाद एक digit है जब भी ऐसे दिया हो तो करेंगे कैसे कुछ नहीं करना है यह point हटा दो नुमिनेटर सेम हो तो नुमिनेटर सीधे सीधे प्लस हो जाता है तो इस पूरे को मैं यह लिए सकता हूँ 2x प्लस 3y अपोन में 10 is equal to 13 अपोन में 10 आया समझ में अब इस 10 से यह 10 कर दिया तो क्या आया 2x प्लस 3y equal to 13 यह हो गई मेरी equation तीसरी ठीक है आया यहां तक समझ में आ गया मेरे ख्याल से कोई समझ से नहीं होनी चाहिए उसी तरिक से इस equation को क्या लिख सकता हूँ ध्यान से देखो 0.4x प्लस 0.5y equal to 2.3 क्या करेंगे वही पॉइंट रटा है तो पॉइंट 10 आ गया यहां पे भी पॉइंट रटा है तो 10 आ गया और यहां पे भी पॉइंट रटा है तो 10 आ गया के लिए रहे सेम होई रूल यहां पे कि अगर डी नुमिनेटर सेम हो तो नुमिनेटर सीधे सीधे पलस हो जाते है तो क्या आया यहा to 23 अपोन में 10 तो 10 से 10 कड़िया क्या जाएगा यहां से 4x plus 5y equal to 23 यह हो गई मेरी equation 4 अब मुझे पहली और दूसरी equation का काम नहीं है मैंने उसको reduce के लिया इस form में मतलब यही अब मेरी equation है अब इसी को solve करना है तो दिखान से देखो क्या लिख रहा हूं में फिर से तो 2x plus 3y equal to 13 और दूसरी क्या है 4x plus 5y equal to 23 यह हो गई 3rd और यह हो गई 4 कि लिए यहां तक मेरी ख्याल से समझ में आजया होगा कोई समस्या नहीं होनी चाहिए इसको मैं मिटा देता हूं क्योंकि यह लिख लिया होगा थोड़ा स्पेस चाहिए और बोर्ड पर अब इतना स्पेस है नहीं यह मिटा दिया मैंने ठीक है ध्यान से देखना आप क्या कर रहा हूं मैं समझना अच्छे से इक्वेशन को इस से इस इक्वेशन को मैं यह लिख सकता हूं ध्यान से देखो तो 2x प्लस 3y इक्वल टू 13 इस प्लस के 3y को मैं इधर ले जा रहा हूं तो क्या हो गया यह 2x इक्वल टू 13 माइनस 3y के लिए रहा है यहां तरक मेरे ख्याल से समझ में आगया होगा यह होगे इक्वेशन 5 अब मैं क्या कर रहा हूं पुटिंग पुटिंग वैल्यू ओफ 2x वैल्यू ओफ 2x फ्रॉम फ्रॉम इक्वेशन 5 टू इक्वेशन 4 इक्वेशन इसमें मत रख देना फिर वही लोट किया जाएगा फिर फाइदा क्या हुआ करने को आई बार समझ में 4 में 4 वाली इक्वेशन क्या लिख हूई है मेरी 4x प्लस 5y इकोल टू 23 यही है ना क्या इसको मैं यह लिज़ता हूं 2 इंटू 2x प्लस 5y इकोल टू 23 ऐसे लिख लिए तो अब यहां पर वेल्यू पूट कर दो 2x क्या लिखना है 13-3y और प्लस में 5y इकोल टू कितना जागा 23 किलियर है यहां तक मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए ठीक है अब इसको मल्टिप्लाई कर दो तो देखो कितना जाएगा इसकी मल्टिप्ल अब वाई वाले एक तरफ और नमबर वाले एक तरफ मतलब मैं इस 26 को उठाके यहां ले जा रहा हूं ठीक है तो देखो ध्यान से क्या आएगा ठीक है ध्यान से देखना माइनस के 6 भाई में से पलस का 5 भाई गया तो क्या बचेगा माइनस का चलो मैं पूरा लिख देता हूं अगले एक लाइन इस टैप और लिख लेता है कोई समझ से नहीं होनी चाहिए 23 माइनस 26 आया समझ में अब इसको क्या लिख रहा हूं देखो ध्यान से बोट के इरेज कर देता हूं यह उपर वाला लिख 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 लिया होगा आपने आप अध्यान से समझना ठीक है क्या जाएगा यहां से-क वाई इकॉल टू माइनस का 3 माइनस से माइनस कर लिगा है तो वाई एकॉल टू 3 कि y मेरा क्या है 3 y 3 है आप देखो ध्यान से अब y को बापस से महां रखो देखता हूं तो putting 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 value of y value of y in equation कौन से equation 5 में ठीक है तो क्या लिखा हुआ है 2x equal to 13 minus 3 into y कितना हैगा 3 तो कितना जागा यह 2x equal to 13 minus 9 मतलब 2x equal to 4 तो x equal to 4 upon 2 तो x equal to कितना आगया मेरा 2 x और y दोनों आगया अच्छे से समझ में आगया अब चेक कर लेते हैं अपनी original equation में यहां पर रखके देखो क्या जो मैंने answer निकाले वो सही है की नहीं तो देख लो चाहिए यहां से 2 into x कितना है 2 plus 3 into y कितना है 3 equal to कितना है 13 तो यहां से देखो 2 2 तो 4 plus 3 3 तो 9 equal to 13 तो 13 equal to 13 कि होता है बिल्कुल सही है मतलब मेरा answer सही है जब एक सही है तो दूसरा भी सही होगा चाहो तो चेक कर सकते हो आई बास में तो इस तरीके से एक्षाम में हमें तुरंट चेक भी कर लेना है कि जो हमने किया कि सही है कि नहीं है वैसे करने की ज़रूत नहीं है अगर सही से से सोल करना आपको बता दिया जो मैंतर मैंने बताया है उसको दिमाग में रखना उससे आंसत बहुत तीजी लिए आते हैं अगला कुस्टन देखते हैं इसको नोड़ डाउन कर लो कुस्टन नमबर 5 देखते हैं ठीक है रूट वाला आ गया रूट वाला तो वो खेर बच्पन से परिसानी कर रहा है से रूट आ जाए तो कैसे सोल करते हैं हमेंसा कुछ ना कुछ दिक्कत होती है जिस तरीक से मैं बता रहा हूं बिलकुल स्टेप बई ये स्टेप करना मैंने आपको जो रूल बताया था वो फोलो करना क्या बताया था कि जो भी माइनस में उसों उठाके लिए जाएंगे मतलब लेफ्ट हैंड साइड में तो इस एक्वेशन को मैं फर्दर यह लिख सकता हूं पहले पूरा लिख देता हूं फिर ठीक है इकल टू जीरो अब मैं क्या कर रहा हूं घ्यांस देखना इस माइनस के इसको इधर ले जा रहा हूं ठीक है तो क्या हो जाएगा यहां से रूट 3X इकल टू 0 पलस अंडरूट 8Y और 0 पलस एनिफिंग सेम नंबर तो मतलब क्या जाएगा रूट 3X इकल टू अंडरूट 8Y यहां से मैं यह लिख सकता हूं X is equal to अंडरूट 8 अपोन अंडरूट 3 ठीक है इंटू Y किलियर है यहां तक यह हो गई मेरी equation ठीक है किलियर है यहां तक मेरी ख्याल से तो यहां तक कोई समस्या नहीं है अब इसको सोल करते हैं कैसे दिखान से देखना पुटिंग पुटिंग वैल्यू ओफ एक्स एक्स फ्रोंग इक्यूएशन कौन सी ठीक है टू एक्वेशन वन ठीक है एक्वेशन वन कौन सी है अंडरूट 2 एक्स प्लस अंडरूट 3Y इक्वाल टू जीरो ठीक है एक्स की जगे क्या लिखना है ये द्यान से देखना क्या लिख रह То एसे ही रहा इंटू एक्स की जगे ये पूरा लिखेंगे ठीक है तो लेक्त प्लस अंडरूट 3Y इक्वाल टू जीरो कैसे करेंगे देखो इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 लगा दो तो उपर वाले की multiply उपर वाले से नीचे वाले की नीचे वाले से तो root में 8 है और root में 8 है तो यह क्या जाएगा under root के अंदर 2 into 8 और नीचे क्या जाएगा under root के अंदर 1 into 3 और यह कितना है Y plus under root 3Y equal to 0 उपर कितना हो जाएगा अंडरूट 16 अपोन अंडरूट 3y प्लस अंडरूट 3y इकोल टू 0 समझ मैं एक एक इस्ट है बहुत असानी से और बहुत तसल्ली से मैंने आपको यह सोल कर आया है ताकि आपको किसी भी तरह की कोई परिशानी ना हो आया समझ में अब इसको क्या लिख सकते हैं इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 अब हमें पता है रूट 16 किसका होता है 16 किसका अंडरूट होता है 4 का तो यहां से कितना जाएगा अब क्या करेंगे सबसे पहले मैंने जैसे बताया था आपको इसकी मल्टिप्लाई इधर और इसकी मल्टिप्लाई इधर तो यह कितना आजाएगा सोल करके देखो जान से 4y into 1 plus under root 3y into under root 3 upon में पूरा क्या आएगा 1 into under root 3 equal to 0 4y into 1 मतलब 4y ठीक है और हमें पता है root में एक जैसे नंबर मल्टिप्लाई में हो तो यह पूरा-पूरा एक नंबर बन जाता है मतलब root 3 multiply root 3 मतलब 3y upon में कितना आजाएगा root 3 equal to 0 अब यह root 3 का जाएगा यहाँ पर तो क्या जाएगा 7y equal to 0 into root 3 मतलब क्या जाएगा 7y equal to 0 अब यह 7 का जाएगा divide में तो y equal to 0 upon 7 मतलब y कितना आएगा y equal to 0 आया समझे में y equal to 0 आएगा y equal to 0 को equation 1 में पुट कर दो ध्यान से देखो तो क्या आ रहा है मेरा ध्यान से देखो मैं क्या लिख रहा हूं putting putting y equal to 0 in equation कुन से 1 या 2 किसी में भी रख दो in equation 1 तो यहां पर क्या लिखा हुआ है root 2x plus root 3 into y की जगा कितना है 0 equal to 0 तो यह कितना जगा root 2x equal to 0 क्योंकि 0 multiply anything 0 तो यहां से कितना जगा x equal to 0 upon root 2 मतलब x equal to क्या गया 0 मतलब x और y दोनों क्या है 00 दोनों को equation में put करके लिखो तो 0 multiply anything 0 plus 0 multiply anything 0 तो 0 plus 0 मतलब 0 क्या 0 0 के बराबर होता है बिल्कुल होता है आया समझ में तो इस तरीक से इस question को हमें करना था अच्छे से note down कर लो last question करते है question number 6 इसको note down कर लो question number 6 देखेंगे fraction वाला यह same वैसा ही question है जैसे question number 2 मेंने आपको करवाया था ठीक है करना कैसा है वही rule follow करेंगे जो question number 2 में किया था कोई नए rule follow नहीं करेंगे इसको मैं ऐसे लिख रहा हूं फिर इसे देखो द्यान से 3x upon 2 minus 5y upon 3 equal to minus का 2 क्या करेंगे द्यान से देखना इसकी multiply इधर और इसकी multiply इधर ठीक है तो ऐसे करना एल से मतले न ऐसे करना यह ज्यादा असान तरीका है तो 3x into 3 minus 5y into 2 upon में क्या है 2 into 3 equal to कितना minus का 2 यहां से क्या अतना जाएगा 3 3 यह 9x minus 5 2 यह 10y upon में 6 equal to minus का 2 अब यह 6 कहा जाएगा यहां पर multiply में तो क्या जाएगा 9x minus 10y equal to minus 2 into 6 तो क्या बनगी equation 9x minus 10y equal to minus का 12 यह होगी equation 3 अब मैंने इस क्या किया है इस equation से इसका fraction हटा दिया आया समझ में यह होगी equation 3 अब उसी तरिक से इसको भी solve करेंगे कितना लिखा हुआ है x upon 3 plus y upon 2 equal to 13 upon 6 ठीक है समझ में आ गया हुआ simple सा कुछ नहीं है इसकी multiply इधर और इसकी multiply इधर तो क्या आ रहा है ध्यान से देखना 2 into x plus 3 into y upon में 3 into 2 equal to 13 upon 6 किलिए रहे कितना जागा है 2x plus 3y upon में 6 equal to 13 upon 6 6 से 6 कट दिया है तो क्या है 2x plus 3y equal to 13 यह होगी equation 4 ठीक है अब जो मेरी equation थी 1 or 2 उसका काम नहीं है उसको मैंने reduce करके इस form में बना लिया तो final यही मेरी equation है कौन सी ध्यान से लेकना अब मुझे उस equation का मतलब नहीं है इसको मिटा भी दो चाहे तो कोई फरक नहीं पड़ता अब मेरी equation क्या बन गई 9x minus 10y equal to कितना minus का 12 ठीक है और दूसरी क्या बनी 2x plus 3y equal to 30 अब इनी दोनों से मुझे काम करना है ठीक है और उसका कोई मतलब नहीं है चाहो तो इसको मिटा दो ठीक है यही दोनों मेरी final equation है और इसी को मैं solve करके answer ला दूंगा तो मेरा सही है इसको क्या बोलते है reducible form आपकी बुक में है नहीं लेकिन इसको reducible form को बोलते हैं इसको मतलब reduce करके असानमल language में ठीक है तो यही मेरा question बन गया अब equation third और equation fourth वन और टू से मतलब नहीं है ठीक है अब मैं बापस से इस equation को यह लिख सकता हूँ ध्यान से देखो 9x minus 10y equal to minus 12 तो इसको क्या लिख सकता हूँ 9x equal to minus 12 plus 10y तो यहां से कितना जागा x equal to minus 12 plus 10y अपोन में 9 थोड़ा complicated question है calculation है थोड़ी अब इस x को यहां रख दो मैं क्या लिख रहा हूँ putting putting value of x value of x in equation को इसमें 4 में x value equation 4 में रख रहा हूँ तो 2 ऐसे ही रहा x जागे क्या लिखना है देखो मैं अलग मारकर से लिख देता हूँ ताकि आपको confusion ना हो x ही जागे यह पूरा minus का 12 plus 10y अपोन में 9 और फिर यह x ही जागे plus 3y equal to 13 अब क्या हो जाएगा देखो multiply कर दो तो कितना जाएगा minus का 24 इस टू की multiply इससे प्लस 20y फिर इस टू की multiply इससे अपोन में minus का 9 plus 3y equal to 13 अब इसके नीचे कुछ नहीं है तो कितना जाएगा 1 से मोई काम अब फिर से करना ही पड़ेगा आपकी जनरेशन के साथ सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि आप लंबे-लंबे कोशन देखके घबरा आ जाते हो सोचतों कि जल्दी से सोटकट में सोल कर दो हर चीज का सोटकट नहीं होता ठीक है ध्यान रखना life सोटकट नहीं है उसमें step by step आपको आगे बढ़ना होता है तो इसलिए ध्यान से देखना अब क्या करेंगे वहीं जैसे हम करते आ रहे थे इसकी multiply इधर और इसकी multiply इधर तो क्या हो जागा जहान से देखना माइनस का 24 प्लस का 20y प्लस 3y इंटू 9 अपोन में पूरे के 9 is equal to 30 ठीक है तो क्या जागा यह माइनस का 24 प्लस का 20y प्लस का 9 27y और यह खांजागा इधर तो कितना जागा यह 13 इंटू 9 तो कितना हो जागा माइनस का 24 प्लस का 20 47y इकल तो यह माइनस का 24 इधर जागे क्या हो जागा प्लस का तो 47y equal to 117 plus 24 तो यह कितना हो जागा 47y equal to 141 add कर लेना 141 बनाएगा तो यहां से कितना हैगा y equal to 141 upon 47 पूरा पूरा यह 3 से कड़ जाएगा तो y equal to कितना आ गया 3 आया समझ में y equal to 3 आ गया तो किस में रख दो इसको इस equation में रख दो है न देखो देहां से मिटा देता हूँ ठीक है यह रहा तो putting equation 5 putting value of y value of y in equation 5 में तो क्या है यह x equal to minus 12 plus 10 into y कितना आया 3 upon 9 तो कितना आ जाएगा x is equal to minus 12 plus 30 upon 9 solve करोगे तो कितना जागा 18 upon 9 मतलब x is equal to कितना आया मेरा 2 आई बस समझ में x और y कितने आ गए 2 और 3 यहां पर रखके देख लो 2 2 जा 4 और 3 3 जा 9 13 होता है बिलकुल होता है आगया समझ में तो इस तरीक से यह लंबा कोशन था इसको करना था अच्छे से आपको समझ में आ गया हुआ बहुत detail में मैंने आपको solve किया है बेसक वीडियो थोड़ा लंबा है लेकिन इतनी detail मैंने आपको बताए कि future में कभी आपसे गलती होने के कोई चांस ही ना है तो अच्छे से not down करना एक एक पॉंट लिखना और वीडियो अच्छी लगे तो like and subscribe करना और bell icon दबाना कि जैसे मैं कोई नई वीडियो डालो उसका notification आपको तुरंत मिल जाए मिलते है अगली वीड साइज 3.2 कर रहे है NCRT की वीडियो खूब लंबी ना हो जाए इसलिए इसको टुकडो टुकडो में मैं करवा रहा हूं अभी तक 3.1 में मैंने जितने भी टेस्ट बुक के कोशन दे सारे करवा दिये वह लगबग 40 मिनिट की वीडियो है जा सारी एक और एकी वीडियो में solve 2X plus 3Y equal to 12 and 2X minus 4Y equal to minus 24 and hence find the value of M for which ये हमें M निकालना है M निकालने के लिए मुझे X और Y दोनों निकालने होंगे तभी तो यहाँ पे put करूँगा तभी तो हमारा M आएगा त्योंकि यहाँ पे 3 variable है और मुझे M चाहिए मतलब 2 variable की value मुझे निकालने पड़ेगी किसकी X औ 3Y equal to 11 और क्या दिया हुआ है 2X minus 4Y equal to minus 24 ठीक है यहां तक समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं है अब देखो क्या करेंगे इसको नाम दे दिया मैंने equation 1 और यह होगी मेरी equation 2 मैंने बताया था हमेशा कि जब भी कोई value यहाँ पे जैसे यह plus या minus में है तो उसको हम LHS में जो कुछ plus या minus में है उसको हम RHS मिल जाते हैं क्यूंकि उससे मुझे solve करना ज्यादा आसान होता है तो मैं इसे को further यह लिख सकता हूं 2X equal to minus 24 plus 4Y मतलब इस पूरे को उठा के मैं उधर ले गया यहां तक समझ में है यह होगी मेरी equation 3rd क्या होगी यह 3rd अब क् 2X की value equation 3rd से equation 1 में put कर रहा हूं तो मैं क्या लिख रहा हूं putting putting value of 2X value of 2X from equation 3rd to equation 1 मतलब equation 3rd से 2 की value equation 1 में लिख रहा हूं तो यहां पर क्या लिखा है यहां पर देखो 2X है और यहां पर भी 2X है तो इस 2X को इस वाले 2X को adjectives मैं यहां पर लिख रहा हूं यहां पर ठीक है तो क्या हो जाएगा ध्यान से देखो minus 24 plus 4Y देख ध्यान से देखना और plus 3Y plus 3Y इसका already है plus 3Y is equal to कितने के equal है 11 के कि लिए यहां तक अब क्या करेंगे इस माइनस के 24 को उधर ले जाएंगे ठीक है तो क्या जाएगा यहां से देखना यहां से यह दोनों को add करें कितना जाएगा 7Y equal to 11 plus 24 कि लिए रहे यहां तक मेरे ख्याल से कोई समस्य नहीं होने चाहिए यहां से कितना आ गया देखो 7Y equal to 35 तो यहां से कितना जाएगा y equal to 35 upon 7 मतलब y equal to कितना आ गया 5 y की value मिल गई अब y की value equation 3 में put कर दो ठीक है तो मैंने क्या लिखा putting putting value of y value of y in equation कौन से in equation कौन से equation third तो third equation क्या लिखो ही है 2x equal to minus 24 plus 4 into y y कितना है देखो y यहां से लिखे देता हूं y कितना है 5 ठीक है आ गया समझें तो यह कितना होज़ेगा minus 24 plus 520 किसके equal है यह 2x के तो यहां से कितना आ जाएगा 2x equal to जहां से देखना minus के 4 तो x equal to minus 4 upon 2 तो x equal to कितना आ गया minus का 2 आई बास समझें x और y दोनों निकल गए क्या करना है उसको equation में put कर दो कौन सी equation में जो दिखी है ठीक है यह मिटा देता हूं मेरा काम हो गया ध्यान से देखना ठीक है दर ले आएंगे तो क्या आएगा 5 minus 3 equal to minus का 2m तो यहां से कितना जाएगा 2 equal to minus का 2m हमें m निकालना है तो इस minus 2 को खाले जाएंगो डिवाइड में तो 2 upon minus 2 equal to m तो यह इससे कड़िया वन टाइम में तो m equal to कितना आ गया minus 1 यह इसका solution था आई बास समझ में बहुत simple सा question था कई बार क्या होता है कि calculation mistake हो जाती है हमसे यह solve नहीं कर पाते इसलिए हमारा answer गलत आता है तो बहुत अच्छे से slowly slowly करेंगे समझ के करेंगे एक एक इस्टाप लिखेंगे हमारा answer कभी भी गलत नहीं आएगा तो no down कर लो अच्छे से और वीडियो अच्छी लेगे तू like and subscribe कर देना और bell icon दबा देना अब इसमें world problem बच गईगे अब वो सारी world problem आम लाइन से करेंगे no down कर लो इसको जल्दी से ठीक है अब world problem का question number 3 का पहला पाड़ देखेंगे ठीक है बहुत सिंपल सा question है लेकिन ये भी आप कही नहीं गलत कर दोगे क्यों आपके concept अगर सही नहीं हुए तो ध्यान से देखना the difference between two number is 26 दो number का difference दिया हुआ है ठीक है ध्यान से देखना तो क्या लिख रहा हुँ मैं let's let's first number let's first number equal to x and second number and and second number equal to y ठीक है first number x माना और second number y माना अब ध्यान से देखना यह क्या लिखा है the difference between two number दो number के बीच का difference कितना दिया हुआ है 26 अब इन दोनों का difference इन दोनों का difference difference कैसे लिखते है भाई x minus y equal to 26 यह होगे equation 1 अब देखो सर इसमें से बड़ा कौन सा number है बड़ा x है क्योंकि x में से मैंने y को minus किया तो बड़े में से हमेशा छोटा minus होता है तो x बड़ा है तो यहाँ पर मुझे पता चलिया कि x बड़ा है कि लिए रहे यहां तक किसे y से अब आगे देखो one number is three times the other जो y पहला number है वो दूसरे का तीन गुना है मतलब ध्यान से समझना x y equal to 3x लिखो कि x equal to 3y लिखो यह concept के लिए होना बोज़ेर हुए देखो मैंने बड़े को x माना है तो बड़े को x को छोटे के equal लाने के लिए हमेशा छोटे में multiply करते है क्यों मानलो यह अगर इसमें multiply करूँगा 3y तो 3 यह समें कि y equal to 3x तो y बढ़ा हो जाएगा ना तो मुझे क्या लिखना है x equal to 3y आई बात समझ में यह मेरी second equation है तो क्या लिख रहा हूँ मैं जहां से लेखना अब यहां पे लिख लो equation one of given given according to question मतलब given according to question second equation क्या हो जाएगी x is equal to 3y आया समझ में क्योंकि यह मैंने ऐसा मेरी ख्याल से समझ में आ गया होगा कोई समस्या नहीं है अब इसको substitution से solve करना है क्योंकि बुक में लिखा हुआ है कि substitution से ही solve करो तो मैं क्या लिख रहा हूँ from putting putting value of x value of x from equation two to equation one equation two से equation one में रख रहा हूँ तो क्या है 3y माइनस यह y ओल्रेड़ी है इकोल टू 26 तो यहां से कितना जाएगा 2y इकोल टू 26 तो y इकोल टू 26 अपोन 2 मतलब कितना जाएगा 13 तो y की value कितने आ गई 30 किलियर है अब y की value किसमें रख दू मैं equation इसमें किसमें 2 में तो यहां पे लिख देता हूँ मैं देखो solve क्या हम ज्यान से देखो putting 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 value of y value of y from equation इसको नाम देदो third equation third from equation third to equation किसमें 2 में equation 2 में जाएगा x is equal to 3 into y 3y और y कितना है 13 तो कितना जाएगा x तो x equal to 39 आई बस समझ में दोनों को यहां रख के देख लो क्या दोनों में 26 का difference है बिल्कुल देखो 39 minus 13 equal to 26 क्या एक नमबर दूसरे का तुन गुना है बिल्कुल देखो यह एक दूसरे के तीन गुना है आई की नही आई बस समझ में तो अच्छे से no down करना बहुत simple कोसर है और बहुत ज्यादा frequently यह पूछा भी जाता है जाम में बहुत ज्यादा आता है यह तो अच्छे से no down करना बिल्कुल एक point समझ के लिखना जितनी बात बताई मैंने उसको no down कर लेना समझ के लिखना तभी आपको समझ के करना है रट के नहीं तो इसको no down कर लो अगला कोसर देखते हैं ठीक है no down कर लो इसको question number next देखेंगे ठीक है क्या क्या रहा है second question exercise 3.2 का third का second question the larger of two supplementary angle सबसे पहले supplementary angle क्या होता है ठीक है यह समझते है ठीक है exceed the smaller by 18 degree 18 degree मतलब क्या करना है सबसे पहले let's let's smaller angle equal to x सरी smaller को ही क्यों माना क्योंकि larger दो है जो है वो smaller से 18 बढ़ गया है तो smaller को ही मानना पड़ेगा है तो let's say smaller angle x और larger angle equal to कितना हो जाएगा ध्यान से देखना अठारा बढ़ गया छोटे में से छोटे वाले से 18 बढ़ गया तो अठारा कैसे बढ़ेगा x पलस 18 degree किलियर है यह लिखा हुआ है अब हमें पता है supplementary angle क्या होते है जब दो एंगल का सम 180 हो जाए मतलब smaller angle smaller angle पलस larger angle larger angle दोनों का सम कितना हो जाए एक स्वस्षी तो उसको क्या बोलते है supplementary बस कुछ नहीं करना है यहाँ पे value पूट कर दो smaller angle कितना है x पलस larger कितना है x पलस 18 इकोल टू कितना हो जाएगा 180 degree किलियर है अब इस 18 को खाल ले जाएगे इधर तो x और x मिलके कितने हो गए 2x इकोल टू कितना 180 माइनस 18 कितना बचेगा यहाँ पे 2x इकोल टू 162 तो यहाँ से x कितना आजाएगा x इकोल टू 162 अपोन 2 तो x इकोल टू कितना आजाएगा 81 degree x आ गया अब x को यहाँ पूट कर दो तो क्या हो जाएगा मेरा smaller angle कितना हो गया smaller angle smaller angle कितना हो गया मेरा 81 degree और larger कितना हो गया larger angle equal to कितना हो जाएगा यहाँ पे देखो 81 degree plus 18 degree कितना हो जाएगा 99 degree दोनों को add करो क्या 180 हो रहा है देखो बिलकुल 180 हो रहा है आई बात समझ में तो इस तरीक से इस question को किया जाता है बोर्ड में पूछा हुआ question है यह 2022 या किस में पूछा हुआ है बहुत सिंपल ता question है बहुत जादे exam में आता है अच्छे से note down कर लेना बहुत frequently पूछा जाने वाले question है अगर यह हमसे उसमें पूछ ले mcq में तो कैसे करेंगे ऐसे ही करेंगे ठीक है mcq का तरीका क्या है देखो अठारा एकसीड हो जा रहा है कितना हो रहा है अठारा तो क्या करेंगे पहले 180 में से 18- कर दिया ठीक है कितना आ गया यह 162 और इसको 2 से डिवाइट कर दो तो एंगल कितना आ गया 81 तो मतलब लेट के हुए mcq में हमें जल्दी से जल्दी पूरी एफिसेंसे के साथ करना है ताकि हमारा टाइम बचे और उसको सब्जेक्टिव में लगाए आई बास समझ में नोट डाउन कर लेना बहुत सिंपल कोस्टन है अगला कोस्टन देखते हैं ठीक है अच्छे से देख लो इसको कोस्टन नमबर ठर्ड देखेंगे अपने ncrt test book का बहुत ही frequently यह कोस्टन पूछे जाते हैं इसी साल 2024 में बेसिक्स में आया हुआ था यह कोस्टन वहाँ क्या था बस यह cricket bet की जगह यह था notebook और ठीक है करेंगे कैसे दोनों का तरीका सेमी है बहुत ज्यादा ही जाम में पूछा जाता है सिंपल सा समझेंगे सबसे पहले क्या कह रहा है the coach of a cricket team by seven bats and six ball of four rupees इतने तो सबसे पहले क्या लिखेंगे यहां से देखना let let let's price of price price of one bet price of one bet का क्या मानेंगे x और let price of one ball यह कितना मानेंगे यह मानेंगे y अब क्या कह रहा है देखो एक का x माना तो साथ का कितना हो जाएगा 7x ठीक है प्लस बोल और bet दोनों को मिला के 3800 में खरीद रहा है तो ना तो हमें बोल के price पता है ना bet का price पता है लेकिन यह पता है कि दोनों को मिलाके 3800 में खरीद रहा है तो 7x और बोल का कितना मना y और कितनी बोल है 6y तो 6y इकॉल टू कितना हो जागा टूटल 3800 यह होगा ही equation 1 अब second equation में क्या कहा रहा है कि letter c by 3 bet and 5 ball मतलब 3x प्लस 5y इकॉल टू कितना 1750 यह होगा ही equation 2 आई बास समय में अब इसको substitution से करना है elimination से नहीं देखो उसने लिखा हुए कि substitution से ही करो elimination से भी कई बच्चे करेंगे हाला कि मैंने अभी elimination पढ़ाया नहीं है लेकिन बच्चे smart ज्यादा बनता है बोलते हैं कि अपनी मर्जी से कलो अपनी मर्जी से कलोगी तो marks कम नहीं मिलेंगे भाई उसने substitution लिखा है तो substitution से ही करना है ठीक है तो मैं क्या कर रहा हूँ जहां से देखो मैं इस वाली क्योएशन को यह लिख सकता हूं 3x plus 5y equal to 1750 अब यहां से x या y किसी एक की value निकाल दो मैं क्या कर रहा हूँ एक सी value निकाल रहा हूँ तो मैं इस plus 5y को इधर ले जा रहा हूँ तो क्या आ रहा है ध्यान से देखना यह आ रहा है 3x is equal to 1750 minus 5y अब क्या करेंगे मुझे x निकालना है तो यह 3 कहा जाएगा divide में इसके divide में तो क्या जाएगा x is equal to 1750 minus 5y upon में 3 किलिए रहा तक यह होगी मेरी equation third क्या नाम होगी यह third अब मैं क्या कर रहा हूँ putting putting value of x value of x from equation कौनसी equation third to equation कौनसी 1 में second में रखेंगे second को यह तो sold किया है equation 1 तो यहाँ पर लिख देता हूँ में क्या लिखा हुआ है 7 और x जगा है यह पूरा ठीक है थोड़ा calculated question है क्या कर सकते है बेटा है तो है upon में 3 फिर कितना जाएगा plus का 6y equal to कितना 3 8 0 0 3 8 0 0 मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा कोई समस्या नहीं है उपर वाले को मैं मिटा देता हूँ क्योंकि यह मेरा काम हो गया ठीक है देखना ध्यान से कैसे करेंगे ठीक है ध्यान से देखो तो मैंने क्या लिखा यहां से यह 7 कहां जाएगा multiply में तो इसकी multiply करी तो यह आएगा 0 साथ पंजे 35 का 5 हासिल लगे 3 सत्यू सत्यू नंचास 50 सक्या उन बावन हासिल लगे 5 सातिकम सात और 5 बारा यह आएगा जीरो माइनस 35 वाई अब यह 3 किस से multiply होगा इससे तो प्लस में 6 वाई इंटू 3 अपोन में क्या आ रहा है देखो ध्यान से 3 और इकोल टू में क्या है 3 8 00 ठीक है अब क्या करेंगे इस 3 को भी इधर भीज देंगे पहले मैंने एलसेम लिया देखो क्रोस मल्टिप्लाई पहले एलसेम लिया फिर उसको इधर विजेंगे तो क्या जाएगा 1 2 2 5 0 माइनस 35 वाई और प्लस का 18 वाई इकोल टू 3 8 00 इंटू 3 किलिए रहे है यहां तक अब ध्यान से देखना एक मिनट चेक कर लेते हैं क्या यह आ रहा है कि नहीं देखो देहां से तो यह मैंने मल्टिप्लाई कर दी किसकी वन सेवन फाइब जीरो इंटू 7 यह आ रहा है ठीक है अब क्या करेंगे देखो देहां से तो इधर से कितना बचा 1 2 2 5 0 इसमें से कितना बचेगा माइनस का 17 वाई कर लेना आप 17 दूनी चोंतिस और एक 35 त ठीक है तो यह कितना हो जाएगा जीरो जीरो आट तिया 24 का चार केरी लगे दो तीन तिया नो और दो 11 यह आगे समझ में अब देखना ध्यान से कैसे करेंगे ठीक है ध्यान से देखो थोड़ा क्या कर सकते हैं तो है इसमें देखो कुछ नहीं किया जा सकता अब इस 17 वाई कितना आएगा इसको भी कैलकुलेटर पर कलेते हैं जल्दी से तो यह आजाएगा 12250-11400 कितना आया यह 850-17Y अब यह 17 कहा जाएगा डिवाइड में तो 850 अपोन 17 इकोल टू वाई तो कितना जाएगा यह डिवाइड़ वाई 17 मतलब 50 तो यह मिटा दिया मैंने तो y कितना गया 50 मतलब एक बैट की कीमत कितनी है 50 रुपे आई बात समझ में एक बैट की वेल्यू पता चल गए कितनी है 50 रुपे अब इसको क्या कर रहा हूं मैं इकोईशन में रख दिता हूँ कोनसे एकोईशन में एकोईशन 1 में ठीक है तो मैं क्या लिख रहा हूं putting value of y in equation 1 क्या है देखो दिखन से 7 X Plus 6 into y कि जाग बचैस 2021 equal to कितना है 3,8,0,0 तो यहांसे कितना आ जाएगा 7x और यहां जाएगा 300 equal to 3,8,0,0 अब क्या करेंगे 300 को इधर ले जाके माइनस में ठीक है ध्यान से देखना है ना तो क्या कर रहे हैं ध्यान से देखना तो यहां जाएगा 7x equal to 3,8,0,0 minus 3 हंटे तो कितना आ जाएगा यहां से 7x equal to 3,5,0,0 तो x equal to 3,5,0,0 upon 7 तो x equal to कितना आ जाएगा 500 ठीक है मतलब x बैट 500 का है और बोल 50 रुपे की है और नॉर्मल भी देखो तो बैटी महेंगा आता है बोल सस्ती आती है तो यहां पे multiply करके देख लेते हैं तो यहां रखके देखो तो यह कितना हो जाएगा 7,5,0,0,0,0,0,0 तो इस तरीके से इस question को करना होता है बहुत प्यारा बहुत जवरदस question था बहुत frequently पूछा भी जाता है note down करना अभी मैंने बताया था क्या क्या रहा है दोब ध्यान से यह यह कह रहा है the taxi charge in a city consists of a fixed charge together with the charge for the distance covered मतलब एक टेक्सी वाला है वो क्या कह रहा है ऐसे समझो कि जैसे आप कहीं घर पे रह रहे हो और आपको अपने दोस के यां जाना है दोस का घर है 3 km तो टेक्सी वाला यह कह रहा है कि भाई मैं 10 रुपे तो लूँगा ही लूँगा मतलब एजामपल से उसके बाद आप जितने किलोमेटर चलोगे उस पर 20 रुपे और एक्स्टा लूँगा मतलब 10 रुपे तो फिक्स लेगा ही लेगा एकॉल टू एक्स और दूसरे क्या है लेट्स चार्ज चार्ज पर किलोमेटर एकॉल टू वाई ठीक है अब क्या लिखना है ए टी क्यू ए टी क्यू मतलब अकोडिंग टू कुशन क्या क्या रहा है फोर ओ डिस्टेंस ओफ 10 किलोमेटर the charge paid by rupees इतना 10 km को या आदमी चला तो 10 km के लिए क्या condition बनेगी x plus 10 y equal to कितना 105 ये चीज़ समझ में आई कि नहीं कि भाई fix charge तो ये fix है ये थोड़ी ना बदल रहा है जो बदल रहा है distance जितनी चल रही है उतना ही तो वो पैसा देगा आई बस समझ में तो ये हो गई मेरी equation 1 क्यों कि भाई देखो मानलो कोई 10 km चला या 11 km ले ले लेते हैं तो 1 km का तो ये fix हो गया बाकि 10 km का ही तो बदल रहा है मानलो कोई 10 में से रास्ते में 8 चला 7 चला 6 चला तो वही तो बदलेगा ये तो fix है कि ये तो लगेंगी लगेंगे आई बस समझ में ये अब second case देखो क्या कह रहा है and for a journey of 15 km the charge paid by rupees इतना अब 15 km तो दूसरी क्या हो जाएगी दूसरे अलग मारकर से लिग देता हूँ देखो x plus 15 y equal to कितना 155 ये चीज़ समझ में आई के नहीं clear रहें यहां तक अच्छे से समझ में आब ध्यान से देखना ये होगी मेरी equation 2 अब क्या कर रहा हूँ है equation 1 से x value या equation 2 से की से भी x की value निकालके equation उसमें रख देतना है तो क्या लिख रहा हूँ है from equation 1 putting putting value of x x value of x in equation 2 मतलब equation 1 से equation 1 को मैं ये लिख सकता हूँ तो इसको मैं ये लिख सकता हूँ x is equal to 105 minus 10y ये चीज़ समझ में आई के नहीं मतलब इस x को मैं यहां रख रहा हूँ तो देखो मैं क्या लिख रहा हूँ तो ये x कीज़ कितना हैगा 105 105 minus 10y 155 किलिए रहे हैं यहां तक मेरे ख्याल से कोई समस्य नहीं होनी चाहिए अब देखो इस 105 को मैं उधर ले जा रहा हूँ तो ये कितना आज़ागा देखो minus का 10y plus का 15y equal to 155 minus 105 तो यहां से देखो कितना आज़ागा 5y equal to 50 तो y equal to 50 upon 5 मतलब 10 rupees कितने ले रहा है वो 10 रुपे आज़ागा समझ में अब उसको equation इसमें रख देते हैं किसी में भी रख दो है ना तो y के value equation 1 में put कर देता हूँ तो देखन से देखना putting value of y यहां पे लिख देता हूँ in equation 1 putting value of y value of y in equation कौन सी equation 1 यहां पे रख देता हूँ तो x तो ऐसे ही रहा plus 10 into y कितना आया 10 equal to कितना है 105 तो यहां से कितना आजएगा x plus 100 equal to 105 अब क्या होगा यह यह इधर जाएगा minus में तो कितना आजएगा x equal to 105 minus 100 मतलब कितना आगया 5 रुपे आई बाज समझ में मतलब fixed charge के 5 रुपे ले रहा है और charge पर किलोमेटर के 10 रुपे ले रहा है आई बाज समझ में मतलब यह fix तो है यह तो लेगा ही लेगा चाहे ओटो में आप बैठ के उतर ही क्यों ना गए हो यह इतना लेगा ही लेगा अब देखो ध्यां से अब हमसे 25 कीलोमेटर के कितने पैस लेगा पताइस कीलोमेटर के 10 क्योंकि एक किलोमेटर के इतने लेगा है यह समझ में आप कभी बच्चि इतना ही कर आ जाएगए लेकिन यहां पे पलस का 5 भी आएगा क्यों क्योंकि fix price है वो तो ले जाये ना मतलब fix price 5 रुपे और जितनी किलोमेटर आप चले उसको 10 रुपे इसके तो total कितने हो गए 255 रुपीज मतलब समय गाया मतलब वो क्या कहा रहा है 25 किलोमेटर चलने के किसको कितने पैसे देने बहुत असानी से मैंने आपको समझाने की कोशिस की है है ना जितनी बात बता ही मैने उसको नोट डाउन कर ले ना बहुत सिंपल कोशन था कई बार एक। हमें हमसे सिंपल सिंपल कोशन भी नहीं हो पाते क्योंकि हमें समझ में यात्ता कि करना कैसे है अच्छे से नोट डाउन करो बहुत जिवर्दस कोशन था कोशन नमबर नेक्स देखते हैं नोट डाउन कर लो इसको ठीक है अब देखो pair of linear equation की अब हम theory पढ़ चुके हैं उसमें अब से हम कुछ world problem करेंगे बच्चों को हमेसा world problem में कुछ ना कुछ problem होती ही रहती है और यकीन मानो world problem सबसे असान होते हैं यह अपने आप में बताते हैं कि मुझे solve कैसे करना है तो ज्यादा दिरना करते हुए वीडियो fraction become यह लाइम पढ़ो और fraction become मतलब fraction सबसे पहले समझते हैं fraction क्या होता है देखो fraction क्या होता है fraction होता है जिसमें fraction का मतलब क्या होता है जिसमें numerator हो ठीक है numerator हो और अपन में denominator हो जैसे कि मैं लिख रहा हूं 1 by 2 यह भी fraction है 3 by 2 यह भी fraction है या 4 by 5 यह भी fraction है इसको तो इसमें अब यहां पर हमें fraction तो पता नहीं है तो हम क्या करेंगे ध्यान से देखना सबसे पहले क्या लिखेंगे हम लेट्स ध्यान से समझना लेट्स निम्रेटर निम्रेटर को कुछ मान लेंगे क्या मान लेंगे जी एक्स और बाई लेट्स निम्रेटर इकल टू एक्स और डीनोमिनेटर डीनोमिनेटर इकल टू य ठीक है अब कोशन पर आ जाते हैं क्या कह रहा है और fraction बिकम मतलब यह जो fraction है हमारा क्या हो जाएगा fraction अब मेरा क्या हो गया fraction हो गया मेरा एक्स अपोन वाई ठीक है यह मेरा fraction हो गया अब हो यह क्या रहा है और fraction बिकम यह जो fraction है यह क्या हो जा रहा है 9 by 2 मतलब क्या लिखेंगे हम fraction तो मतलब एक्स अपोन वाई इस इगल टू 9 अपोन 11 यह fraction 9 अपोन 11 हो जा रहा है कब if 2 is added इस लाइन को पड़ो if 2 is added to both the numerator and denominator मतलब दोनों में में क्या एड कर रहा हूं 2 तो देखो दोनों में 2 एड कर देते हैं तो इस लाइन को बढ़ा कर देते हैं और इसमें भी 2 एड किया और इसमें भी यहां तक समझ मैं है मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अब क्रोस मल्टिप्लाई यह इधर और यह इधर तो क्या आ जाएगा 11 into x plus 2 equal to 9 into y plus 2 अब 11 को अंदर भीजो तो कितना आ जाएगा 11x plus 11 into 2 is equal to 9y plus 9 into 2 किलिए रहे यहां से क्या आ जाएगा 11x plus 22 is equal to 9y plus 18 किलिए रहे अब variable वाले एक तरफ और number वाले एक तरफ तरफ तो कितना आ रहा है 11x minus 9y is equal to 18 minus 22 तो यहां से कितना जाएगा 11x minus 9y equal to minus का 4 यह होगी मेरी equation 1 किलिए रहे यहां तक सारी चीजे समझ में आ गए होगी अब आगे देखो क्या कह रहा है ध्यान से देखो यही देखो यह समझ लिए यह होगा आपने अच्छे से यह मिटा देता हूं मैं अब देखो line से line wise पड़ेगी क्या कह रहा है इफ यदि अब नई condition है यहां पर fully stop हो गया if 3 is added to both the numerator and the denominator मतलब किस में fraction में कौन से fraction में x upon y में x upon y में मैं क्या add कर रहा हूं 3 तो plus का 3 उपर भी और plus का 3 नीचे दी तो यह become मतलब यह कितना बन जा रहा है 5 upon 6 5 upon 6 ठीक है यह चीज़ समझ में आई कि नहीं अब से मोही काम यहां करेंगे cross multiply यह इधर यह इधर तो क्या आएगा 6 into x plus 3 is equal to 5 into y plus 3 ठीक है अब इस 6 को नदर multiply करेंगे तो 6 into x plus 6 into 3 is equal to 5 into y plus 5 into 3 तो यहां से कितना आजाएगा 6x plus 18 is equal to 5 by plus 15 अब क्या गरेंगे वही variable वाले एक तरफ नंबर वाले एक तरफ तो क्या आजाएगा 6x minus 5y is equal to 15 minus 18 तो यहां से कितना आजाएगा 6x minus 5y equal to minus 3 यह होगी मेरी equation 2 किलियर है यहां तक मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए बहुत सिंपल सा था अब इसको मिटा देते हैं ठीक है आपकी बुक का है यह test book का question है ठीक है 5y equal to minus 4 यह minus 4 और यह minus 3 किलियर है अब क्या करेंगे ध्यान से देखो इस equation को मैं किसे multiply कर देता हूँ इस पूरे को मैं multiply कर देता हूँ 5 से तो इधर भी multiply होगी 5 से ठीक है और इस equation को मैं multiply कर देता हूँ 9 से तो इधर भी multiply होगी 9 से ठीक है तो अब क्या हो रहा है ध्यान से देखो यह कितना जाएगा 5 into 11 तो इसकी multiply करेंगे तो देखो 54 X minus 45 Y equal to minus 27 के लिए रहे अब क्या करेंगे देखो ध्यान से sign change तो sign change करेंगे तो यह line खीज़ दी मैंने ऐसे यह ऐसे यह line खीज़ दी और sign change तो यह minus यह minus है तो plus और यह minus है तो plus ठीक है क्या होगा आप ध्यान से देखो 55 में से 54 गए तो कितना बचा एक्स और यह पूरा क्या होगा यह कट जाएगा क्योंकि एक plus minus और इदर से कितना आएगा 20 में से 27 गए 7 तो X आगया मेरा जी 7 किलिए रहे यहां तक X कितना आगया 7 X को अब equation 1 या 2 खहीं पर भी रख दो तो मैं क्या लिख रहा हूँ putting putting value of X value of X in equation 1 1 में रख दो या 2 में रख दो खहीं से भी आन्सार आजएगा तो 1 में ही रख देते हैं तो 11 into X कितना है या 7 minus 9Y equal to minus का 4 तो यह कितना जाएगा 77 अब देखो 9Y को इधर और 4 को इधर तो minus का है तो इधर आगे कितना जाएगा minus का है तो इधर आगे 4 plus का और 9Y उतर तो यहां से कितना जाएगा 81 equal to 9Y तो यहां से कितना जाएगा 81 upon 9 equal to Y तो Y कितना जाएगा 9 is equal to Y तो Y कितना जाएगा 9 आई बस समझ में अब satisfied करवा लेते हैं fraction मेरा क्या बन गया तो now fraction, अब fraction क्या हो गया, fraction, fraction कितना हो जागा, numerator कितना है, x कितना है, 7, और ये कितना है, 9, ठीक है, अब इसको condition satisfied कर लेते है, दोनों में 2 add करके, क्या ही ये वो हो रहा है, तो करके देख लो, देखो, अपना answer चेक करने का तरीका है, if 2 is added, तो दोनों में अगर मैंने plus का 2 add कि या, तो ये क्या बन गया, उपर, 9 upon 11, मतलब मेरा answer सही है, second वाला भी check कर लो, चाहे हो तो, दोनों में क्या add कर रहे है, देखो ध्यान से, यहाँ पे, तो 7 upon 9, दोनों में क्या add कर रहे है, 3, तो 3 add करके कितना है, चाहिए 5 by 6, तो देखो, दोनों में 3 add करो, तो ये भी 3, औ और ये भी 3, तो ये कितना हो गया, देखो, ये हो जाएगा, 10 upon 12, दोनों किसे का trend, 2 से, तो ये 5 जा, 2 5 जा, और ये 2 6 जा, तो ये answer सही है, तो दोनों answer satisfied हो गया, इस तरीकी से इस question को किया जाता है, बहुत ही प्यारा और बहुत जबरदस question है, ये, पूरा well explained किया है, मैंने एक-एक point आपको बहुत detail में समझाया है, अच्छे से देखना, ऐसा हो नहीं सकता कि समझ में ना है, ना समझ में आए, ऐसा संभवी नहीं है, अगर 1% फिर भी अगर ना समझ में आए, तो दुबार से देखना, आपको जरूर समझ में आ लिएगा, अच्छे से देखना और और age वाला question बहुत important है, यह quadratic में भी आता है, और pair of linear equation में भी, दोनों में भी आएगा, और बहुत ज्यादा frequently पूछा जाता है, करेंगे कैसे, बिल्कुल step by step देखना, तभी आपको समझ में आएगा, वीडियो को इसको मत करना, बढ़ना समझ में नहीं आएगा, देखो जह the age of Jacob will be three times that of his son, मतलब सबसे पहले क्या लिख लेखते है, let's, let's, Jacob, Jacob, present age, Jacob, present age, equal to x, ठीक है, और Jacob, son's, age, यह कितने है, y, present age, ठीक है, आई बात समझ में, अब क्या लिखेंगे, according to question, according to question, five years, five years, hence, five years, hence, their age, their ages, ठीक है, अब ध्यान से समझो, पांस साल बाद, जैसे, अभी मालनो, 2024 चिल रहा है, मैं 30 साल का हूँ, और आप 15 साल के हो, तो पांस साल बाद, 2029 में, मैं किते साल का हो जाऊँगा, 29 साल का, ठीक है, और आप किते साल के हो जाऊँगे, 20 साल के, कैसे निकाला, जो आपकी age है, उसमें 5 एड कर दिया, तो भाई, दोनों की age कितनी हो जाएगी, दोनों की age कितनी हो जाएगी, यहाँ पे देखो, x पलस 5 और y पलस 5, ठीक है, यह ऐसे लिख लेना, ऐसे लिखना कभी गलती में होगी, ठीक है, अब वो क्या कहा रहा है, ध्यान से समझना, यह चीज़ समझ भाई, तो दोनों को बराबर कर दो पहले तो, ठीक है, अब कौन कीस के 3 गुना है, जैकोब, तो कई बच्चे यहाँ पे 3 की multiply कर देंगे, यहाँ से answer गलत हो जाएगा, देखो जहान से, मालो मैं अभी 35 साल का हूँ, तो 2029 में मैं किते साल का हो जाएगा, 35 साल का, और आप 15 साल के ह तो आप किते साल के हो जाएगा, 20 साल के, तो आपको मेरे बराबर आने के लिए आप में multiply करेंगे ना, तभी तो आप दूनों की यह बराबर होगी, मालो मेरे में multiply कर दिया, तो मैं अभी 30 साल का हूँ, तो multiply होके और बढ़ा हो जाँगा, आपसे तो बहुत बढ़ा हो है, सन, दोटर, जो, भी, बाइफ, उसकी एज में multiply करते हैं, यह चीज याद रखना, तो multiply किस में करेंगे, इस में, तो यह कितना हो जाएगा, यहां से देहान से देखो, x plus 5 equal to 3y plus 15, आया समय में, 3 की multiply से, 3 की multiply से, अब 3y को इधर ले आओ, और 5 को इधर ले जाओ, तो क्य ना जाएगा, यहां से, x minus 3y equal to 10, यह होगी equation 1, अब 5 साल पहले, अब 5 years, अब यहां पर कह लिख रहा हूँ, 5 years ago, ठीक है, अब ऐसे समझो, 2004 भी चल रहा है, तो मैं अभी 30 साल कहूं, तो 5 साल पहले, मतलब 2019 में, मैं कितने साल कर आओंगा, 25 साल का, आपने कैसे निकाला, मे मेरी एज घट रही है, तो आपकी भी तो एज घटेगी, ऐसा थोड़ी नहीं कि आप वहां पर रुकी रहोगे, आप 15 साल के अभी परजेंट में, तो आप 2019 किते साल के थे, 10 साल के, तो क्या करेंगे, अब दोनों की उमर से, 5-5 माइनस कर देंगे, तो जैकोब की जो एज ह है, वो 7 टाइमस है कि इसके अपने लड़के के, आई बस समझे है, कहा मैंने समझे में आया, हमेशा छोटे में मल्टिप्लाई करते हैं, अब इसको मल्टिप्लाई करते हैं, तो यह कितना हो जागा, x-5 equal to 7y minus 35, अब क्या करेंगे, 7y को इधर, इसको इधर, तो क्या हो जा equation 2, किलिए रहे, अब क्या करेंगे, इस equation को, इस equation को, मैं यह लिसकता हूँ, x is equal to 10 plus 3y, इस पूरे को उठाके, मैं यहां ले गया, तो इसको नाम ना दे के, इसको नाम दे दो, अब x की value यहां से put कर दो, तो उपर वाला मिटा दूं, क्योंकि यह मेरा काम हो गया, इसका को value of x, value of x, from equation 1, to equation, किस में, 2 में, तो क्या हैगा, देखो, x क्या लिख रहा हूँ मैं, 10 plus 3y, minus 7y, equal to minus 30, तो अब देखो, क्या करेंगे, इस 3y को, 3y को क्या रहा हूँ, इस 10 को इधर ले जाएंगे, तो कितना आ जाएगा, और यह 3y में से 7y गये, तो minus का 4y, equal to minus 30, और minus का 10, तो कितना जाएगा, minus का 4y, equal to minus का 40, तो यहां से कितना आ जाएगा यह यहां पर देखो तो माइनस से माइनस कर दिया तो कितना आएगा y equal to 40 upon 4 तो मतलब y equal to 10 जैकोब अभी परजेंट में किते साल का है 10 साल का अब y के value equation 1 में put कर देता हूं देखो द्यान से है ना या लिख रहा हूं में putting putting value of y value of y in equation 1 क्योंकि y निकल चुका है y को यहां रख दो तो x आ जाएगा simple सी बात है तो क्या लिख रहा हूं मैं द्यान से देखो x is equal to 10 plus 3y तो कितना जाएगा x equal to 10 plus 3 into y कितना है 10 तो कितना जाएगा यह 10 plus 30 मतलब कितना जाएगा 40 मतलब x equal to जैकोब कितने साल के 40 साल के तो इनकी एज कितनी हो गई 40 और इनकी एज कितनी हो गई 10 अब condition verify करवा लेता है देखो अपसे 5 साल बाद ठीक है 5 साल बाद जहान से देखो यह आगे ना 5 साल बाद यह कितने साल के हो जाएगे 45 और यह कितने साल के हो जाएगे 15 क्या यह इसके 3 गुना है बिल्कुल है ना आया समझ में अब 5 साल पीछे जाके देखते हैं देखो 5 साल पीछे यह कितने साल के हो जाएगे 40 minus 5 मतलब 35 और यह कितने साल के हो जाएगे 10 10 10-5 मतलब 5 क्या इसके यह साथ गुना है बिल्कूल है तो इस तरीके से इसको हम verify भी करवा सकते हैं आज बास समझ में तो यहां पर हमारी exercise पूरी तरीक से complete होगी बहुत अच्छे से और बहुत detail में मैंने एक-एक point आपको समझाया एक चीज अच्छे से निकल वाई वीडिय कोशिज किया कि बहुत असानी से आपको समझाया सकूँ नोट डाउन करना कोई चीज ना समझ माया है तो दुबारा मेरे से comment section में पूछ लेना अगले exercise में मिलते हैं elimination method के साथ तब तक के लिए bye bye दोस्तो good morning student आपका स्वागत है मैं चैनल show time पे हम peer of linear equation में अब तक 12 lecture ले चुके हैं मैंने आपको जितने type के question थे substitution method, fraction वाले, figure वाले, numerator, denominator, denominator, exercise, graph सब करवा चुका हूँ infinite manage solution, no solution, unique solution सब तरह के आज से हम elimination method पढ़ेंगे बहुत अच्छे से समझेंगे और most important topic है यह बच्चों को इसमें कुछ ना कुछ problem होती ही है तो ध्यान से देखेंगे क्या क्या रहा है, कैसे करेंगे, एक-एक point समझेंगे, ठीक है होता क्या है elimination method, पहले यह समझते हैं, देखो eliminate का मतलब क्या है, आपने देखा होगा, वीडियो गेम खेला होगा बच्चे में कि eliminate player, मतलब उसको हटा के देना, यहाँ पर हटा के उसकी जगे दूसरा नहीं लाना उसको पुरी तरीक से हटा देना, substitution का क्या मतलब है, कि एक को हटा के उसकी जगे दूसरा लियाओ elimination का क्या मतलब है, किसी एक को पूरी तरीके से हटा दो, या तो x को, या तो y को तो direct example, यह आपकी test book का पहला question है, इसी से direct करते हैं, क्या कह रहा है, देखो ध्यान से यह मेरी 2 equation है, इसको नाम देदो equation 1 और equation 2, ठीक है, equation 1 और यह equation 2 अब करते क्या है, step 2 step लोग लिखवाते हैं, कि यह first step, second step फालतोगी बात है, direct question करते हैं, उससे ज्यादा minus का sign है, इसमें, कि second वाले के साथ, मतलब y minus में है, second equation में, first equation में y कैसा है, plus में, तो क्या करेंगे, जो plus या minus में हो, उसकी coefficient बराबर करते हैं, coefficient मतलब, यहाँ पे y के सामने कितना लिखा है, 1, x के सामने भी 1, यहाँ x से सामने 2, y के सामने 3, तो यहाँ पे 1 है, 1 को 3 बनाए एक लिए क्या करेंगे, इस equation को दोनों side 3 से multiply करेंगे, मतलब इसको भी multiply 3, और इसको भी multiply 3, ठीक है, यह करेंगे, ध्यान रखना, अब 3 से multiply किया मैंने, तो देखो क्या हुआ, ध्यान से देखना, इस पूरी को 3 से multiply किया है, तो यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, तो यह कितना हो जाएगा, 3X plus 3Y equal to 530, 50, यह हो गई मेरी equation third, किलिया रहे हैं तक, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, अब क्या करेंगे, equation 2 और 3 को add कर देंगे, जैसे बच्पन में करते थे, adding, equation 2 plus equation 3, ठीक है, add कर रहे है, add क्या से करेंगे, वही चीज जैसे बच्पन में करते थे, क्या, तो देखो यहां पर क्या लिखा है, 2X minus 3Y plus, इसके साथ लिखेंगे, 3X plus 3Y equal to, इधर कितना है, 4 और इधर कितना है, 15, किलिया रहे हैं यहां तक, मेरी ख्याल से समझ में आ गया होगा, कोई समस्या नहीं है, अच्छे से एक एक पॉइंट, अब क्यासे करेंगे, ध्यान से इस 3Y से यह 3Y कर दिया, तो यहां से कितना है, 2X और 3X कितना आ गया, 5X, और इधर कितना है, 19, तो यहां से X कितना आ गया, 5 आ जागा, दिवाइड में, तो 19 upon 5, यह मेरा X आ गया, ठीक है, X आ गया, अब X को किसी एक एक एक्वेशन में रख दो, फरस्ट में इसमें रख तो मैं क्या लख रहूं, फरस्ट में, तो पुटिंग, पुटिंग, वैल्यू ओफ एक्स, वैल्यू ओफ एक्स, इन इक्वेशन, इन इक्वेशन 1, इक्वेशन 1 कौन सी है, यह वाली, तो X प्लस Y इकल टू 5, कितना है, 5, अब यहां से क्या करेंगे, X कितना है, देखो, 19 अपोन 5 प्लस Y इकल टू 5, अब क्या करेंगे, इस पूरे को वहां ले जाएंगे, तो कितना आजाएगा, Y इकल टू 5 माइनस 19 अपोन 5, इसके नीचे कुछ नहीं है, तो 1 लगा दो, फिर इसकी मल्टिपला इधर, इसकी मल्टिपला इधर, तो Y इकल टू 5 इंटू 5 माइन 19 इंटू 1, अपोन में क्या आएगा, 1 इंटू 5, तो यहां से कितना आजाएगा, Y इकल टू 25 माइनस 19 अपोन 5, कितना आजाएगा यह, 6 अपोन 5, आई बास समझ में, तो इस तरीक से इसको हमें करना होता है, most important question है, बहुत ज्यादा तरीके से पूछा जाता है यह, और बह plus 3Y equal to 15, और दूसरी occasion कितनी है, यह री, 2X minus 3Y equal to 4, अब इसको direct add कर दो, इसका sign नहीं बदलना है, है न, sign तो direct ऐसे cut कर दिया, तो 3 और 2 कितना आजाएगा, 5X, और यह 15 plus 4, कितना हो गया, तो 5X equal to 19, तो X equal to 19 upon 5, इस तरीके से भी करते हैं, तो आपको जो अच्छा लगे, मे बदलने में, या ऐसे करने में, वो sign नहीं बदलता है, तो उसे गलती हो जाती है, इस तरीके से करोगी, तो कभी आपसे गलती नहीं होगी, तो दोनों तरीके मैंने बता रहे है, जिससे अच्छा लगे, उससे कल देना, आज बस समय है, यह हमारा पैसा पहला question था, note down कर लो लिए देखना है, कि किसके साथ minus है, second वाले में minus है, और कितना coefficient है, 2, यहाँ पर first वाले में plus है, लेकिन coefficient कितना है, 4, तो क्या करेंगे, हम इस 2 को 4 बना लेंगे, 2 को 4 बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों side 2 से multiply, तो इधर भी में 2 से multiply कर देता हूं, और इधर भी में 2 से multiply कर देता हूं, तो क्या बन गई है, ध्यान से देखो, 2, 2 जा 4x, ठीक है, minus 2, 2 जा 4y, equal to कितना आ जागा, 8, यह 8 कह रहा हूं, 4 आएगा, क्यों 2, 2 जा 4, ठीक है, यह हो गई मेरी equation 3, आप क्या करेंगे, ध्यान से देखना, first और third को add कर रहा हूं, तो ध्यान से minus 4y, equal to कितना 14, अब देखो, add करेंगे तो ध्यान से देखना, यह सीधा सीधा कर जा रहा है, हमें sign बदलने की जरूरती नहीं है, plus और minus सीधा कर जागा, तो sign नहीं बदलना है, तो यहां पर कितना हो जागा यह, ऐसे लिख लो, 3x plus 4x, equal to इधर कितना हो जागा, 10 plus 4, तो कि x equal to 14 upon 7, मतलब x equal to 2, आया समझ में, यह x आगया, अब क्या करेंगे, इस x को इस वाली, original equation में put कर दो, 1 में, तो यहां पर लिख भी लो चाहें, putting, putting value of x, value of x, in equation, कौन से equation, 1 में, in equation 1, कितना आएगा, 3 into x कि जाए कितना आया, 2, plus 4 into y equal to 10, यह कितना हो जाएगा, 3 to 6, plus 4y equal to 10, यह 6 का जाएगा, अब इधर जाएगे, minus में, तो 4y equal to 10 minus 6, तो मतलब 4y equal to 4, तो मतलब y equal to 4 upon minus, 4 upon 4, तो कटके कितना जाएगा, 1, तो मतलब y कितना जाएगा, 1, इस तरीक से इसको करना होता है, आई बास समझें, अगर चेक कर ना है कि सर, answer सही आए कि नी, तो इन दोनों value को यहाँ put कर दो, यह 10 होना चाहिए, तो देखो ध्यान से, यह कितना है, 3x plus 4y equal to 10, तो 3 into x की जाएगा, 2 plus 4 into y की जाएगा, 1 equal to 10, तो यह कितना जाएगा, 6 plus 4 equal to 10, तो 10 equal to 10 होता है, बिल्कुल होता है, तो इस तरीक से हमारा verify हो गया, और check हो गया, कि मेरे x और y की value सही है, आई बात समझ में, इसी तरीक से आपको exam में करना है, बहुत ज्यादा frequently question आते ही आते है, elimination, substitution, यह कहीं भी लग जाएगा, यह किसी भी chapter में लग जाएगा, कहीं भी इसको solve करना पड़ सकता है, तो अच्छे से समझना ठीक है, को ऐसे भी solve कर देना है, नहीं, question द्यान से देखना, सबसे पहले क्या करना है हमें, कि variable वाले एक तरफ, number वाले एक तरफ, वो कर देना है, तो यहाँ पर ऐसा नहीं है, तो इसको पहले हम ऐसे लिखेंगे, द्यान से देखना, इसको कैसे लिखेंगे, 3x minus 5y equal to, इस minus के 4 को कितना जागा, minus का है, तो उधर जागे, plus, और इसमें क्या है, देखो द्यान से, तो 9x तो ऐसी रहा, इस 2y को इधर ले आओ, तो minus का 2y, इस 2y को, इस 2y को इधर ले क्या हमें, equal to कितना, उधर कितना बचा है, 7, तो यह बन गई मेरी equation, कौन सी equation, standard, तो इसको नाम दे दो, third उधर इसको नाम दे दो, fourth, उससे काम नहीं है, अब इननी पर काम करना है, अब देखना ध्यान से, ध्यान से समझना क्या कर रहा हूँ मैं, तो इसको यहाँ तो इसको, यहाँ पर भी नहीं है, तो 9 बना लो, यह 5 है, ये 2 है, 5 और 2 का यह चैम कितना होगा, 10, 10 बनानने के इसको किसे multiply करूँ 2 से इसको 5 से तो वो calculation लंबी हो जाएगी बजाए इसके कि इसको मैं 3 से multiply कर लेता हूँ इसको भी 3 से और इसको भी 3 से ऐसा क्यों कि है मैंने देख़ो अभी आपको समझ में आ जाएगा calculation असान हो जाएगी थिरी थिरी जा 9x इसको लिख रहा हूँ इसको और minus का 5 तिया 15y equal to 4 तिया 12 यह आ गया और यह equation कौन सी है मेरी इस equation को इसके नीचे लिख देता हूँ 9x इसी को minus 2y equal to 7 किलियर है कोई समस्या मेरी ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अब देखो क्या कर रहा हूँ मैं अब direct इसके sign बदल दो तो यह minus यह कैसा है minus है तो plus और यह कैसा है minus तो कितना आजाएगा ध्यान से देखो इसको ऐसे लिख दिया तो क्या हो गया यह इससे यह कडिया तो माइनस के 15 में से 12 गए तो कितना बचेगा minus का 13 y और इधर कितना बचेगा 12 में से 7 गए 5 तो y equal to कितना आ रहा है 5 upon minus 13 यह minus यहां से 8 के कहा जाएगा यहां तो यह मेरा y आ गया किलिए रहे हैं यहां तक y कैसे निकालना मैंने simple सा है अब y को यहां put कर दो यहां देखो तो putting इसमें putting value of y value of y in equation कौन सी equation equation 2 तो क्या लिखा हुआ है 9x is equal to 2 into y कितना है bracket में minus का 5 upon 13 और यह कितना है यह न पलस का 7 तो इसको solve करते हैं तो 9x equal to कितना हो जगा minus का 10 upon 13 पलस का 7 तो यह कितना जगा 9x equal to minus का 10 अब देखो इसकी multiply इस से तो कितना हो जगा plus का 7 into 13 upon में 13 तो यह कितना जगा 9x equal to minus का 10 plus 13 सत्य 91 upon 13 तो यह कितना जगा 81 upon 13 तो यहां से कितना है 9 तो यह एक्स कितना जगा 81 upon 9 into 30 इस 9 से यह कड़िया किती बारी में 9 बारी में तो एक्स इतना आ गया x equal to 9 upon 30 आई बास समझ में x और y दोनों आ गए दोनों को equation में रखके देखो यहां पे कौन सी है equation यह क्या यहां पे दोनों को यह रखके आंसर आ रहा है बिलकुल आएगा आई बास समझ में तो इस तरीके से इसको करना होता है बहुत simple simple question है लेकिन इसमें calculation गड़बर हो जा करना ऐसा नहीं हो सकता कि आपको समझ में ना है बहुत अच्छे से मैंने explain किया आपको ठीक है no down करो अगला question देखते है question number next देखेंगे fraction वाला है बच्चों को कुछ ना कुछ इसमें problem होती ही है ध्यान से देखेंगे एक मिनट कुछ गला खराब हो रहा है तो देखो इसको करेंगे कैसे ध्यान से देखना fraction वाला है करेंगे कैसे बिल्कुल आसानी से इसके नीचे कुछ नहीं है तो one लगा दो ठीक है 3 into x plus 2 into 2y upon में क्या आएगा द्यान से देखो 2 into 3 2 into 3 equal to कितना minus का 1 कितना हो जाएगा यह 3x plus 4y upon 6 equal to minus 1 अब यह 6 का जाएगा यहाँ पे multiply में तो क्या जाएगा 3x plus 4y equal to minus का 6 इसको नाम देदो अपनी equation 1 ठीक है आया समझ में अब देखो इसको ऐसे लिख लो देखो द्यान से इसको कैसे लिख रहा हूँ मैं इसकी multiply इधर इसकी multiply इधर तो क्या आएगा द्यान से देखना 3 into x minus 1 into y upon 1 into 3 equal to 3 तो यहाँ से कितना जाएगा 3x minus y upon 3 equal to 3 अब यह 3 कहा जाएगा इसे साथ multiply में तो क्या जाएगा 3x minus y equal to 3 3 जा 9 यह हो गई मेरी equation 2 दोनों equation मिल गई आई वास समझ में अब ध्यान से देखो क्या करेंगे simple सा यहाँ पर कितना है plus का 4 y यहाँ पर कितना जाएगा 4 y यह कैसा है minus का by तो क्यों ना इसे को multiply कर दू किसी तरीके से और 4 बना लो तो इस पूरी equation को, इस पूरी equation को क्या कर रहा हूँ? मैं 4 से multiply कर रहा हूँ ठीक है यह होगी मेरी equation 2 4 से multiply किया तो क्या बन गई है देखना द्यान से 4 अंदर जाएगा तो इसकी multiply 4 3 जा 12x minus 4 की multiply इससे तो minus का 4y equal to 36 clear है यह होगी मेरी equation 3 ठीक है आया समझ में यहां था मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए समझ में आ गया होगा अब second और third equation को एक साथ लिख देता हूँ में कैसे लिख रहा हूँ द्यान से देखो यह मेरी second equation है क्या है 3x plus 4y equal to minus 6 और यह क्या है द्यान से देखो 12x minus का 4y equal to 36 clear है यहां तक अब देखो क्या कर रहा हूँ द्यान से देखना इसके साइंग बदलने की ज़रूरत है नहीं बदलने की ज़रूरत है क्यों नहीं है क्योंकि यह already minus में है तो यहां से कितना होगा यह दोनों कट जाएंगे यहां से कितना हैगा 3x plus 12x is equal to minus का 6 plus का 36 कितना आ जागा यह 15x equal to 30 तो x equal to कितना आएगा 30 upon 15 मतलब x equal to कितना आ गया 2 यह x आ गया इस x को इस equation में रख दो यहां पर equation 1 तो यहां पर लिख लो putting value of value of x in equation कौन सी equation in equation 1 तो क्या है 1 equation देखो द्यान से 3 into x कितना आएगा 2 plus 4 into y 4 into y equal to minus ka 6 यहां से कितना जाएगा यह 6 plus 4y equal to minus ka 6 यह 6 यहां से उठके अब खाँ जाएगा इधर तो कितना आएगा 4y equal to minus 6 minus 6 तो 4y equal to minus ka 12 अब यह 4 यहां से खाऍके खाँएगा यहां से ख़टके इसके अपोन में तो कितना जाएगा y equal to minus का 3 आई बाद समझ में तो इस तरीके से इसे हमें करना होता है तो जब भी fraction में आए इस तरीके को follow करना कभी भी आपसे कोभी question गलत नहीं होगा अच्छे से समझ में आ गया एक एक point note down करके लिख लिख लिना यह हमारे चारो question थे जो test book के थे अब इसमें हम world problem करेंगे जो हमें दिवी है आई बाद समझ में note down करो अब world problem करते हैं ठीक है note down करो जल्दी से अब देखो इसको कैसे करेंगे all time favorite question है जामिनर का fraction वाला बहुत important आता है आता ही आता है ठीक है सबसे पहले हम यह समझेंगे fraction क्या होता है fraction का मतलब क्या होता है fraction मतलब जिसमें क्या हो numerator जिसमें क्या हो numerator upon denominator ठीक है denominator fraction का मतलब क्या होता है यही होता है मतलब बचपन से पढ़ते आ रहे हो कि जिसमें numerator हो denominator हो हमें यहां पर numerator और denominator पता नहीं है तो लिख लो numerator क्या होगा let's numerator numerator equal to x or denominator equal to y ठीक है numerator x है और denominator y है अब condition पढ़ते हैं if 1 we added 1 to the numerator अब fraction क्या बने है पहले fraction तो देखो fraction होगया x upon y तो यही कहा रहा है कि if 1 added to the numerator and subtracted 1 from the denominator और fraction reduces to 1 मतलब अगर numerator में से numerator क्या है x इसमें से 1 minus कर रहा हूँ 1 minus नहीं plus और denominator में से 1 minus कर रहा हूँ तो fraction क्या हो जा रहा है reduces to 1 मतलब 1 हो जा रहा है गटके 1 हो जा रहा है आई बास समझ में यहां तक मेरे ख्याल से समझ में आज़ा होगा कोई समस्या नहीं है सर इसको कैसे करेंगे कुछ नहीं करना है इसके निचे कुछ नहीं है तो 1 लगा दो इसकी multiply इदर इसकी multiply इदर तो क्या हो जाएगा यह माइनस का 2 यह बन गई मेरी फर्स्ट एक्वेशन के लिए रहा था अब सेकेंड केस देखो सेकेंड केस को काले पैन से लिख रहा हूँ इट रिड्यूसेज 1 बाइटू मतलब इट इट मतलब क्या फ्रेक्शन फ्रेक्शन बिकम 1 बाइटू फ्रेक्शन क्या हुज़ा रहा है 1 बाइटू कब जब इफ वी एड़ेट 1 टू दा दिनोमिनेटर दिनोमिनेटर की बात करिए निम्रेटर की नी तो अब क्या हो जागा सेकेंड केस में सेकेंड केस देखो ध्यान से सेकेंड केस ठीक है यह क्या कहा रहा है fraction fraction कितना है by numerator upon denominator मतलब x upon y यह कितना हो जा रहा 1 by 2 fraction कितना हो जा रहा है 1 by 2 कब if we add a one to the denominator मतलब numerator को कुछ नहीं बोल रहा है y equal to 1, आई बात समझ में, यह हो गई मेरी equation 2, अच्छे से समझ में आ गया, मेरी ख्याल से सारी चीज के लिए रहे, मिटा देता हूं, क्योंकि आप दोनों equation का काम है, यह चीज आपके काम की नहीं है, क्योंकि यह चीज हो चुकी है, आई बात समझ में, तो यह हो गई equation 1 और य minus y equal to 1, किलियर है यहां तक, इनका भी काम खतम हो गया, इनको भी मैं मिटा देता हूं, है न, क्योंकि जब जगह ही नहीं बचेगी न, बोट पे तो लिखिंगा कैसे, अब यह हो गई मेरी equation 1 और 2, यह हो गई equation 1 और यह हो गई equation 2, क्या करेंगे, simple सा, दोनों को subtract कर देंगे, तो क्या करते हैं, इसका side minus, यह minus है तो plus, और यह plus है तो minus, तो यह क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, इस y से यह y कर दिया, ठीक है, ध्यान से देखना, ध्यान से, x में से 2x करेंगे, तो minus का x, आई बात समझे में, और minus 1, minus 2, और minus 1, मतलब minus का 3, यह minus से minus कर दिया, तो x equal to कितना आ गया x equal to 3 मतलब numerator कितना आ गया x अब इसको equation 1 में put कर दो क्या लेकर आओना है ज्यान से देखो putting putting value of x value of x in equation कौन से equation in equation 1 तो क्या हो जाएगा ज्यान से देखो x minus y equal to कितना है minus 2 सर कैसे करेंगे x कितना है minus 3 तो 3 minus y equal to minus का 2 यह 3 यहाँ से उठके खा जाएगा इधर तो क्या हैगा minus y equal to minus 2 minus 3 मतलब minus का y equal to minus का 5 तो minus से minus कर दिया तो y equal to कितना गया 5 y आगे ना 5 और fraction क्या था मेरा x upon y तो x कितना है 3 और y कितना है 5 तो मतलब यह मेरा final answer है fraction मेरा किया है 3 by 5 बहुत ही ज़्यादा frequently पुछे जाने वाले question में से एक है यह अच्छे से समझना एक एक point जीतना मैंने बताया उसको note down करना बहुत ज़्यादा exam में आता है मतलब मांगे चलो हर साल आता ही आता है आना ही है mandatory question में से एक है तो अच्छे से note down करना एक एक point समझके लिखना वीडियो ना समझ में दुबार से देखना ऐसा हू नहीं सकता कि समझ में ना है अच्छे से लिख लो अगला question देखते है second question world problem का question number next देखेंगे age related problem है एक अलग से मैंने separate video बना रखी है जिसमें सिर्फ age related question ही करवा है तो अगर आपको यहां पर ना समझ में तो वह जाके देख लो उसमें मैंने सारे concept clear कर रखे है ठीक है सारे तरह के question करवा रखे है इसको देखते है test book का question है क्या कह रहा है five years ago नूरी was thrice and was as old as sonu ठीक है वह पांस साल पहरे नूरी जो है वह अपने बेटे की तीन गुना है नूरी की अभी age पता है नहीं पता है sonu की पता है नहीं है तो सबसे पहले इस question में क्या करते हैं ध्यान रखना let's present let's present age of nूरी को क्या मालनी है मैंने x और इसी तरीक से let present age of sonu इसको क्या मालनी है मैंने वाई ठीक है अब normal साथ देखो हिसाब देखो मालनो अभी एक मिल्ट उप्याओ तो देखो क्या करेंगे actually phone आ गया था किसी का ऐसे समझो कि अभी आप 15 साल के हो 2024 में 5 साल पहले मतलब 2019 में आप किते साल के होंगे 10 साल के कैसे निकाला आपने 10 में 15 में से 5 को माइनस कर दिया अब मैं भी हूँ मैं मालो 30 साल का हूँ अभी 2024 में तो 2019 में किते साल का होंगा 25 साल का कैसे निकाला मेरी एस से 5 माइनस कर दिया ऐसा तो नहीं है कि मैं तब भी 30 साल का होंगा मेरी भी तो उमर घटेगी उसी तरिक से इसी को करेंगे पास साल पहले अब लिखेंगे 5 years ago 5 years ago 5 years ago नूरी age कितनी हो जाएगी x-5 और उसी तरिक से 5 years एगो नूरी सन मतलब सोनू कितनी हो जाएगी यह हो जाएगी y-5 अब क्या कह रहा है according to quotient according to quotient यहाँ पे देखो सबसे ज़्यदा बच्चे गलती करते है क्या कह रहा है कि नूरी वाज thrice as old as soon मतलब सबसे पहले इनकी उमर को बराबर लग दो मतलब x-5 is equal to y-5 दोनों को बराबर कर दो अब देखो बीच में मैंने gap छोड़ा है क्योंग एप छोड़ा है अभी आपको समझभाए जाएगा कौन किसके तीन गुना है नूरी जो है वो अपनी बेटी की उमर की तीन गुना है तो तीन यहाँ मल्टिप्लाई करूगी यहाँ अब कई बच्चे यहाँ मल्टिप्लाई करूगे अरे बेखूफ यहाँ मल्टिप्लाई करोगे तो यह और बड़ी नहीं हो जाएगी छोटे को मल्टिप्लाई करते हैं बड़े के बराबर लाने के लिए तो हमेशा इसमें किसमें मल्टिप्लाई करेंगे यहां लिख भी सकते हो हमेशा किसमें multiply करते हैं छोटे में अब इसको solve कर दो तो क्या जाएगा x minus 5 equal to 3y minus 15 3 की multiply इससे 3 की multiply इससे अब क्या होगा इसको इधर और इसको इधर तो क्या जाएगा x minus 3y equal to minus 15 plus 5 तो final कितनी उमर आ गई x minus 3y equal to minus का 10 यह होगे equation 1 के लिए रहे यहां तक अच्छे समझ मैं अब आगे देखो 10 years later अब क्या लिख रहा हूँ 10 years 10 years later ठीक है opposite मतलब opposite नूरी age और sun age ठीक है तो नूरी की age कितनी है भाई अभी x 10 years later अब से 10 सल बाद किते सल के हो जाएगी x plus 10 तो बेटा भी कितने का हो जाएगा x y plus 10 तो मतलब x plus 10 और y plus 10 ठीक है अब क्या लिख रहा हूँ according to question according to question क्या दिया हुआ है ध्यान से पड़ो नूरी will be twice as old as sunoo मतलब नूरी जो है sunoo की दुगनी हो जाएगी तो नूरी की age कितनी है x plus 10 is equal to y plus 10 किस में multiply करेंगे सिंपल सा मैंने बताया था वीडियो के starting में हमें इसाथ छोटे में multiply करते हैं तो छोटा कोन है इसमें 2 की multiply इसको खोल तो अब x plus 10 equal to 2y plus 20 क्या करेंगे y को इधर 10 को इधर तो क्या जाएगा डिरेक्ट लिक देता हूं x minus 2y equal to 10 यह होगी equation 2 कि लिए यहां तक मेरी ख्याल से बिल्कुल समझ में आ गया होगा अब क्या करेंगे ध्यान से देखेंगे ठीक है हो गया इतना है ना equation कोन से है मेरी पहली और दूसरी है ठीक है पहली equation क्या है मेरी पहली equation क्या बनी मेरी ध्यान से देखो x minus 3y equal to minus 10 और दूसरी क्या बनी x minus 2y equal to 10 क्लिए यहां तक अब ध्यान से देखना इतना कर लिया मेरा काम हो गया क्यूंकि main यही चीज ֹी इस में समझने वाली ठीक है अब देखो ध्यान से अब इसमें च्या करेंगे direct minus कर जितते हैं घ है क्योंकि X X कर जाए घर तो यह मांश्च 2 मेंस यह मानस है तो प्लस और यह प्लस है तो मैंश्च मांश्च 10 मतलब मैंस का 20 तो यहां से य कितना जाएगा ट्वंटि आई बार समझ में क्यों लडका कितने साल का है 20 साल का अब पहलीन पूट कर दो यह मेरी पहली एक्वेशन थी तो लिखो putting putting value of y value of y in equation कौन ची in equation 1 इस वन इमें तो क्या है यह x-3y equal to minus 10 तो यहां से देखो x x तो निकालना है मैं minus 3 into y कितना है 20 equal to minus 10 तो कितना आजाएगा x-60 equal to minus 10 अब ये minus 60 उधर जाएगे क्या हो जाएगा पलस का मतलब x equal to minus 10 पलस का 60 तो x equal to कितना आजाएगा 50 कितना आगया भाई मतलब नूरी कितने साल की है 50 साल की और लड़का कितने साल का है 20 साल का आई बस समझ में अब इसकी condition verify करवा लेते हैं मतलब नूरी कितने लड़के नूरी कितने की है 50 और लड़का कितने साल का है 20 साल का आई बस समझ में अब देख लेते हैं कि answer सही है की नहीं चेक कर लेते हैं तो 5 साल पहले अब से मतलब ये जो इनकी presentage है है ना 5 साल पहले ये कितने साल की रही होगी 5 माइनस कर दो तो 50 माइनस 5 इकोल टू 45 और लड़का कितने कार आओगा 20 माइनस 5 इकोल टू 15 क्या ये इसका 3 गुना है बिल्कुल देख लो 15 मंजा 15 तिर्या 3 गुना है अपने बेटे की बिल्कुल है दूसरा condition satisfied कर लो देखो क्या है 50 50 प्लस 10 और ये कितना हो जागा 60 और ये कितना है 20 प्लस 10 मतलब 30 अब इसको काट लो देखो तो 1 और 2 क्या ही इसका दूगना है बिल्कुल है आई बस समझ में तो मतलब मेरा आंसर सही है तो इस तरीके से स्टेप बाइज स्टेप हम इसे सोल करेंगे सिंपल ता कोसन था अराम से किके स्टेप लिखना आंसर आगयागा बहुत सिंपल कोसन था कोई मुस्किल नहीं था समझ में आगया होगा नोट डाउन कर लो अच्छे से अगला कोसन करते है वर्ल्ड प्रोब्लम का नोट डाउन को लो इसको आप अल्टिमेट कोसन ठीक है बहुत ही जबरदस कोसन 99.9% बच्चे इस कोसन को गलत करेंगे और गलत समझेंगे देखो ध्यान से कोसन क्या कहा रहा है सबसे पहले ध्यान से समझना मैं आपको इसमें थोड़ी बेसिक चीज बता देता हूँ स्टेंडर्ड फोर्म जो होती है स्टेंडर्ड फोर्म ओफ टू डिजिट नंबर टू डिजिट नंबर इसकी स्टेंडर्ड फोर्म क्या होती है ध्यान से देखो नो इसके standard form होती है 10x पलस y ठीक है जहाँ पे y जो होता है y होता है हमारा unit oblique once place या digit ठीक है y क्या होता है मेरा unit या once place या digit उसी तरीक से x क्या होता है 10th place या digit ठीक है और जो number होता है number वो number जो होता है वो number क्या होता है वो होता है 10x पलस y और जहाँ पे x और y क्या होता है x और y जो होता है वो होता है digit ठीक है digits के लिए रहे या तक अब question पढ़ो क्या क्या रहा है ध्यान से ये सारी बात लिख लेना अगर समझ लिया तो इसके जैसे कैसा भी को सुनों आप कर लोगे हमें क्या क्या रहा है देखो यहां पर दियान से देखो यहां पर यहां पर लिख देता हूँ according to question मतलब क्या दिया हुआ है x plus y equal to 9 यह हो गई equation 1 अब second case में क्या कह रहा है also क्या लिखा है दियान से देखो also also nine times these number मतलब number क्या है यह देखो number इसका nine time मतलब number का number का nine time ठीक है यह होगा equal to यह किसके पराबर है is twice the number twice उसके बाद पढ़ो twice the number obtained by the order of the digit obtained by reversing the order of the digit मतलब जो यह number है इसको reverse कर रहा हूँ reverse मतलब यह यहां और यह यहां तो यह क्या होगा 10y plus x यह है reverse order क्या है यह reverse order ठीक है तो यह जो equation है original number उसका no गुना क्या हो जा रहा है digit को reverse कर दे रहे है उसका दुग ना मतलब क्या हो जागा 10y plus x यह चीज समझ में आई के नहीं बहुत ही जबरदसक होसन है आया समझ भे अब क्या करेंगे अंदर भेज दो इसको तो यह कितना जागा 90x इसकी multiply से plus 9y equal to 20y plus 2x के लिए रहे हैं तर मेरी ख्याल से समझ में आ गया होगा यह मिटा देता हूँ यह लिख लिया होगा आपने इसका कोई काम नहीं है अब देखो आगे अब उसको solve करते हैं तो x वाल एक तरफ y वाल एक तरफ मतलब 90x minus 2x equal to 20y minus 9y ठीक है कितना जागा यहां से 88x equal to 11y अब यह 11 खा जागा दिवाइड में तो 88x upon 11 equal to y यह कड़िया इससे तो कितना जागा 8x equal to y एक यह बन गई यह होगा equation 2 के लिए रहे हैं यहां तक अब क्या करेंगे equation 1 से 2 से equation 1 में value रख देंगे तो equation 1 क्या है यहां पर लिख लेता हूँ x plus y क्यूंकि उसको मुझे मिटाना है 9 यह है मेरी equation 1 ठीक है कि लिए रहे हैं तक तो अब ध्यान से देखना क्यूंकि बच्चा इसको आधे हदूरे में करेगा और आधा ही अधूरे समझेगा ध्यान से देखना पूरा question कैसे हो गाई है बहुत ही प्यारा और बहुत favorite question है अब मैं क्या कर रहा हूँ देखो 9x equal to 9 तो x equal to कितना आजएगा 9 upon 9 कट गया मतलब 1 तो x equal to कितना आगया 1 x 1 आगया अब बापस से x को equation इसमें रख रहा हूँ मैं किसमें 2 में तो यहाँ देखो putting putting value of x in equation कौन सी equation equation 2 तो क्या है 8 into x कितना है 1 equal to y तो मतलब y equal to कितना आगया 8 आई बापस समझ में x और y दोनों आगया मिटा देता हुए है ना तो ध्यान से देखना x कितना आया 1 x equal to 1 और y equal to 8 अभी solve नहीं हुआ हमसे number पूछा है तो number क्या था हमारा देहां से देखो number था हमारा number equal to number क्या था हमारा 10x plus y तो यहाँ पर value रख दो 10 into x कितना है 1 plus y कितना है 18 तो कितना आजाएगा यह 10 plus 8 मतलब 18 इस number को reverse करो reversing number क्या हो जाएगा तो देखो reversing क्या हो जाएगा reversing number यह कितना हो जाएगा 81 क्या यह इसका देखो अब इसको 9 जे काट रहा हूं तो 9 2 जा और 9 7 9 9 जा क्या यह इसको 2 और 9 है बिल्कुल है देखो यहां पर क्या लिखा है 9 times और यहां क्या लिखा है twice मतलब दुखना तो दोनों एक दूसरे के वह हैं बिल्कुल है आया समझ में तो इस तरीकी से इस question को करना होता है बहुत ही प्यारा बहुत जबर्दस question था अच्छे से समझ में आया है मेरी ख्याल से समझ में आगया होगा नोट डॉन को लेना ultimate question था यह नोट डॉन करो अगला करते है ठीक है question number next देखेंगे बहुत ही जबर्दस question है ठीक है मिना went to bank to withdraw rupees 2000 कोई मिना नाम की लेडिज है वो बैंक गई उसने 2000 रुपे निकाले ठीक है see ask the cashier to give her rupees 50 and 100 रुपे note भाई उसने cashier को बोला कि मुझे सिर्फ 50 और 100 रुपे के note दो ठीक है रुपीज नोट नोट बी एक्स 50 रुपीज के note सो क्या माल लिए मैंने एक्स उसी तरीक से 100 रुपीज नोट बी वाई ठीक है भाई ऐसे समझो कि 50 के 5 नोट है तो कैसे कितने पैसे हुए वो 50 इंटू 5 मतलब 250 ठीक है यह तो तब है जब मैंने बता दिया अब मीना को तो पता नहीं उसकी भाई हमें भी नहीं पता कि 2000 रुपे में कितने 50 के कितने 100 के होंगे तो कितना जागा 50 X प्लस 100 Y इकोल टू 2000 के लिए रहा तक यह होगे इक्वेशन वन अब सेकेंड केस देखो मीना गोल 25 नोट 25 नोट मतलब ऐसे मालनो 50 के 10 नोट और 100 के 15 नोट तो टोटल 25 नोट मिले उसे ठीक है इस तरीक से तो मैं उसको बता देता हूं टोटल लेकिन यह हारे पास नोट कितने हैं X और Y मतलब क्या है एक्स प्लस Y दोनों को मिला के मतलब नोट दोनों के नोट को मिला के कितने हुए 25 यह होगे एक्वेशन सेकेंड यह समझ में आई की नहीं सबसे पहले समझना जिरूरी है करेंगी तो बाद में ठीक है अब करेंगी कैसे दिखन से देखो हमें सब्सक्राइबंकर पर चाहँ सब्सक्राइबór और यहाँ पर भी इंटू 50 कर दिया तो इससे क्या हो गई equation क्या बन गई मेरी देखो ध्यान से यह बन गई मेरी 50x plus 50y equal to इसकी multiply करेंगे तो 25 125 1250 यह हो गई मेरी equation second आई बास समय में second नहीं third यह हो गई equation third second तो यही वाली है simple से कौन सी है second यहाँ पर लिख लो x plus y equal to 50 x plus y equal to कितना 25 यह है मेरी second equation आई बास समझो है अब क्या करेंगे दोनों equation में elimination लगाएंगे तो दोनों equation को लिख लेते हैं पहली क्या है 50x यह बनी 50x plus 100y equal to कितना है 2000 और यहाँ पर कितना है 50x plus 50y equal to 1250 ठीक है क्या करेंगे simple साहे as usual यह minus यह minus यह minus कट गई यह दोनों तो देखो ध्यान से 100 में से 50 गए 50y और यहाँ से कितना बचेंगे 750 किलिए रहे यहां तक मेरे ख्याल से समझ में आ गया हुआ कोई दिक्कत नहीं है अब क्या कर रहा हूं मैं इसको मिटा रहा हूं क्यूंकि काम को गया तेक है यहां देखो यह जा Pत ट्यक है टो क्या है मेरे पास 50y कितना 750 तो यहां से the equal to कितना जाएगा 750 upon 50 जीरो से 0 कर दिया और यहां से the equal to कितना जाएगा 15 15 75 मतलब 100 के नोट कितने है 15 उसको रख दो equation 2 में तो यहां से क्या लिख रहा हूँ है putting putting value of y value of y in equation in equation 2 2 क्या है x plus y equal to 25 तो यहां से क्या लिख रहा हूँ x plus y कि जागे कितना आएगा 15 equal to 25 तो यहां से कितना आजाएगा x equal to देखो जहां से x equal to 25 minus 15 मतलब x equal to 10 यह 15 कहां चल जाएगा उधर x equal to कितना आगया 10 मतलब 50 के कितने नोट है यहां पे मिटा के लिख देता हूँ 50 के नोट तो है by 10 और 100 के कितने नोट है 15 आई बाद समझ में clear है अब दोनों को जोड़ के देखो 25 हो रहे हैं बिलकुल हो रहे हैं दोनों को equation में put करके देखो पहली वाली में तो देखो पहली वाली equation क्या थी मेरी द्यान से देखो इसको मिटा देता हूँ क्यों क्योंकि मेरा यह काम हो गया पहली equation क्या थी मेरी 50 x plus 100 y equal to कितना 2000 यह 2000 आना चाहिए यह वाला तो देखो 50 into x कितना है 10 plus 100 into y कितना है 15 तो यहां से कितना जागा 500 plus 1500 दोनों को add गिया तो कितना जागा 2000 और यह किसके equal है 2000 के मतलब हमारा आंसर सही है आई बात समझ में तो इस तरीक से इस question को करना होता है बहुत जवर्दस बहुत प्यारा question था ultimate question था एक्जाम में आया हुआ question है अच्छे से note down करना एक एक point समझ के लिखना ना समझ में है दुबार से देखना वीडियो को बिल्कुल समझ में आ जागा ऐसा हो नहीं सकता कि समझ में ना है आई बात समझ में note down कर लो अगला question करते है लास्ट question ठीक है and additional charge for each day और each day का क्या additional charge सरीता paid rupees 27 for a book kept for seven days ठीक है अब देखो सरीता मैं समझा देता हूं जैसे सरीता है ठीक है और susi है s u s y susi ठीक है क्या question नहीं है द्यान से समझो यह यह कह रहा है ठीक है कि भाई कित्ते दिन होते हैं Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और Sunday ठीक है इसी तरीक से यहां पर भी Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और Sunday यह कह रहा है कि शुरू के तीन दिन के लिए मतलब यह तीन दिन जो है इसके लिए तो fixed charge है चाहिए कुछ भी हो जाए वो fixed charge मैं लोंगा ही लोंगा ठीक है और extra जितने भी दिन रख रहे हो उस दिन दिन ले रहा हूँ जैसे आपने दो दिन रखे तो दो दिन के charge जो होंगा फिर तीन दिन रखे तीन दिन चार दिन रखे चार दिन आई बास समय है तो सरीता ने क्या प्लस बाकी के जो ये चार दिन है, ये चार दिन तो उसने variable है और चार दिन का बेरियबल का कितना है y इन दोनों को मिला कि उसने कितने रुपे दिये 27 यह समझ में आया कि नहीं यह जरूरी है समझना तभी कोसन आपको समझ में आएगा सर यह कैसे लिखा भाई तीन दिन का फिक्स है ना फिक्स को मैंने क्या मान लिया तो इसके क्या हो जाएगा एक्स प्लस 2y इकोल टू कितना कितना दिया है कितने पैसे दिये 21 यह हो गई equation 2 समझ में आया कि नहीं यह समझ में आ गया मतलब कोसन हो गया आया समझ में अब बस कुछ नहीं करना है दोनों को सोल करना है यह मिटा दिया मैंने ठीक है और यह भी equation क्या है मेरी देखो द्यान से X प्लस 4Y इकोल टू कितना है 27 और वहां पर कितना है X प्लस 2y इकोल टू 21 कैसे करेंगे द्यान से दिखो सिंपल चाहिए इसको कैसे करेंगे यह माइनस ये minus और ये minus तो क्या आया द्यान से line खीज देते हैं देखना द्यान से इस x से तो ये x कर दिया 4 में से 2 गए 2y ठीक है 2y क्यूंकि पलस का है और ये minus का है 27 में से 21 गए मतलब 27 में से 21 गए तो किताव चेगा 6 मतलब क्या जाएगा 2y equal to 6 तो मतलब y equal to तीन यह समझ मैं है सर सिक्स डिवाइड में चला जाएगा तो मतलब इच दे का डे के चार्ज कितना है वाई मतलब तीन रुपे और इसको रख दो तो यहां पर लिख लो पुटिंग वैल्यू ओफ वाई वैल्यू ओफ वाई इनधस इनक्वेसन का य Jew से टो एक्वेसन कितनी है तो क्लाज टो इन्टो वाई कितना है साइब थरी एकल टू的人 राजा यहां से कितना जाएगा? x plus 6 equal to 21. मतलब क्या जाएगा? x equal to 21 minus 6 मतलब x equal to 15. आया समझ मितलब fixed charge का कितना है? fix mandate 20 रूपे और variable कितना लेगा है? हर दिन का 3 रूपे तो इसको करके देख लेते हैं क्या मेरे answer सही है तो देखो check कर लेते हैं equation में put करके देखते हैं इस वली में ये मिटा देता हूं बस x और y याद रखना तो देखो जहांसे x और y याद रखना बस यहाँ पर रख के देखते हैं x कितना है देखो x आया 15 प्लस चार इंटू वाई कितना यह तीन इकॉल टू कितना 27 आना चाहिए तो यहाँ देखू 15 प्लस 12 किकल टू 27 तो 27 होता है बिल्कुल होता है मतलब मेरा आणसर सही है तो अच्छे से देखना बहुत अच्छे से बहुत सलोली सलोली मैंने बहुत प्यार से आपको समझाया है यह चेप्टर एक एक कोशन करवाए हैं जितने टाइप के कोशन ते सारे करवाए हैं फिर भी अगर कोई कोशन रहे गया तो भूल चुक माफ कर देना ठीक है पहली बार इतने अच्छे से डिटेल में लोंग लेक कि आपने मेरे एक कोशन वीडियो बहुत अच्छे से देखिए होगी तो अच्छे से देखना मिलते अंगली वीडियो में बहुत प्यारे कोशन के साथ और नई चैप्टर के साथ तब तक के लिए बाई-बाई दोश्तो अब देखो पेयर ओफ लीनेर कोशन की अब हम थिय और अपरोटन कि यह अपने आप में बताते हैं कि मुझे शोलंट कैसे करना है तो ज्यादा देदा करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और कोशन देखते वह रहा है ठीक है बिल्कुल आरहम से पढ़ेंगे लाइंट लाइं जैसे मेंस्ट कर रहा हूं ठीक है और फ् छिसमें निमरेटर हो यह दिन्यूमिनेटर हो जैसे कि आ लिकराूँड वन बै टू, यह भी फ्रेक्षिन है, तो इसको बोलत het Ч अब यहाँगोएं पे हमें फ्रेक्षिन तो पता नहीं है, तो हम क्या करेंगे ध्यान से देखना सबसे पहले क्या लिखेंगे हम let's ध्यान से समझना let's numerator numerator को कुछ मान लेंगे क्या मान लेंगे जी X और Y let's numerator equal to X और denominator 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 equal to Y ठीक है अब question पे आ जाते हैं क्या कहा रहा है of fraction become मतलब ये जो fraction है हो जाएगा fraction अब मेरा क्या हो गया fraction हो गया मेरा X upon Y ठीक है यह मेरा fraction हो गया अब वो यह क्या रहा है 10 यह जो fraction है यह क्या हो जा रहा है 9y2 मतलब क्या लिखेंगे आप fraction तो मतलब X upon y is equal to 9 upon 11 यह फ्रेक्षं 9 upon 11 हो जा रहा है कब if 2 is added इस लाइन को पड़ो if 2 is added to both the numerator and denominator मतलब दोनों में में क्या add कर रहा हूं 2 तो देखो दोनों में 2 add कर देते हैं तो इस लाइन को बढ़ा कर देते हैं और इसमें भी 2 add किया और इसमें भी यहां तक समझ मैं है मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अब cross multiply यह इधर और यह इधर तो क्या आजाएगा 11 into x plus 2 equal to 9 into y plus 2 अब 11 को अंदर भीजो तो कितना आजाएगा 11x plus 11 into 2 is equal to 9y plus 9 into 2 किलियर है यहां से क्या आजाएगा 11x plus 22 is equal to 9y plus 80 किलियर है अब variable वाले एक तरफ और number वाले एक तरफ तो कितना आ रहा है 11x minus 9y is equal to 18 minus 22 तो यहां से कितना आजाएगा 11x minus 9y equal to minus का 4 यह होगी मेरी equation 1 किलियर है यहां तक सारी चीज़े समझ में आगे होगी अब आगे देखो क्या कह रहा है ध्यान से देखो यही देखो यह समझ लिए यह हुआ आपने अच्छे से यह मिटा देता हूँ मैं अब देखो line से line वाइस पड़ेंगे क्या कह रहा है इफ यदि अब नई condition है यहां पर fully stop हो गया if 3 is added to both the numerator and the denominator मतलब किस में fraction में कौन से fraction में x upon y में x upon y में मैं क्या add कर रहा हूँ 3 तो plus का 3 उपर भी और plus का 3 नीचे दी तो यह become मतलब यह कितना बन जा रहा है 5 upon 6 5 upon 6 ठीक है यह चीज़ समझ में आई कि नहीं अब सेम होई काम यहां करेंगे cross multiply यह इधर यह इधर तो क्या आएगा 6 into x plus 3 is equal to 5 into y plus 3 ठीक है अब इस 6 को नदर multiply करेंगे तो 6 into x plus 6 into 3 is equal to 5 into y plus 5 into 3 तो यहां से कितना आजाएगा 6x plus 18 is equal to 5y plus 15 अब क्या करेंगे वह इधरियेबल वाल एक तरफ नंबर वाले एक तरफ तो क्या आजाएगा 6x minus 5y is equal to 15 minus 18 तो यहां से कितना आजाएगा 6x minus 5y equal to minus 3 यह होगी मेरी equation 2 किलियर है यहां तक मेरे ख्याल से कोई समस्था नहीं होनी चाहिए यह बहुत सिंपल सा था अब इसको मिटा देते हैं आपकी book का है test book का question है नोट डाउन कर सकते हो चाहिए तो दीख भी सकते हो अब देखो यह दोनों equation आगए मेरे पास अब हम इसमें elimination या substitution लगाएगे दोनों equation को यहां पर फिर से लिख लेता हूँ सांती से तो केतना है 11x 11x minus 9y equal to 4 और इधर से केतना आ रहा है 6x minus 5y equal to minus का 4 और यह minus का 3 किलिए रहे अब क्या करेंगे दिखाल से देखो इस equation को मैं किसे multiply कर देता हूँ इस पूरे को मैं multiply कर देता हूँ 5 से तो इधर भी multiply होगी 5 से ठीक है और इस equation को मैं multiply कर देता हूँ 9 से तो इधर भी multiply होगी 9 से ठीक है तो अब क्या हो रहा है दिखो दिखो यह कितना जाएगा 5 into 11 तो इसकी multiply से तो कितना जाएगा 55x minus 9,5 45y minus 5,20 ठीक है और इसी तरीक से यह कितना आएगा दिखो दिखो दिखान से यह कितना आएगा इसकी multiply करेंगे तो नोचिक 154x minus 45y equal to minus का 27 के लिए रहे अब क्या करेंगे दिखो दिखो दिखान से sign change तो sign change करेंगे तो यह line खीज़ दी मैंने ऐसे यह ऐसे यह line खीज़ दी और sign change तो यह minus यह minus है तो plus और यह minus है तो plus ठीक है क्या होगा आप दिखान से देखो 55 में से 54 गए तो कितना बचा एक्स और यह पूरा क्या होगा यह cut जाएगा क्योंकि यह plus minus और इधर से कितना आएगा 20 में से plus का 27 गए 7 तो x आगया मेरा जी 7 किलिए रहे यहां तक x कितना आगया 7 x को अब equation 1 या 2 खहीं पर भी रख दो तो मैं क्या लिख रहा हूँ putting value of x value of x in equation 1 1 में रख दो या 2 में रख दो खहीं से भी आनतर आएगा तो 1 में ही रख देते हैं तो 11 into x कितना आया 7 minus 9y equal to minus का 4 तो यह कितना जाएगा 77 अब देखो 9y को इधर और 4 को इधर तो minus का है तो इधर आगे कितना जाएगा minus का है तो इधर आगे 4 plus का और 9y उधर तो यहां से कितना जाएगा 81 equal to 9y तो यहां से कितना जाएगा 81 upon 9 equal to y 9 is equal to y 9 आई बस समझ में अब satisfied करवा लेते है fraction मेरा क्या बन गया अब fraction क्या हो गया fraction कितना हो जागा numerator कितना है 7 और ये कितना है 9 अब इसको condition satisfied कर लेते है दोनों में 2 add करके क्या ही ये वो हो रहा है तो करके देख लो अबना answer चेक करने का तरीका है if 2 is added तो दोनों में अगर मैंने plus का 2 add किया तो ये क्या बन गया उपर 9 upon 11 मतलब मेरा answer सही है second वाला भी check कर लो चाहे हो तो दोनों में क्या add कर रहे है देखो ध्यान से यहाँ पे तो 7 upon 9 दोनों में क्या add कर रहे है 3 तो 3 add करके कितना चाहिए 5 by 6 तो देखो दोनों में 3 add करो तो ये भी 3 और ये भी 3 तो ये कितना हो गया देहान से देखो ये हो जाएगा 10 upon 12 दोनों किसे का track 2 से तो ये 5 जा 2 5 जा और ये 2 6 जा तो ये answer सही है तो दोनों answer satisfied हो गए इस तरीकी से इस question को किया जाता है बहुत ही प्यारा और बहुत जबरदस question है ये पूरा well explained किया है मैंने एक एक point आपको बहुत detail में समझाया अच्छे से देखना ऐसा हो नहीं सकता कि समझ में ना है ना समझ में आए ऐसा संभवी नहीं है अगर एक percent फिर भी अगर ना समझ में आए तो दुबारा से देखना आपको जरूर समझ में आजेगा अच्छे question है बहुत frequently आते हैं ये जाम में अच्छे से देखना और डूड़ी अच्छी लगे और fraction become 1 by 3 when 1 is subtracted from the numerator यहां तक एक statement हो गई तो हमें पता है fraction क्या होता है fraction होता है fraction का मतलब क्या होता है जिसमें numerator हो हाँ ना and denominator हो numerator upon denominator यहां तक मेरी ख्याल से कोई दिक्कत नहीं है fraction क्या होता है जिसमें numerator हो और denominator हो यहाँ पर numerator पता नहीं हमें तो क्या करेंगे let's numerator numerator equal to x numerator को क्या मान लिया x और denominator क्या हो जाएगा denominator denominator को क्या मानेंगे y यहाँ तक यह सब चीज में लिखना है अब क्या कहा रहा है fraction become 1 by 3 fraction क्या है fraction हमारा x upon y यह क्या हो जा रहा है 1 by 3 कब when 1 is subtract from the numerator मतलब numerator में से क्या कर रहा है जब 1 को subtract कर रहा है अई बाद समझ में clear है अब इसको cross multiply कर दो तो यह इधर यह इधर यह पूरा तो कितना हैगा 3 into x minus 1 equal to 1 into y तो इधर से कितना जाएगा 3x minus 3 equal to y y को इधर और 3 को इधर तो कितना हो जाएगा यह 3x minus y equal to 3 यह होगई equation 1 clear रहा है यहां तक मेरी ख्यालते कोई समस्या नहीं होगी अच्छे से अब दूसरा देखो second case and it's become it's मतलब यह fraction fraction x upon y यह क्या हो जा रहा है it becomes कितना है 1 by 4 कब when 8 is added to the denominator denominator मतलब 8 add कर रहे है denominator में आई बाट समझ में अब क्या करेंगे same वो इधर यह इधर तो यह कितना हो जाएगा 4 into x is equal to 1 into y plus 8 तो यहां से कितना जाएगा 4x equal to y plus 8 अब x y को इधर तो कितना जाएगा 4x minus y equal to 8 यह क्या हो गई भाई यह हो गई मेरी equation 2 किलिए रहे अब क्या करेंगे 1 and 2 को दोनों को simple सा वो कर देता हूँ subtract क्योंकि दोनों जाएगा 1 और 1 है तो यहां क्या लिखवा है 3x minus y equal to 3 और इधर कितना है 4x minus y equal to 8 ठीक है यह लिख दी दोन equation अब क्या कर रहा हूँ दियान से देखना दोनों को minus कर देता है ठीक है तो यह पूरी line खीज दी ऐसे और यह minus यह minus है तो plus और यह minus तो देखो कितना है direct यहां से इस y y से तो यह y कर दिया 4x में से 3x गए तो क्या बचा x और यहां से 8 में से 3 गए 5 तो x आजा मेरा कितना 5 x को यहां put कर दो equation 1 में putting putting value of x value of x in equation 1 तो 1 में क्या है देखो यहां पर रख दो इसमे तो क्या लिख हुआ है 3 into x minus 3 equal to y तो यहां से कितना है 3 into x कितना है मेरा 5 minus 3 equal to y तो यहां से कितना आ जाएगा 15 minus 3 equal to y तो y equal to कितना है 12 तो x और y दोनों हां गए fraction क्या माना था मैंने यह रहा fraction मेरा था यहां पर कितना हो जाएगा numerator numerator कितना है x माना था तो x कितना है 5 और y कितना है 12 तो यह मेरा fraction है आई बस समझ में 2020 में तीन नमर गाया हुआ है बहुत सिंपल सा question था जैसे step by step मैंने किया ऐसे ही आप exam में करना बिलकुल आपसे solve हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है बस patience बना के रखना तसली से के step लिखना जैसे मैंने लिखे जरूर आंसर आए नमपे question number next देखेंगे बहुत ही जबर्दस और बहुत प्यारा question है करीं जैसे दिहान से देखो the sum of numerator and denominator of a fraction is 13 हमें पता है जी fraction क्या होता है fraction होता है जिसमें क्या हो जिसमें numerator हो और denominator हो जिसमें numerator हो और अपोन में denominator हो ठीक है denominator ठीक है यह तो हमारा fraction होता है जिसमें numerator हो या denominator हो अब हमें ना तो numerator पता है ना denominator पता है तो करींगे कैसे let's let's numerator numerator equal to x और denominator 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 इकोल टू य तो fraction क्या हो जाएगा मेरा x अपोन y यहां तक समझ में आया है अब क्या कहा रहा है the sum of numerator and denominator मतलब sum numerator और denominator मतलब x प्लस y का sum कितना गया हो है 13 तो यहां से कितना जाएगा x प्लस y equal to 13 यह हो गई मेरी equation 1 के लिए रहा है यहां तक कोई समस्यानी होनी चाहिए बहुत सिंपल तरीके से बने समझाने की कोशिश की है अब आगे देखू if the denominator is increased by 2 मतलब क्या है fraction यही fraction है x upon y if the denominator तो denominator का है y इसको मैं 2 से increase कर दे रहा हूँ तो यह मैंने प्लस का 2 बढ़ा दिया तो fraction कितना हो जा रहा है reduces to मतलब 2 by 3 यह चीज़ समझ में आई कि नहीं यह समझना बहुत ज़रूरी है आगे समझ में अब क्या करेंगे cross multiply यह इधर और यह इधर तो यह कितना जाएगा 3 into x is equal to 2 into y plus 2 तो यहार से क्या आएगा 3x equal to 2y plus 4 यह 2 की multiply से इस 2 की multiply से अब क्या करेंगे 3x इस 2y को इधर tx minus 2y equal to 4 यह बन गई मेरी equation 2 यहां तक मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अब क्या करेंगे देखो ध्यान से हो गया इसको मैं 2 से अगर multiply कर दूं तो यहां पे y का option 2y है और यहां पे भी 2 आ जाएगा तो मेरा काम हो जाएगा तो मैं क्या कर रहा हूं इसको इस 2 से multiply इधर और 2 से multiply इधर तो यह क्या बन जाएगा मेरा ध्यान से देखो यह बन जाएगा मेरा 2x plus 2y equal to 26 कि लिए रहा है यहां तक इसको नाम लिख दो equation 3rd क्या लिख दिया मैंने इसको 3rd कि लिए रहा है यहां तक अब क्या कर रहा हूं देखो 3rd second को मैं add कर दे रहा हूं क्या कर रहा हूं मैं add कर दे रहा हूं ठीक है ध्यान से देखो तो लिख रहा हूं मैं यहां पर adding equation कुन सी adding equation 2 and 3 2 and 3 को add कर दे रहा हूं तो LHS LHS के साथ RHS RHS के साथ तो 2a 3x minus 2y plus यहां से कितना आएगा 2x plus 2y is equal to इधर कितना है 4 plus 26 के लिए रहा है यहां तक अब देखो 2y से 2y कर दिया 3x और 2x मिलके कितने हो गए 5x equal to महां पर कितना आजाएगा 30 अब यह 5 कहां जाएगा divide में तो यहां से x कितना आजाएगा 5 5 नहीं 6 x कितना आएगा 6 पंजे 30 होता है न 6 x आगया मेरा 6 के लिए रहा यहां तक कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अब x को बापस मैं कहां रख रहा हूं equation 1 में तो यहां पर लिए देखता हूं इसमें तो मैं क्या लिख रहा हूं putting putting value of x value of x in equation 1 equation 1 कुम से मेरी यह वाली मतल x plus y equal to 13 x कितना निकला मेरा x आ रहा है 6 यहां देखो 6 है न तो 6 plus y equal to 13 तो यहां से कितना आएगा y equal to 13 minus 6 मतलब y equal to 7 x और y दोनों आ गए अब हमसे fraction पूछा है तो fraction ही तो मेरा x और y है तो x की जगे कितना लिख दूँगा मैं x की जगा लिख दूँगा मैं 6 और y की जगे 7 तो यह मेरा fraction है जो answer है आई बात समझ में बहुत simple बहुत भी प्यारा जबरदस question था बहुत frequently यह question आते है जाम में प दो भी जाके देखो बहुत ही अच्छे question है अच्छे से देखना वीडियो अच्छी लगे तू लाइक अच्छे कोशन के साथ इसको लोड़ डाउन करो तब तक आप लो of the numerator and denominator of a fraction is four more than twice the numerator इस लाइन को समझना बहुत ज़रो हुई है यह इस लाइन को बिना समझे यह वाली four more than twice the numerator ठीक है तो पहले question लिख लेते है कि भाई fraction क्या होता है अपना fraction होता है fraction जिसमें क्या हो numerator numerator और denominator ठीक है इसी को तो fraction बोलते है denominator ठीक है अब यहाँ पर numerator भी नहीं पता denominator भी नहीं पता तो हम क्या कर रहे है let's let's numerator numerator equal to x or denominator denominator equal to y ठीक है तो fraction क्या हो जागा x upon y ठीक है अब देखो क्या कह रहे है जहां से समझना the sum of the numerator and denominator numerator क्या है x और denominator क्या है y इन दोनों का जो सम है मतलब x plus y is equal to कि इसके बराबर हो रहा है of a fraction is four more than twice the numerator इसका मतलब समझो कि four more than twice the numerator मतलब जो numerator है उसके दुगना numerator का दुगना और उससे भी चार ज़्यादा है यह चीज समझ में आई की नहीं यही इस question में main important चीज है अच्छे से समझो देख लो एक बार कि क्या कहा मैंने और क्या लिखा हुआ यह यह अगर समझ में आएगा तो आपसे question होगा नहीं आई बार समझ में अच्छे से clear अब देखो क्या कह रहा है अब इसको solve करते हैं तो x इस पूरे को इस पूरे 2 को उठाके यहां लेता हूँ मैं तो क्या हो जाएगा x plus y minus 2x equal to 4 यहां से कितना जाएगा y minus x equal to 4 यह होगी मेरी equation 1 अब क्या कह रहा है second case if 3 is added to both the numerator and denominator मतलब numerator x है और denominator y है इन दोनों में अगर मैं 3 add कर दो 3 तो यह fraction कितना बन जा रहा है एड़ देयर रिशो बिकम टू रिशो 3 मतलब रिशो कितना हो जा रहा है 2 upon 3 actually ratio में यह x भी लगाता है ठीक है लेकिन यह x x यहां कट जाएगा तो 2 upon 3 बचेगा अगी बास समझें find the fraction तो क्या करेंगे इसकी multiply इधर इसकी multiply इधर तो कितना जाएगा 3 into x plus 3 is equal to 2 into y plus 3 अब क्या करेंगे 3 को अंदर बिजो तो 3x plus 9 is equal to 2y plus 6 अब क्या करेंगे 2y को इधर 9 को इधर तो कितना जाएगा 3x minus 2y is equal to 6 minus 9 तो यहां से कितना जाएगा 3x minus 2y equal to minus 3 किलियर है यह हो गई मेरी equation 2 यहां तक कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अब क्या कर रहा हूं देखो यहां पर कितना है x कैसा है minus का है यहां कैसा है x plus का तो इस equation को मैं 3 से multiply कर रहा हूं इसको भी 3 से और इस पूरे को भी 3 से तो equation क्या बन गए मेरी ध्यान से देखो 3 अंदर गया तो 3y minus 3x equal to 12 यहां तक समझ मैं है यह होगी मेरी equation third इसको क्या नाम दिया मैंने third अब मैं क्या कर रहा हूं ध्यान से देखो second और third को add कर दे रहा हूं तो मैं क्या कर रहा हूं adding equation second plus equation third अब क्या होगा lhs lhs add होगा rhs rhs add होगा तो क्या लिखा है यहां पर 3y minus 3x फिर plus 3x minus 2y is equal to कितना है 12 minus 3 तो देखो ध्यान से 3x से 3x कड़ी है 3y में से 2y गए तो y बचा और इधर कितना बचेगा 9 तो मेरा y आ गया y कितना आ गया वही मेरा 9 अब y को मैं equation 1 में put कर रहा हूं मैं यहां पर लिख रहता हूं putting putting value of y value of y in equation 1 equation 1 कुन से है मेरी यह बचा लिख लिख लिखा हूँ है y minus x equal to 4 y कितना है 9 तो 9 minus x equal to 4 अब मैं क्या कर रहा हूं इस x को इस पूरे वाले x को उधर और इस 4 को इधर तो क्या आ जागा 9 minus 4 equal to x तो x equal to मेरा कितना आ गया 5 x और y दोनों आ गये तो fraction क्या हो जागा मेरा x कितना है 5 और y कितना है 9 तो fraction मेरा कितना हो जागा 5 upon 9 यही मेरा answer है बहुत ही जवर्दस बहुत प्यारा question था अच्छे से देखना यह इसलिए कर रहा है क्योंकि ratio वाल आ जाता है तो बच्चे घपर आ जाता है समझ में नहीं आता कि करेंगे कैसे अच्छे से समझना एक एक point note down करना यह हमारा type 4 था अच्छे से देखो वीडियो अच्छी लगे तो like and subscribe करना और bell icon दबा लेना इसके बाद मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत प्यारे question के साथ bye bye दोस्तो Good morning student आपका स्वाधत है मेरी channel short time पर अब तक हम fraction वाले question कर चुके है एज वाले question कर चुके है आज हम क्या करेंगे number based problem ठीक है बहुत simple simple से होते हैं लेकिन कई बार बच्चे इसको भी गलत कर बैठते हैं तो अराम से एक-एक point समझेंगे कैसे break करना है question को कैसे पढ़ना है कैस इसको step लिखेंगे सब चीज अच्छे समझेंगे वीडियो पूरी देखना बिल्कुल समझ में आएगा ठीक है ऐसा हो नहीं सकता कि समझ में ना है क्या क्या रहा है ध्यान से पढ़ते हैं the sum of the two numbers is 137 and their difference is 43 find the number ठीक है तो हमें number नहीं पता तो क्या करेंगे सबसे पहले ध्य नमबर को क्या मानने मैंने x और second number क्या हो जाएगा second number equal to y ठीक है अब according to question क्या दिया हुआ है the sum of two numbers इन दोनों का sum कितना दिया हुआ है 137 मतलब x plus y equal to 137 यह हो गई equation 1 यहां तक क्लिया रहे and their difference difference दिया हुआ है कितना 43 तो अब मैं क्या कर रहा हूँ difference या तो मैं यह लिख लूँ x minus y equal to 43 या y minus x equal to 43 दोनों से कोई फरक नहीं पड़ेगा क्यों नहीं फरेगा देखो अभी मैं आपको region बताता हूँ कि कई बच्चों का यह doubt होगा सरह ऐसे भी तो लिख सकते है बिल्कुल लिख सकते है देखो अगर मैं x minus y लिख रहा हूँ x minus greater than y है तभी तो भाई x में से y minus हो रहा है ठीक है और यहाँ पर क्या लिखा है y minus x तो इसका मतलब क्या हुआ है इसका मतलब हुआ y greater than x क्यूंकि हमें पता नहीं कि कौन किसे बढ़ा है तो दोनों से कर सकते हैं आई बास समय में लेकिन अगर आप यह ले रहे हो तो इसमें x बढ़ाएगा क्योंकि x को में से y minus हो रहा है और अगर आप यह ले रहे हो तो y बढ़ाएगा ठीक है जहाँ रखना तो मैं क्या कर रहा हूं मैं यह वाली ले रहा हूं तो यह हो गई मेरी equation 2 ठीक है equation 2 और equation 1 अब हमें पता है pair of linear equation सिंपल सा एड कर दो या सब्ट्रेक कर दो अंसर है जागा लेकिन हम add करते हैं क्यों कि यहां पर y plus में है यहां y minus में है तो दोनों को add कर देते हैं तो मैं क्या लिख रहा हूं adding equation 1 प्लस 2 तो क्या हो जागा देखो lhs lhs से add होगा है ना और rhs rhs से add होगा तो कितना जागा यह 137 प्लस 43 तो यहां से कितना हो जाग यहां एक्स एक्स मिलके 2x और यह कितना हो जागा 180 तो यहां से x कितना जागा 180 divided by 2 मतलब x equal to 90 x कितना आ गया 90 ठीक है एक्स को equation 1 में put कर दो तो यहां लिख कुदू putting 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 value of x in equation 1 x value equation 1 में put करो तो क्या आएगा 90 plus y equal to 137 तो यहां से क्या आएगा y equal to 137 minus 90 तो यह कितना जागा 47 मतलब y कितना आगा 47 इस तरीक से हम इसको कर सकते हैं असानी से आजी बाद समझ में बहुत ही simple question होते हैं यह मैंने क्या बताया था देखो मैंने बताया ना कि अगर मैंने इसको लिया तो मेरा x already बढ़ाया बिल्कुल बढ़ाया की नहीं तो इस तरीक से हमें इस question को कर सकते हैं ठीक है अगर आप यह लेके करोगे यह लेके करोगे तो मेरा y 90 आ जाएगा और x 47 आ जाएगा क्योंकि हमें पता नहीं कौन बढ़ा है कौन चुटा है तो इस तरीक से इस question क करना और बैल आइकन दबाना इसको नोट डाउन करो question नमर नेक्स्ट करते हैं नोट डाउन कर लो question number second देखेंगे बहुत ही प्यारा और जबरदस को समय करेंगे कैसे अराम से समझेंगे कि किस्टा the sum of two numbers is thousand दो number का sum कितना है thousand तो हमें number नहीं पता क्या लिखेंगे let's let's first number let's first number equal to x and let's second number number हमें पता नहीं न तो let's second number equal to y अब according to question जो दियावा है वो लिख लेंगे the sum of two numbers is thousand दो number का sum मतलब x plus y दोनों का sum कितना देवा है thousand यह हो गई मेरी equation one अब आगे देखो and the difference between the square is इतना दोनों के square का difference मतलब क्या लिखा अब देखो इसमें दो case बनेंगी या तो x square minus y square equal to two five six zero zero या क्या होगा y square minus x square equal to two five six zero zero आई बास समझ में सर कौन सा सही है देखो ध्यान से कैसे करेंगे अच्छे से समझना एक मिनट मैं देख लेता हूं यह ना कि two five zero मुझे कम लग रहा है ठीक है एक मिनट टुक जाओ तो यह है two five six कोई दिक्कत नहीं है अच्छे से समझ मैं अब देखो यह हो गई मेरी equation two यह भी equation two ही है ध्यान रखना यह दोनों ही two है अगर मैं इसको ले रहा हूं तो अभी मैंने बताया था आपको अगर मैं इसको ले रहा हूं तो इसका मतलब क्या है x greater than y अगर मैं इसको ले रहा हूँ तो इसका मतलब क्या है y greater than x तो हमें तो पता नहीं कौन बढ़ा है कौन छोटा है तो हमें दोनों से solve करना पड़ेगा क्यों अपने से आप x को बढ़ा और y को छोटा नहीं मान सकते हमें दोनों से करना पड़ेगा तो इससे मैं कर देता हूँ इससे हूँ बहु आपको कर लेना है ठीक है तो ये वाला मैं ले रहा हूँ ये मेरी equation 2 है अब मैं क्या कर रहा हूँ equation 2 मेरी क्या है x square minus y square equal to two five six triple zero ठीक है इसको further मैं ये लिखता हूँ x plus y or x minus y equal to two five zero zero clear रहे अब मुझे क्या पता है मुझे पता है जी x plus y कितना है thousand तो x plus y ये thousand ये ना बार बार पता नहीं question में क्यों ऐसा लग रहा है कि मुझे data कुछ thousand है ये रहे ठीक है अब क्या करेंगे x plus y को कितना लिखेंगे यहाँ पर इस x plus y की जिगर क्या लिख लेंगे 1000 clear into x minus y equal to कितना जागा 2 5 6 0 0 ये thousand का जागा divide में तो यहाँ से कितना जागा x minus y equal to 2 5 6 0 0 upon में यह है आया समय तो देखो इस 2 0 से ये 2 0 कड़ गई तो यहाँ से कितना आया x minus y equal to 2 5 6 upon 10 clear है यहाँ तक यह होगी मेरी question second कोई समस्या नहीं होनी चाहिए यहाँ तक मेरी ख्याल से समझ में आ गया होगा है ना यह होई मेरी question third अब क्या करेंगे द्यान से देखना second और third को अगर मैं add कर दू तो मेरा काम होगी है बिल्कुल simple सी बात है क्योंकि यहाँ पे plus में है मैं तो मैं क्या कर रहा हूँ द्यान से देखो adding adding equation 1 plus 3 तो 1 plus 3 को add कर रहा हूँ तो क्या आएगा देखो x plus y rhs lhs lhs rhs से rhs rhs से add होगा plus x minus y equal to कितना हो जाएगा उज़र कितना है thousand plus 256 upon 10 के लिए रहे add करके यह आएगा है ना कोई समस्या नहीं है मिटा देता हूँ इसको क्योंकि यह समझ में आगया होगा आपको तो देखो y से y कट गया यह हो गई equation में जी ठीक है y से y कट गया तो x और x मिलके कितना हो गए 2x is equal to यहां कितना होगा देखो अब यह इसके साथ किस में जाएगा multiply में तो कितना जाएगा यह plus 256 upon में 10 10 है ना यहां देखो तो यह कितना हो जाएगा इसमें add करेंगे तो 10 10 256 upon 10 तो यहां से कितना आएगा यह x और यह 2 2 खाँ जाएगा divide में तो x equal to कितना जाएगा 10 256 upon 20 ठीक है अब इसको काटते है 20 से तो देखो क्या आएगा divide करके देख लेते हैं calculator पर ठीक है तो यह आजाएगा मेरा 10 256 ठीक है और एक मिनिट तो यह कितना आएगा 1 ठीक है यह आगया तो यह plus 256 कितना आएगा 10256 divide by 20 तो 20 से इसको divide करेंगे तो यह कितना आएगा और यह आएगा 512.8 x इतना आएगया point में x कितना आए point में x को यहाँ पर रख़दू equation 1 में ठीक है putting value of x value of x in equation 1 equation 1 में ठीक हो point में आ सकता है ऐसा confuse मत होना कि sir point में नहीं आ सकता बिलकुल आ सकता है ठीक है ऐसा कुछ नहीं है तो यहाँ पर रख़दू तो कितना है 512.8 plus y equal to 1000 यह उदर जाएगा तो क्या आएगा y equal to 1000 minus 512.8 minus करते हैं जल्दी से ठीक है तो कितना आएगा यह है ध्यान से देखो तो 1000 minus 512.8 कितना आ रहा है 487.2 यह मेरा y है आई बास समझ में तो यह मेरे दोनों आंसर है इस तरीकी से इस कोशन को हमें करना था कई बच्चे कहेंगे कितना यहां पे बुक में 10 और है बिल्कुल है वो 10 आप लगा दोगे तो पॉइंट ठड़ जाएगा लेकिन यही कोशन है अपने अनुसार कोशन को मोडिफाई नहीं करना है और नहीं ठीक करना है आज बास समझ में तो कोशन यह था बहुत सिंपल सा कोशन था साथ आंसर आ गया ऐसे ही आपको यहाब में करना step by step अच्छे से नोट डाउन करना एक एक बाद जो मैंने बताई उसको समझ के लिखना ऐसा हो नहीं सकता कि आपको समझ में ना है अच्छे से देखो और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना और बैल लाइक एंड दबा लेना मिलते हैं अगली वीडियो में नोट डाउन कोल लो इसको कोशन नमबर नेक्स दिखेंगे ठीक है सारे कोशन अलग-अलग टाइप के मैंने करवा दिये यह पहला कोशन टाइप 1 दूसरा कोशन टाइप 2 यह कोशन टाइप 3 कैसे करेंगे बहुत अच्छा कोशन है सिंपल सा दो नेचुनल नमबर का सम कितना है हमें नमबर नहीं पैदा तो एज यूजूल हमेशा की तरह है जैसे बार-बार कर रहा हूँ ऐसे लेट्स फर्स्ट नमबर इकोल टू एक्स और सेकिंड नमबर क्या हो जाएगा सेकिंड नमबर सेकिंड नमबर क्या हो जाएगा य अब क्या कहा रहा है 80Q 80Q मतलब अकोडिंग तू कोशन क्या दिया हुआ है the sum of two natural number is eight तो natural number का sum कितना दिया है x plus y equal to eight यह होगा equation one किलिए रहे है यहां तक आगे क्या कह रहा है and the sum of their reciprocal दोनों के sum का reciprocal मतलब reciprocal का sum तो इसका reciprocal क्या होगा इसका reciprocal होगा इसको पलट दो मतलब one upon कर दो तो one upon x पलस इसका reciprocal क्या होगा one upon y और इन दोनों का sum कितना दिया होगा है eight upon fifteen आया समझ में अब इसको कैसे करेंगे इसकी multiply इधर इसकी multiply इधर तो कितना आ जा गई y plus x upon xy equal to कितना eight upon fifteen किलिए रहे है यहां तक x plus y की value हम निकाल चुके है कितना है y equal to कितना जाएगा eight upon fifteen इस से यह एकट कर दिया तो यहां से क्या जाएगा xy equal to fifteen किलिए रहे है यह होगी मेरी equation two किलिए रहे है यहां तक सर इसको कैसे करेंगे देखो ध्यान से अब इसको further मैं यह लितकता हूँ x equal to eight minus y इसको लिख लो equation one सर आपने ऐसा क्यों किया देखो यहां पर multiply में variable है और यहां पर addition और subtraction जैसे में भी है यहां पर addition में तो addition में लिख लेते हैं तो यहां पर दो variable है तो दो variable में से मैं एक variable में change कर लोगी तो मेरा काम होगा बिल्कुल तो मैं क्या कर रहा हूँ दियाल से देखना putting putting value of x from equation one to equation two equation one से x value equation two में रख रहा हूँ तो क्या हो जागा यहां पर देखो यहां पर रख रहा हूँ क्या हो जागा एक माइनस y इंटू यह x ही जगा है और एक y ओल्रेडी है तो y equal to कितना हो जागा 15 तो यहां से क्या हो जागा इसको अंदर भेज देता हूँ तो 8y minus y square equal to 15 अब इस पूरे को उठाके उधर ले जाओ तो कितना जागा 0 is equal to y square minus 8y plus 15 किलियर है यहां तक अब इसको हमें पता है middle term splitting से तो middle term splitting से क्या जगा है y square minus 5y minus 3y plus 15 किलियर है यहां तक इस पूरे में से क्या को मना रहा है y तो क्या बचेगा यह y minus 5 इस पूरे में से क्या को मना रहा है minus का 3 तो क्या बचेगा y minus 5 तो यहां से क्या आजाएगा y minus 3 और यहां से क्या जाएगा y minus 5 तो y की दो value क्या आ गई y equal to 3 और y equal to 5 तो यह दो value है अब देखो अगर मैं y को 3 लेता हूं y को अगर मैं 3 लगता हूं तो x के आएगा 5 और y को 5 लगता हूं तो x के आएगा 3 तो ध्यान से देखना यह मिटा देता हूं यह मेरा काम हो गया ठीक है ध्यान से देखना अब मैं क्य equation 1 in equation 1 तो y को यहां रख रहा हूँ तो क्या जाएगा x is equal to 8 minus y को अगर मैं 3 रख रहा हूँ तो x कितना आ गया 5 ठीक है एक और दूसरा क्या कर रहा हूँ मैं देखो ध्यान से putting putting y equal to 5 तो x कितना आएगा x equal to 8 minus 5 मतलब x equal to 3 आई बात समझ में तो इस तरीक से इसके इतने सारे आंसर होंगे आपको इग्याम में 4 करके दिखाने है आधा दूरा आंसर करोगे आपको पता ही नहीं शिलेगा कि आपकी गलती कहां हो गई आई बात समझ में तो अच्छे से निखना बिल्कुल conceptual question है एक एक point समझ के लिखना जितनी बात बताई मैंने उसको note down करना बहुत अच्छा question है नोट डाउन को next question करते है question number four देखेंगे ठीक है क्या कह रहा है पहले समझेंगे आराम से फिर step by step लिखेंगे और फिर solve करेंगे पहले question समझ माना बहुत जरूरी है solve करने के लिए आप question को पूरा पढ़ते नहीं हो समझते नहीं हो तो solve का कहां से करोगे solve होगा ही नहीं पहले question समझो क्या कह रहा है the sum of two natural number is 27 and their product is 82 find the numbers numbers पता करने है numbers पता है नहीं पता है क्या लिखेंगे let's दो number है तो let's first number equal to x x और let's second number equal to y तो यहां से क्या हो जाएगा ATQ ATQ मतलब according to question क्या दिया हुआ है दोनों का sum मतलब x plus y दोनों का sum कितना दिया हुआ है 27 यह हो गई equation 1 आगे दूसरी condition क्या कह रहा है end end के बाद नई condition and their product product मतलब x y equal to 82 clear है यहां तर मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होगी अब इसको कैसे करेंगे यहां से मैं यह लिख सकता हूँ y equal to 82 upon x यह होगी मेरी equation 2 sir यह हमने क्यों किया देखो इस y को अगर मैं इसमें put कर दूँगा तो सिर्फ x में variable बचेगा एक variable बचेगा बिलकुल क्योंकि एक variable बचेगा तो उसको हम सोल करना अच्छे से जानते हैं तो मैं क्या लिख रहा हूँ दियान से देखो यहां पर putting value of y from equation 2 to equation 1 equation 2 से equation 1 में put कर रहा हूँ तो क्या लिख रहा हूँ देखो यहां पर x ऐसे ही रहा पलस y की जगर क्या लिख रहा हूँ यहां से देखो 82 upon x is equal to 27 अब क्या करेंगे इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 इसकी multiply इदर इसकी multiply इदर तो x into x plus 1 into 82 upon में 1 into x is equal to 27 कितना जाएगा यह x square plus 82 upon x equal to 27 यह x कहा जाएगा इसके साथ multiply में तो क्या जाएगा x square plus 82 equal to 27 x अब क्या करेंगे इस 27 को इदर लाएगे तो क्या हो जाएगा x square minus 27 x plus 82 equal to g के लिए रहे यहां तक मेरे ख्याल से समझ में आगया होगा कोई समस्या नहीं होनी चाहिए अब क्या करेंगे क्या करेंगे इसको करेंगे मतलब इसके ऐसे factor मतलब की 82 आजाए 82 के ऐसे factor जो plus minus करके 27 आजाए और है ना 41 41 अब किसे जाएगा 41 तो खुदी प्राइम नंबर आ गया 82 यह ना टू नेशुन नंबर इस इतना इतना ठीक है तो यहां तक मेरा कोई कंडिशन सही है if the sum of two natural number is 27 and their product is 82 find the number तो इसके prime factor क्या होंगे एक मिनट देखनों कोशन सही है कि नहीं एक मिनट होल्ड कर लो यार यह कोशन में एक छोटी से मिस्टेक हो गई थीक है मिस्टेक क्या हो गई यह हमारा 82 नहीं है यह 182 टीक है क्या है यह 182 जहार नखना यह कोशन में मिश्टेक हो गई यह 182 है यहां पर कितना जागा यह 182 ठीक है सभी से कर लेना यह प्लस का 182 इकल टू जीरो मैं होई तो सोचू कि फैक्टर क्यों नहीं हो रहे है वह 182 है मैंने गलत लिख लिए था कहो जाती है मिश्टेक कभी-कभी देखो फैक्टर मिल गए 13 और चोधा तो फैक्टर क्या होगा देखो एक्स स्कौयर माइनस 14 एक्स माइनस 13 एक्स पलस 182 इकल टू जीरो तो क्या आएक़ the से x को माल लिया, तो मैंने x-14, minus का 13 को माल लिया, तो यहां से कितना जिएगा, x-14, किसके पराबर रहेगा, 0 के, तो यहां से कितना जिएगा, x-13 एक ब्रेकिट में, और यहां से क्या चैएगा, x-14 दूसरे ब्रेकिट में, तो x की दो value आ गई, क्या आ गई, x equal to 13 and x equal to 14 आज़ बास समझ में अब देखो अगर मैं 13 रखता हूँ मैं क्या लिख रहा हूँ putting x equal to 13 in equation कुन सी? in equation 1 तो equation 1 में x रख रहा हूँ तो क्या जाएगा 13 plus y equal to 27 तो y equal to यहां से कितना हैगा 14 है ना ध्यान से और अब अगर मैं x को 14 रख रहा हूँ putting putting x equal to 14 तब क्या हो जाएगा जहां से देखो तो यह कितना जाएगा 14 plus y equal to 27 तो y equal to 13 आई बास समझ में तो यह सारे answer लिखने हैं हमें सारे answer सही होंगे इसके 13 14 भी हो सकता है और 14 13 भी हो सकता है क्योंकि हमें number नहीं पता कि भाई x क्या है y क्या है आई बास समझ में बहुत सांदार और बहुत जवरदस कोशन था यह अच्छे से note down करना जो मेरे से गलती हुई उसके लिए sorry आप एक बार उसको फिर से realize कर ले वो मतलब ठीक कर लेना है ना और वीडियो अच्छी लगे तो like and subscribe कर लेना और bell icon अबा लेना कि जैसे मैं कोई नई वीडियो डालू तुरंत उसका notification आजाए और तुरंत आप देखके उसको cover भी कर लो अच्छे से समझ में है मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत अच्छे कोशन के साथ बाई बाई दोश्तो गुड मॉनिंग इस्टुटेंट आपका स्वागत है मेरे चैनल शोटन पर हम अब तक वो क्या बोलते हैं numerator, denominator मतलब fraction वाले कोशन age वाले कोशन figure वाले कोशन और number वाले कोशन कर चुके हैं मतलब इसमें ऐसे होता है unit digit is twice the 10th digit इस तरह के बहुत frequently पुछा जाता है यह quadratic में भी आएगा और peer of linear equation में भी आएगा मैं आपको यहां करवा देता हूँ ताकि quadratic में करने की जरूवत ना पड़े बहुत अच्छे समझना बहुत प्यारा और बहुत conceptual इसका question बनता है 4 number का आता ही आता है जरूर आएगा ठीक है तो question देखते है वही question उठाया मैंने 2016 में जो 4 number का था simple size को basic से बताऊँगा उसको समझना अच्छे से और करेंगे कैसे वो भी देखेंगे ठीक है देखो क्या कहा रहा है question question यह कह रहा है कि in और two digit number ठीक है सबसे पहले two digit number की standard form क्या होती है जब मैं आपको पूरा बदाता हूँ देखो दिखाते standard standard form of two digit number ठीक है इसकी standard form क्या होती है यह होती है 10x plus y कई-कई book में 10y plus x भी लिखा हुआ रहता है कोई परिसान होने वाली बात नहीं है ठीक है ध्यान से देखना जो मैं समझा रहा हूँ इसमें जो y होता है y y होता है हमारा unit place क्या होता है unit place ठीक है या once place भी बोल लिए है ठीक है x and y are digits यह क्या होती है मेरी digits और जो यह पूरा होता है 10x plus y यह क्या होगा मेरा number ध्यान से समझना ठीक है number यह पूरा concept इसी में है तभी आपको समझ में आएगा यहां तक समझ में आगा अब देखो यह मैं लिखके इसको समझाता हूँ दगीट इन यूनिट प्लेस यूनिट प्लेस पर कौन चे डिजित है y is twice the digit in the tenth place तो जो unit place पर डिजित है y वो जो tenth place पर डिजित है उसका दुगना है मतलब कोस्टन क्या है according to कोस्टन according to कोस्टन तो क्या कह रहा है y equal to 2x ये चीज किते लोगों को समझ में ये कहा रहा है कि जो unit digit है वो tenth digit की दुगनी है मतलब tenth digit की दुगनी तो unit digit जो है वो tenth digit की दुगनी है ये है मेरी पहली equation आगी बास समझ में अब आगे देखो if if का मतलब क्या होता है यहां से नई condition इस्टार्ट हूँ लिए if the digit are reverse reverse का मतलब क्या हुआ द्याल से देख रहा है यहां पर reverse तो इसको मैं reverse कर दूँ तो क्या हो जागा ये 10 y plus x मतलब x की जगे y और y की जगे x ये reverse है reverse का मतलब 10 y plus x किलिए रहे अब वो कहा रहा है if the digit are reverse reverse करके तो reverse कर दिया the new number new number क्या हुआ ये वाला the new number is 27 more than the given number ये मेरा given number है दिहान से देखना ये given number है ये क्या है मेरा given number given number ठीक है वो ये कहा रहा है कि जो digit को reverse करके जो number है कौन सा number है ये 10 y plus x 10 y plus x ये is equal to क्या हो जा रहा है जो original number है original number कौन सा है given number है original number इससे सताई ज्यादा मतलब 27 plus ये 10 x plus y ये चीज किते लोगों को समझ में आई आई बास समझ में कैसे करेंगे पूरा कोशन मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाया अब इसको देखो कैसे करेंगे इस पूरे को उठाके इस पूरे को उठाके यहां ले आओ ठीक है तो क्या हो जाएगा 10 y plus x minus 10 x minus y equal to 27 क्लियर रहे यां तक अब देखो 10 y में से 1 y गए तो 9 y कितना है 9 y x में से 10 x गए तो minus का 9 x equal to 27 क्लियर रहे यां तक मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा अच्छे से यह मैं मिटा देता हूँ यह पूरे आपने लिख लिया होगा बस याद रखना original number क्या है और reverse number क्या है ठीक है जहान रखना ठीक है अब देखो अच्छे से अब यह यहां पर क्या आ गया मेरा इसमें से कुछ को मना रहा है 9 को मना रहा है तो 9 को मन लिया तो मैंने क्या बच्चा y minus x equal to 27 तो यहां से कितना आ जाएगा y minus x equal to 27 upon 9 मतलब कितना आ गया 3 तो यहां से एक equation क्या मिल गए y minus x equal to 3 यह बन गई मेरी दूसरी equation आई बात समझ में अब मैं क्या कर रहा हूँ पहली equation से y की value direct यहां put कर दूँ तो मेरा x आ जाएगा एक ही बड़ी की तो मैं क्या कर रहा हूँ putting putting value of y value of y from equation 1 2 equation 2 मतलब equation 1 से y की value equation 2 पे रख देता हूँ y कितना है 2x तो यहां पर कितना आ जाएगा 2x minus x equal to 3 तो यहां से x equal to कितना आ गया 3 x 3 आ गया x को इहां रख दो देखो यह मैं मिटा देता हूँ मेरा काम हो गया है ना तो x कितना है देहान से देखो तो अब मैं क्या लिख रहा हूँ putting putting value of x value of x in equation 1 में तो y ऐसे ही रहा x कितना रखोंगा मैं देखो x कितना है 3 तो 2 into 3 मतलब 6 तो y मेरा कितना आ गया 6 ठीक है मतलब digit पता चल गई कि भाई मेरी क्या है digit 3 और 6 लेकिन ओरिजिनल नंबर क्या था मेरा ध्यान रखना ओरिजिनल नंबर और रिवर्स नंबर तो देखो ओरिजिनल नंबर ओरिजिनल ओरिजिनल या इसको लिख दो गिवन नंबर ओरिजिनल नंबर ठीक है ओरिजिनल नंबर क्या था मेरा 10 x plus y तो यहां पर value रख दो, तो 10 into x कितना है, 3 plus y कितना है, 6, तो यह कितना जागा, 30 plus 6 मतलब 36, यह है मेरा क्या, original number, ठीक है, और reverse करके देखते हैं, ध्यान से देखो, ध्यान से देखना, और reverse वाला number क्या था मेरा, ध्यान से देखना, reverse number, मतलब reverse, reverse number, ठीक है, reverse number क्या था मेरा, 10y plus x, तो 10 into y कितना है, y आया, 6, और x कितना है, 3, तो यहां से कितना जागा, 60 plus 3, मतलब 63, तो यह दो number आ गए, ठीक है, अब इनको चेक कर लेते हैं, कि जब इनको पलटा, तो क्या है, इनमें 27 का difference है, बिल्कुल देखो, तो 63 minus 36, तो यहां देखो, carry लिया, तो यह 13 हो गया, यह 5 हो गया, तो 13 में से 7 गए, 6, 5 में से 3 गए, 2, तो मतलब यह मेरा answer है, तो original number क्या था मेरा, 36, और reverse number क्या था, 63, आई बात समझ में, इस तरीकी से इस question को किया जाता है, बहुत ही प्यारा, बहुत जबरदस और बहुत conceptual question है, बहुत अच्छे से मैं आप question number next देखते हैं, इसको note down कर लो, question number next देखेंगे, यह भी exam में आए हुआ है, 4 number का, 2018 में 4 number का, ठीक है, 4 number से नीचे का आता नहीं है, ठीक है, तो इससे पहले मैं बता चुका हूँ कि कैसे क्या करते हैं, लेकिन जो लोग channel पर पहली बार आए हैं, दुबारे से देख रहे है ठीक है, कि जो two digit number होता है, वो होता है हमारा two digit number, two digit given number, ठीक है, given number, ठीक है, यह होता है हमारा इस form में, 10x plus y, जहां पर x क्या है, y क्या है हमारा, unit place, y क्या है, unit digit, ठीक है, digit बोल दो या place बोल दो, एक ही बात है, और x क्या होता है हमारा, x होता है हमारा, 10th digit 10th digit ठीक है और x y दोनों क्या होती है digit और number क्या होता ये पूरा number ठीक है original number या given number क्या होता 10x plus y अब condition पढ़ते हैं ठीक है ध्यान से समझना the sum of the digit of two digit number is 12 मतलब x और y का जो sum दिया है वो दिया हुआ है 12 मतलब यहापे लिखलो according to question क्या दिया हुआ है x plus y equal to 12 यह हो गई equation 1 आज बस समझ में अब आगे देखो क्या लिखा है the number obtained by interchanging the two digits मतलब interchange कर रहे है तो interchange करने पर क्या हो जाएगा मतलब y की चला जाएगा x की जाएगा और x चला जाएगा y की जाएगा तो number क्या बन गया मेरा 10y plus x तो number क्या बन गया मेरा second case में second case में देखो तो यहाँ पर लिख भी लेना second second case तो second case में क्या हो जाएगा 10y plus x जो है जो हमारा interchange करके number बना the two digits exceed exceed मतलब बढ़ गया exceed का मतलब बढ़ गया exceed the given number by 18 तो exceed मतलब जो given number क्या है 10 y 10x plus y इससे क्या हो गया वो 18 बढ़ गया अब कई बच्चे 18 इधर एड़ करें के सरी इधर एड़ करें 18 इधर एड़ करेंगे तभी तो यह बढ़ गया अगर 18 इधर एड़ करेंगे तो यह बढ़ा हो जाएगा 18 इसमें एड़ करेंगे तो यहां पर कितना हो जाएगा 18 आई बढ़ समझ में यह second case है अब इसको solve करते हैं क्या करेंगे इस पूरे को उठाके इस पूरे को उठाके यहां ले आएगे तो क्या जाएगा 10 y plus x minus 10 x minus y equal to 18 यहां से क्या हो जाएगा देखो 10 y में से 1 y गए तो 9 y minus 10 x x में से 10 x गएगे तो minus का 9 x equal to 18 तो यहां से क्या answer आजाएगा 9 common लिया तो y minus x equal to 18 तो यहां से क्या आएगा 9 divide में जाएगा तो y minus x equal to 18 upon 9 कितना आजाएगा 2 यह होगी मेरी equation 2 equation 1 और equation 2 दोनों मिल गई अब क्या करेंगे देखो द्यान से दोनों को add कर देते है क्यों तभी तो x x कर जाएगा तो मैं क्या लिख रहा हूँ यहां पर adding adding equation 1 plus equation 2 अब जैसे मैं add कर रहा हूँ वह यह से कर दा lhs lhs add होगा rhs rhs तो क्या लिख रहा हूँ है देखो यहां से x plus y plus y minus x equal to 12 12 plus 2 12 plus 2 तो यहां से कितना आजाएगा देखो x से x खड़िया y और y मिलके 2y equal to कितना 14 तो y equal to कितना आगया 14 upon 2 कितना आगया 7 तो y की value कितनी आगई 7 हमारा y निकल गया अब y को equation 1 में put कर दो तो यहां पे लिख देता हूँ मैं यहां पे देखो जहां से putting putting value of y value of y in equation को जो में 1 में तो कितना दिया हुआ है x plus y x plus y equal to 18 y कितना आया मेरा 7 तो यहां से कितना आजाएगा x plus 18 कह रहा हूँ बारा बारा लिखा हुआ है यार 12 तो y plus 7 equal to 12 तो यहां से कितना आजाएगा x equal to 12 minus 7 x equal to 5 मतलब x और y दोनों आगए मेरे अब हमारा original number क्या था यह सब ठीक है तो सब में मिटा देता हूँ original number में ठीक है देहन से देखना original number और reverse number दोनों लिख लेते हैं ठीक है तो हमारा कितना आया था 5 5 और 7 याद रखना x आया 5 y आया 7 ठीक है तो यहाँ पर लिख लेते हैं हमारा क्या आया था x equal to 5 आया था x equal to 5 और y equal to 7 हमारा original number क्या था original number original और given एक ही बात है original लिख लो या given लिख लो या given number ठीक है और reverse number क्या था reverse reverse number ठीक है औरिजिनल नंबर क्या था हमारा 10X प्लस Y और रिवर्स नंबर क्या था 10Y प्लस X तो यहां पर देखो 10 इंटू X कितना आया 5 और Y कितना आया 7 तो यहां से कितना आएगा 50 प्लस 7 मतलब 57 और यहां से क्या आएगा 10 इंटू Y कितना आया 7 प्लस X कितना आया 5 तो कितना आएगा 18 का difference करके देख लेते हैं तो 75-57 तो देखो यहां से carry लिया तो यह 6 हो गया 15 में से 7 गए 8 और यहां पे देखो तो हमारा answer सही है मतलब answer क्या है हमारा यह वाला ठीक है कई बार reverse number पूछ लेगा तो answer क्या होज़ेगा 75 आई बात समझ में वह इस तरीकी से इस question को बिल्कुल detail में करना होता है अच्छे से नोट डाउन करना बहुत important बहुत conceptual concept है एक एक बात समझ के लिखना जितनी बात बताई मैंने उसको नोट डाउन कर लेना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना और बैल आइक अबा देना कि जैसे मैं कोई ने वीडियो डालो उसका concept बहुत अच्छी हो जाएंगे ठीक है देखो दिहां से क्या कहा रहा है बहुत simple से है क्या कहा रहा है समझो दा sum of the digit of all two digit number is 18 तो two digit number क्या होता है तो ऐसे लिखलो मैं बता चुका हूं जो बच्चे चैनल पर पहली बार आए है वो दुबार से देख लो उनको समझ में आ जाएगा तो यह क्या करा है the sum of the digit digit का sum मतलब according to question according to question digit क्या होती है x और y मतलब x plus y का जो समय वो कितना दिया हुआ है 8 यह होई equation 1 अब second वाली ध्यांज पढ़ना बढ़ना most बहुत बच्चे इसमें गलती करेंगे the difference between the number and that form by reversing the digit is इसका मतलब क्या हुआ जो original number है कौन सा number यह 10 x plus y इसमें से difference bracket में लिखना बढ़ना आप गलती कर दोगे difference करेंगे तो minus अब reverse किया reverse किया तो क्या बनेगा 10 y plus x यह reverse किया दोनों के बीच का difference कितना दिया हुआ है 18 अब आप bracket नहीं लगाओगे तो आप क्या करोगे आप इसका तो sign बदलोगे इसका नहीं बदलोगे इसके कराण आपका अंसर गलत आएगा और एक्जाम में उलच किरे जाओगे तो इसको bracket में ले लो अब इसको solve करो क्या हो जाएगा यह 10x plus y minus 10y minus x equal to 18 solve करो 10x में से x गए तो 9x और यहां से minus का 9y equal to 18 9 common आ रहा है तो यहां से कितना हो जाएगा y minus x minus y equal to 18 9 कहां जाएगा divide में तो x minus y equal to 18 upon 9 2 मतलब x minus y equal to कितना गया 2 यह होगा equation 2 दोनों equation मिल गई अब simple से क्या करना है दोनों को add कर दो तो adding equation 1 plus equation 2 जैसे बता रहा हूँ वैसे करना यहां lhs में lhs rhs में rhs क्या दिया होगा है x plus y bracket में add कर रहा हूँ किसके साथ plus x minus y के साथ ठीक है और इधर कितना लिखा हुआ है 8 plus इधर कितना है 2 तो कितना आएगा देखो bracket खोल दो तो x plus y plus x minus y equal to 10 तो देखो y से y कर दिया x और x मिलके 2x equal to 10 तो x equal to 10 upon 2 मतलब x equal to 5 यहां गया मेरा किलिए रहें यहां तक अब क्या करेंगे x को equation 1 में put कर दो ठीक है जगह नहीं बच्छी है यहां पर लिख रहा हूं ठीक है देखो देहां से तो putting थोड़ा उपर से लिख लेता हूं यहां से ठीक है putting putting value value of x in equation 1 में in equation 1 equation 1 क्या है x plus y equal to 8 ठीक है आगया समझ में x कितना रखना है 5 तो 5 plus y equal to 8 तो y equal to 8 minus 5 मतलब y equal to कितना आ गया 3 किलियर है यहां तक x और y दोनों आ गए मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा आपको कोई समस्या नहीं होनी चाहिए यहां तक एक-एक point के लिए है अब और नंबर क्या है हमारा देखो नंबर यह है इसमें रख दो x और y को ठीक है तो और एक्स कितना है 5 original number क्या है मेरा यह तो इसमें रख देते हैं देखो इसमें रख देते हैं तो कितना आ रहा है 10 into x कितना लिखना है 5 plus y की जगए 3 तो कितना हो जागBen 50 plus 3 मतलब 53 ठीक है आया समय में अब चाहो तो आप चैक कर सकते हो क्या इन दोनों का सम एक neuroscience हो रहा है देखो 5 plus 3 creation दिकुल हो रहा है और इनका रिवर्स करेंगे तो 53 का रिवर्स क्या होगा 35 तो 53 का रिवर्स क्या होगा 35 दोनों का डिफरेंस अठारा रहा है देखो करके देखो तो तेरा तेरा में से पांच गए आठ और इधर तो आगया अंसर मतलब इस तरीके से मेरा चेक करने का यह तरीका था बहुत ही जबर्दस और बहुत कंसेक्शल कोश्ण है एक एक कोश्ण मैंने आपको समझा दिया नोट डाउन कोशन नमार नेक्स देखेंगे एज रीलेटेट प्रोब्लम मैंने अपने एक टीचिंग कैरियर में यही देखा है कि बच्चों को एज रीलेटेट प्रोब्लम बहुत प्रिसान करते हैं उनसे क्योविशन नि बनती समझ में नहीं आता किसमें मैं अटिप्लाई करें किसमे एड करें, किसमें सब्ट्रेक करें, पूरी वीडियो ध्यान से देखना, ऐसा हो नहीं सकता कि आपको समझ में आए, असंभव हो टास्क गई है, ठीक है, बस वीडियो को आप पूरा देखना बिना स्किप किये हुए, कोस्वन पढ़ते हैं, पहला कोस्वन क्या कह रहा है, 10 years hence, इसका मतलब क्या हुआ है, 10 years hence, अब इसका मतलब ना समझ में आए, तो परिसान मत होना, ठीक है, क्यों, देखो ध्यान से, यहाँ पे hence लिखा है, और यहाँ पे ego लिखा है, तो इससे भी आप पकड़ सकते हो, एगो का मतलब पहले की बात कर रहा है, और hence मतलब अब से future की बात कर रहा है, ऐसे समझ सकते हो, तो यह कह रहा है, कि अब से 10 साल बात, मतलब 10 years hence, मतलब अब से 10 साल बात, a man's age will be twice the age of his son, ठीक है, मतलब आदमी की age अपने बेटे की 10 गुना हो जाएगी, अपसे 10 साल बात, हमें पता नहीं है, तो सबसे पहले करते कैसे है, let's present, हमेशा present करना है, ठीक है, present age of father, father की present age को क्या मानेंगे, हमेशा, x, है न, let's present age of son, son की age को क्या मानेंगे, y, ठीक है, अपसे 10 साल बात, अपसे 10 साल बात, मालनो, अभी 2024 चल रहा है, मैं 30 साल का हूँ, तो अपसे 10 साल बात, मतलब 2034 में मैं कितने साल का हो जाओंगा 34 साल का ठीक है वो 40 साल का क्योंकि अभी मैं 30 साल का हूं तो 40 साल का हो जाओंगा ठीक है क्या हुआ मेरी एज में 10 एड हो गया अब आप तो रुके होए नी रिख गये ना भाई मेरी उमर बढ़ रही है तो आपकी भी तो एज बढ़ रही है तो अप से 10 साल माद मतलब 10 यह लूयुक्त और ऐैंस है वह 10 एंध ट lado के इस संसे हो जाएगे देख फस न यह जाएगे x plus 10 ठीक है और 10 year hence sun sun age कितनी हो जाएगी हमने कितनी मानी है y plus 10 ठीक है यह हो जाएगी condition क्या कह रहा है अब देखो condition क्या कह रहा है यहाँ पे दोनों की age बराबर लिखे लो मतलब x plus 10 एक bracket में और is equal to करके y plus 10 दूसर bracket में अब वो क्या कह रहा है man age will be twice the age of his son मतलब बेटे की उमर की दुगनी तो 2 से यहाँ multiply करो कि हाँ यह बच्चों को बड़ा confusion रहता है हमेशा याद करना यहाँ पे note down करके लिख लेना हमेशा जो छोटा होता है उसकी age में multiply करते है चाहे language कुछ भी लिखी हो तो यहाँ पे छोटा कोन है son तो son की age में 2 से multiply तो यहाँ से कितना हो जाएगा x plus 10 equal to 2y plus 20 अब क्या करेंगे इस 10 को इधर और इस 2y को इधर तो क्या जाएगा x minus 2y equal to 20 में से 10 होए तो 10 यह हो गई equation 1 किलिए रहे यहाँ तक अब आगे देखो यह होगई equation 1 अब क्या क्या रहा है 10 years ago अभी देखो 2004 चल रहा है मैं 30 साल का हूँ तो 10 years ago मतलब पीछे 2014 में मैं कितने साल का हो जोगा 20 साल का कैसे निकाला आपने 30 में से 10 minus कर दिया तो 10 years ago यहाँ क्या लिखेंगे हम 10 years ago 10 years ago father age कितने होगी ध्यान से देखना father age equal to x minus 10 और son age कितने होगी son age equal to y minus 10 यहाँ तक के लिए रहे अब क्या करना है वही चीज दोनों को equal रख लो x minus 10 एक ब्रेकेट में is equal to y minus 10 एक ब्रेकेट में ठीक है man was four times as old as his son मतलब वह अपने बीटे का चार गुना है तो मैंने क्या बता है था हमेज़ा किस में multiply करेंगे चोटे में तो चोटा कोन है बीटा तो यह इस में four की multiply यहाँ पर निक बीक लेना क्या होगा यह x minus 10 equal to four अंदर जाएगा तो four y minus 40 अब क्या करेंगे 10 को इधर और इसको इधर तो कितना जाएगा x minus four y equal to minus 40 plus 10 तो कितना जाएगा x minus four y equal to minus 30 यह होगई equation 2 किलियर है यहाँ तक मेरे ख्याल से सारी समझ्या समझ में आ रही होगी कोई दिक्कत नहीं है अब यह सब चीज addicted और equation को solve करते हैं थीक है यह मिटा दिया मैंने और यह मिटा दिया थीक है क्यूंकि यह आपने लिख लिया होगा थीक है अब दोनों की age यहां लिख लिते है क्या है भाई देखो ध्यान से x minus four y equal to minus का 30 और इधर से कितना आया X minus 2Y equal to 10 ठीक है यह दोने को यह सनावे क्या करते थे as usual हमीशा की तरह minus करतेंगे यह line खीच दिया इसे बड़ी सी मैंने और minus कर दिया तो यह minus यह minus है तो plus और यह plus है तो minus कितना हो जाएगा आप देखो इस X से यह X कर दिया यह minus होगा यार plus नहीं minus minus क्योंकि plus है तो minus होजागा तो minus का 30 और minus का 10 मतलब minus का 40 minus कर दिया 2 खाँ जाएगा डिवाइड में तो यहां से कितना जाएगा Y equal to 40 upon 2 मतलब कितना जाएगा 20 तो भाई यहां से हमारा Y आगया कितना है 20 आई बाद समझे अब Y को क्या करना है Equation 1 में put कर देता हूँ क्या लिख रहा हूँ Putting value of Y value of Y in equation 1 equation 1 में put कर देता हूँ तो क्या है भाई equation X minus 2Y equal to कितना है 10 तो X minus 2 into Y कितना है 20 equal to कितना जाएगा 10 तो यहां से कितना जाएगा X minus 40 equal to 10 हमें X निकालना था तो इस minus 40 को उधर ले जाएगे तो कितना जाएगा X equal to 10 plus 40 मतलब कितना आगया 50 तो मतलब X कितना आगया 50 हम से क्या पूछा है percentage तो percentage father कितने साल का है भी 50 साल का और beta कितने साल का है 20 साल का आई बास समझ में तो इस तरीकी से इस कोशन को करना होता है बहुत ही सिंपल और बहुत सांदार कोशन होते हैं आराम से देखना एक एक केज़ टैप समझना जितनी बाते बताई ही मैंने उसको note down कर लेना आपको समझ में आ जाएगा आई बास समझ में अच्छे से देखना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एन सब्साइब कर देना और बैल आइकन दबा लेना ताकि जैसे मैं कोई नए वीडियो डालो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए इसको note down करो question number अगला करते है if the twice the age option in years is added to the mother's age मतलब हम क्या कर रहे है सबसे पहले हमें age नहीं पता तो क्या लिखेंगे let's mother age mother age equal to क्या मानी मैंने mother's percentage percentage मानते है mother's mother present age कितनी हो जाएगी ये मैंने मानी x और क्या हो जाएगी let's son's urgent age ये कितनी मानी मैंने y अब जो condition कहा रहा है वो देखो if twice the son's age ये son की age का twice मतलब दुगना is added to the mother age mother की age में add कर देता हो तो कितना हो जा रहा है इनकी age का सम कितना हो जाएग 70 मतलब क्या लिख रहा हमे x plus 2y equal to 70 ये चीज कितने लोगों को समझ में आई और कितनों को समझ में नहीं आई इसी के किलियर करो देखो क्या है if twice the son's age son's age कितनी है y इसका twice कितना हो जाएगा 2y is added to the added इसको add कर रहा हूँ 2y को किसमें mother की age में इन दोनों की age का समझ कितना हो जाएगा 70 आई बाद समझ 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 में अब अगली कंडिशन देखो second case but if twice the mother says अब क्या क्या रहा है second condition कि mother की age का twice मजएग की age कितनी है x तो इसका twice इसको कैसे करें equation तो हमने बना ली अब देखो आप इसमें elimination substitution कुछ भी लगा लो इसका answer नहीं आएगा क्यों यह बहुत बढ़ी है कैसे देखो जो first equation में y के साथ coefficient में है वो second equation में x के साथ coefficient में है और जो first equation में यहां कुछ नहीं है तो one first equation में जो x के साथ multiply में है coefficient में x का जो coefficient है वही second equation में वही second equation में देखो ज्यान से वही second equation में y का coefficient है आई बाद समझ में ऐसे करके लिख लेना जैसे मैंने लिखा यह special case का question है अब इस तरह के question को कैसे करते है ज्यान से देखना बहुत अच्छे समझना सबसे पहले क्या करेंगे इन दूनों equation को add कर देंगे तो यहां में लिख रहा हूं ज्यान से देखना adding adding equation equation 1 plus equation 2 दोनों को add कर देंगे तो क्या हैगा देखो ज्यान से x plus 2y plus 2x plus y equal to कितना जाएगा 70 plus 95 कितना जाएगा ज्यान से देखो तो x और 2x मिलके कितना जाएगे 3x plus 2y और y मिलके 3y equal to कितना जाएगा 165 किलिया रहे यहां तक अब क्या करेंगे 3 common ले लिया x plus y equal to कितना जाएगा 165 तो यहां से कितना जाएगा x plus y equal to 165 upon 3 यह किस से कर जाएगा 15 15 15 तो यहां से कितना जाएगा x plus y equal to 55 यह होगी मेरी equation third किलिया रहे अच्छे से समझ में आया मेरी ख्याल से समझ में आगया होगा तो यहां पर लिख लिता हूँ मैं जो equation आई ना वो यहां लिख लिता हूँ मतलब x plus y equal to 55 यह होगी मेरी equation third किलिया रहे यहां तक अब यहां करना है द्यान से देखना अब add किया अब दोनों को subtract करना है द्यान रखना ऐसे ही करने का यह तरीका है कि subtract subtract equation 1 minus equation 2 अब 1 में से 2 को minus करना है 1 कुन सी है x plus 2y एक bracket में minus bracket में 2x plus y is equal to 70 एक bracket में minus 95 bracket का यह उच करना बना आप बिलत कर दोगे जहान रखना तो यहां से कितना हो जागा x plus 2y अब यह minus अंदर जाएगा तो minus का 2x और minus का y is equal to किता हैगा 70 minus 95 solve करते हैं इसको तो देखो x में से minus का 2x गया तो minus का x 2y में से y गया तो plus का y equal to कितना हो जागा यह 95 तो minus का 15 यह होगी मेरी equation 4 आई बास समझ में clear है मेरे क्याल से समझ में आगया होगा यहां लिख लिक लेते हैं equation 4 तो क्या आई minus x plus y equal to minus का 50 clear है यह होगी equation 4 मेरे क्याल से समझे में आगया होगा अब क्या करेंगे दिखेंगे दिखेंगे अब फिर से बहुत ही संदर को संस कंचेप का को सले में एक फिर से दोनों को एड कर देंगे फिर से क्या करेंगे एडिंग equation 4 plus equation 3, दोनों को add कर देंगे, तो क्या होगा है ध्यान से देखो x plus y plus bracket में minus x plus y is equal to 55 bracket में 55 plus bracket में minus 50 तो यहाँ देखो, अब अंदर भेज दो, bracket खोल दो तो कितना हो जगा, x plus y plus minus, minus का x और plus plus, plus का y और इज़र कितना जगा, 55 minus 15 तो देखो, x से x कर दिया, तो y और y मिलके कितने हो गए, 2y is equal to कितना, 40 तो y is equal to 40 upon 2, मतलब y equal to 20 तो बेटे की h कितनी आ गए, 20 साल तो यहां लिख लेते हैं, y कितना है y equal to 20 आई बात समझ में, अब क्या करेंगे इस y को equation 1 में रख देते हैं, ठीक है, ध्यान से देखना है ना, तो मैं क्या लिख रहा हूँ, putting putting value of y value of y in equation कौन से equation, third में रख दो, fourth में रख दो, किसे में भी रख दो, one में रख दो, खहीं से भी आन सार जाएगा, 4 में से किसे में भी रख दो, इसको रख देते हैं, यह ज्याद आसान है, in equation, third ठीक है, तो third equation क्या है, x plus y equal to कितना है 55, तो यहाँ से कितना जाएगा, x और y कितना है मेरा, 20 equal to 55 तो यहाँ से कितना जाएगा, x equal to 55 minus 20 मतलब x equal to 35, बहुत ही जवरदस question है, ultimate conceptual question है, दो concept mix करके यह question को दिया गया है, अच्छे से देखना, एक एक पॉइंट समझना, ultimate question है, फिर repeat कर रहा हूँ, exam में आगया, तो एक बार को तोते खुल जाएंगे, उल जाएंगे, पता ही नीचे लेगा, करना कैसे है, एक एक पॉइंट लिखना, जो बात बताई, मैने उसको कोपी में लिख लेना, क्योंकि आपको एक साल तक याद रखना है, तभी आप इसको याद रख पाऊगे, और तभी समझ पाऊगे, कोपी में अच्छे से एक पॉइंट एक एक बारी की से लिखना, जितना मैंने आपको बताया, वीडियो अच्छी लगे, तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना, और बैल लाइक अंद आपा लेना, कि जैसे मैं कोई ने वीडियो डालू, उसका नोटिश विकेसन आपको त एक चीज, तू इयर्स एगो, ध्यान से, पहले लाइन पड़ो, आपको सुनको पूरा पढ़ते नहीं हो सही से, तू इयर्स एगो, मतलब दो साल पहले, दो साल पहले, और फादर वाज, फाइब टाइम्स, एज ओल्ड, एज हीस सन, कैसे करेंगे ध्यान से रखना, जब भ लेट्स परजेंट एज ओफ फादर, कितना मालेंगे इसको, एक्स, और उसी तरिक से, लेट्स परजेंट एज ओफ सन, कितना मालेंगे, वाई, ठीक है, यहां तर, मेरे ख्यालते कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, समझ में आया होगा, बहुत अच्छे से, अब क्या कह रहा एज, फादर, एज, कितनी हो जाएगी, एक्स, माइनस टू, ठीक है, और संस एज, यह कितनी हो जाएगी, वाई, माइनस टू, ठीक है, यहां तक समझ में है, दोजार चोबीस है, मैं अभी 30 साल का हूँ, तो दो साल पहले, 2022 में कितने साल का हूँगा, 28 साल का, कैसे निकाल 2 is equal to y minus 2 थोड़ा gap देना देखो मैंने gap दे रखा है क्यों father was five times as old as his son मतलब father जो है वो अपने बीटे का 5 गुना है तो जैसा कि मैं पहली वीडियो में बता चुका हूँ जिस बच्चों ने नहीं देखा है वो उनको जाके देख लो concept के लिए रो जाएंगे guarantee है मेरी हमेशा छोटे में multiply करते हैं छोटा कोन है sun तो sun में multiply करेंगे किस से 5 से तो यहाँ से क्या बन जाएगा x minus 2 equal to 5y minus 5 2 जा 10 अब क्या करेंगे इसको इधर और इसको इधर तो क्या जाएगा x minus 5y equal to minus 10 plus 2 तो क्या equation बन गई x minus 5y equal to minus का 8 यह होगी मेरी equation 1 के लिए रहे हैं यहां तक आया समझ में अब देखो यहाँ पर अगली condition two years later यहाँ पर लिख लितना है two years later ठीक है later father age father age और son's age मतलब बेटी की उमार ठीक है father की age कितने हो जाएगी x plus 2 और son की कितने हो जाएगी y plus 2 भाई अभी देखो न 2024 चल रहा है मैं 30 साल का हूँ तो दो साल बार मतलब 2026 में मैं कितने साल का हो जोंगा 32 साल का कैसे आपने निकाला 30 में दो एड़ करते हैं वही तो लिखा है मैंने ठीक है 30 यहाँ पर कितना है x और 30 यहाँ कितना है y आई बात समझ मैं के लिए रहा था अब देखो क्या करा है अब मैंने क्या बताया था इन दोनों को एज उ Priija7 हीज मतलब फादर की एज क्या है जोव सन की एज है अब इस एज विल बी एट मोर धैं टी टाइमस मतलब थ्री टाइमस जो एज है उस से कितनी जादा है आए ज्यादा यह चीज मैं आई की नहीं सबसे ज़रूरी चीज यही है आई बार समझ में अब इसको नोट डाउन करते हैं तो क्या हो जागा यह x प्लस 2 इकॉल टू 3y प्लस 3 टू या 6 प्लस 8 तो यहां से कितना जागा x प्लस 2 इकॉल टू 3y आठ और चे 14 अब यह 3y इधर और 2 इधर तो कितना जागा x माइनस 3y इकॉल टू 14 माइनस 2 तो यहां से कितना जागा x माइनस 3y इकॉल टू 12 यहां तक क्लियर है यह हो गई मेरी equation यहां तक समझ में है की नहीं मेरी ख्याल से समझ में आ जा हुगा बहुत सिंपल सा question था अब क्या करेंगे सब को मिटा देते हैं दोनों equation जो है उसको लिख लिख लिते हैं यह पूरा मिटी है मेरा तो पहली equation कुन सी है यह लिए पहली equation को बापस से लिख लिता हूँ x माइनस 5y इकॉल टू माइनस का 8 यह मेरी equation 1 थी ठीक है इसको मिटा दिया second equation क्या है x माइनस 3y इकॉल टू 12 coefficient यहाँ पर already बराबर है तो हमें किसी से multiply subtraction नहीं करना है तो क्या करना हूँ लाइन खीज देता हूँ x यह माइनस यह माइनस है तो प्लस और यह प्लस है तो माइनस तो यहाँ से कितना आ जाएगा द्यान से देखो x से x कर दिया यहाँ से कितना आ रहा है 5 में से 3 गए तो माइनस का 2y और माइनस का 8 और माइनस का 12 तो माइनस से माइनस कर दिया तो y इकॉल टू 20 अपोन 2 तो y इकॉल टू कितना आ गया 10 clear है मतलब बेटा कितने साल का है 10 साल का clear है अब यहाँ देखो क्या कर रहा हूँ मैं ध्यान से देखना ठीह है यहाँ पे देखो अनसानी से यहाँ पुट कर देखता हुँ मैं क्या लेकरा हूँ putting putting value of y value of y in equation कौनशी equation भाई कौनशी equation है in equation 1 में रख दो 2 में रख दो खईंपे भे रख दो in equation 1 equation 1 क्या है x minus 5y equal to minus का 8 तो यहां से कितना आएगा x minus 5 into y कितना है 10 equal to minus का 8 तो यहां से कितना आएगा x minus 50 equal to minus का 8 50 उधर जाएगा तो क्या आएगा x equal to minus का 8 plus का 50 तो यहां से कितना आएगा x equal to 42 आई बाश समझ में तो मतलब किते साल गया और दो साल पहले यह किते साल का होगा आठ साल का क्या इसके पांच गुणा है यह देखो करके देख लो तो 42-2 और ये कितना हो जाएगा 10-2 तो ये कितना जाएगा 40 और ये कितना जाएगा 8 बंजा 8 फाइव जा क्या ये इसके 5 गुरा है बिल्गूल है मतलब मेरे अंसर सही है इस तरीके से आप चेक भी कर सकते हो आई बात समझ में भुँद सिंबल था भुद साधारण सा कोस्न था बहुत अच्चे से मैंने आपको समझा दिया सिंबल सिंबल साइग कोज़न है कोई बहुत मुस्किल नहीं है बस line to line पढ़ते जाओ उसको decode करते जाओ world में दिया हुआ है mathematically form में लिखते जाओ और solve करते जाओ आई बात समझ में आप सबसे बड़ी गलती यही करते हो कि question को पूरा नहीं पढ़ते हो जीतना समझ में आया वहीं से start कर देते हो और फिर खुस होते हो कि मेरा answer सही है जो की सही नहीं होता है जब तक question पूरा clear नहीं होगा आपका answer नहीं आएगा पहले question पूरा समझो फिर उसको solve करने के लिए pen उठाओ आप सबसे बड़ी गलती यही करते हो अच्छे से समझ में आया तो note down कर लो question number next देखते हैं note down कर लो इसको question number next देखेंगे थोड़ा पुराना question है लेकिन बहुत conceptual question है यकीन मानो maximum बच्चे इस question को गलत करेंगे यकीन मानो करके भी देखेंगे आप video post करके इसको note down करो आपका answer गलत आएगा क्यों क्योंकि आप इस question को आपने समझा ही नहीं question क्या कह रहा है the age of the father is twice the ध्यान से पड़ो twice the sum of the ages of his two children इसको underline करना क्या दिया हुआ है two children कैसे करेंगे ध्यान से देखना ध्यान से समझना let सबसे पहले as usual जो हम हमें इसा की तरह करते है let present age of father father की present age को मैंने क्या मान लिया x मान लिया ठीक है ध्यान से देखना और फिर क्या कर रहा हूँ let's present age of his two children क्योंकि दो बच्चे है ना two children ठीक है उनसकी age क्या मान लिया रहा है मतलब दो बच्चे है उन दोनों की age को मिला के कितना हो रहा है y अब क्या क्या रहा है ध्यान से देखो the age of the father ध्यान से is twice the sum of the age of his two children जो father की age है father की age कितनी है x वो बच्चों की age के दूगनी बच्चे की age कितनी है y और उसकी दूगनी के बराबर है यह चीज समझ में आई कि नहीं यही हो गई मेरी equation 1 इतना ही था बस अब क्या कह रहा है after 20 years अब यहाँ पर देख रहा है यहाँ पर गल्लत करोगे आप after 20 years x और 20 सालवाद x प्लस 20 और sun 2 tw sun's age यह कितनी हो जाएगी ध्यान से देखना 2 माना न तो यह y और y अब इसमें क्या करेंगे कुछ बच्चे यह add करके कहेंगे सर सही है यही सबसे बड़ी गलती करेंगी आपने क्यूं आपने 2 एक में add किया यहाँ पर 1 और 2 आएगा 1 और 20 आएगा क्यूं भाई 2 बच्चे हैं तो दोनों 20 साल बढ़ेंगे न आगे भाई 2 बच्चे हैं तो दोनों 20 बढ़ेंगे तो दो बार add होगो न यहाँ पर कितना है 2, 2 son है तो इसलिए दो बार add करेंगे, इसलिए ये question important हो जाता है, आई बाज समझ में, तो ये होगा इसका, क्या क्या रहा है, 20 years, his age will be equal to the, इसका, मतलब father की age जो है, क्या होजएगी, father की age कितनी है, x plus 20, तो x plus 20 जो है, वो equal किसके, y plus 40 के, आई बाज समझ में, अब क्या करेंगे, यहां से देखो तो इस ये 20 उदर, और y इदर, तो यहां से कितना जागा, x minus y equal to 20, ये चीज समझ में, आई की नहीं, ये होगई मेरी equation second, clear है, बाज हो गया, इतना आपने कर लिया, मतलब हो गया, तो direct यहां पर ये value, put कर दो, क्या लिख रहा हूं में, from equation 1, putting value of x, value of x, in equation 2, x कितना लिखा हूँ है, 2y, यहां पर रख दो, तो देखो जहां से, क्या लिख रहा हूँ है, x लिख रहा हूँ है, 2y, तो 2y minus y equal to कितना हो जागा, 20, तो y equal to कितना है, 20, मतलब बच्चे कितने साल के है, 20 साल के, दोनों की age, दोनों की age कितनी है, 20 साल के, अब 20 साल में एक 14 साल का, एक 6 साल का, एक 10 साल का, एक 8 साल का, एक 12 साल का कैसे भी, दोनों की क्यों की है है, अब y को फिर से equation 1 में लिख दे रहा हूं, मैं क्या लिख रहा हूं, putting value of y in equation 1, equation 1 कुन सी है रही, तो क्या लिख रहा हूं, मैं x equal to 2y, तो यहां से कितना जाएगा, x equal to 2 into y कितना है, 20, तो मतलब x equal to 40, तो पापा कितने साल का है, 40 साल का, आई बात समझ में, ultimate question था यह, बेसर थोड़ा पुराना question था, कहां गलती करते आप, वो चीज मैंने avoid करने की खोशिस की है, आपको well explained करवाया, एक एक चीज समझ चाही, अच्छे से note down करना, वीडियो अच्छी लगे, तो like and subscribe कर देना, और bell icon दबातेना, ताकि जैसे में कोई नई वीडियो डाले लो, उसका notification आपको तुर्णत मिल जाए, मिलते हैं अंगली वीडियो में, बहुत अच्छे question की साथ, तब तक के लिए, bye bye दोश्तों, अब तक हम इसमें, तीन टाइप के question कर चुके है, सबसे पहले मैंने क्या करवाए था, numerator and denominator वाला, दूसरा मैंने क्या करवाए था, easy related problem, और तीसरा मैंने क्या करवाए था, number based problem, जिसमें हमें ऐसे दे रखा था, 2 digit का सम इतना है, या digit based problem भी बूल सकते है, आज से हम क्या करे most important है, अभी 2024 में इसका एक बहुत अच्छा question आया था, वो भी कराऊंगा, लेकिन इसको समझते हैं पहले और फिर करते हैं, ठीक है, देखो पहला question क्या कह रहा है, ध्यान से समझ ला, the larger of the two supplementary angle, exceed the smaller by 18 degree, ठीक है, find them, मतलब हमें पता है supplementary angle क्या होते है, तो supplementary angle, वह एंगल ह हैं, जिसमें 2 angle का sum 180 हो, तो सबसे पहले क्या करेंगे, let's, first, first नहीं smaller angle, let's smaller angle, smaller angle, equal to x, smaller angle को मैंने क्या माल लिया, x, तो larger angle क्या हो जाएगा, larger angle, ठीक है, larger angle कितना हो जाएगा, देखो, larger जो है, वो smaller से exceed हो रहा है, मतलब बढ़ जा रहा है, तो smaller कितना है, x, तो इसे 18 बढ़ जा रहा है, तो कितना हो जाएगा, x plus 18, ठीक है, degree, ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक, मेरी ख्याल से कोई समस्या नहीं होगी, अब हमें पता है, supplementary angle क्या होते हैं, supplementary angle होते हैं, कि smaller angle, smaller plus larger, ठीक है, दोनों कसम कितना हो, 180, मतलब जब दो angle कसम कितना हो जात तो x, plus larger कितना है, हमारे पास, x plus 18, और इन दोनों का सम कितना है, 180, यहां तक मेरी ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, समझ में आ गया होगा, अब क्या करेंगे, x plus x, कितना हो गया, 2x plus 18, इकोल टू कितना हो जागा, 180, तो यहां से कितना आ जागा, 2x इकोल टू 180, म यह कितना जागा, 162, मतलब 2x जो आ गया, वो किसके बराबर है, 162 के, मतलब x इकोल टू कितना आ जागा, 162 अपोन 2, इसको काड़ दिया, तो x इकोल टू कितना आगा, 81 डिग्री, और 81 क्या है, मेरा, smaller angle, तो मतलब smaller angle पता चल गया, मुझे, smaller, smaller angle, यह कितना हो जागा, जी इसमें x लिख दो, 81 की जागा, x, तो कितना जागा, 81 प्लस 80, इकोल टू कितना हो जागा, 90, 90, इन दोनों को add करके देखो, क्या 180 आ रहा है, बिलकुल आ रहा है, आई बस समझ में, तो इस तरीक से इस question को हमें एकजाम में करना होता है, बहुत simple सा question था, एकजाम में बहुत frequently आते हैं, mcq में बहुत जागा, पूछने के चांस है, तो अच्छे से करना, note down करना, जितनी बात बताईए, उसको लिख लेना, अच्छे से, आई बस समझ में, अगर फिर भी आपको कोई doubt हो, तो मेरे से comment section में पूछ लेना, यह हमारा question number 1 था, figure base, अब question number 2 करते हैं, ध्य simple था करेंगे, हमें क्या दे होगा है, ABCD एक rectangle है, और हमें क्या find the value of x and y, अब इसको करेंगे कैसे, हमें rectangle की property बता है, कि भाई rectangle में क्या होता है, आमने सामने की side बराबर होती है, तो यह इसके equal, देखो मैं marker से बता देता हूँ, है ना, यह वाली side, यह वाली side, इसके equal होगी ठीक है, आमने सामने side equal होती है, और यह वाली side इसके equal होगी, आई बात समझ में, इस तरीके से, करेंगे कैसे, ध्यान से देखो, हमें जो दिया हुआ है, मतलब x plus y, x plus y किसके equal है, 22 के, क्योंकि आमने सामने यह है ना, तो मैं यहाँ से क्या लिख लेता हूँ, x plus y equal to 22, यह ह पूसरे में क्या दिया हुआ है, यह वाली side इसके equal, मतलब x minus y कितने के equal है, 16 के, यह हो जाएगी मेरी second equation, मतलब x minus y equal to 16, यह हो गई मेरी equation second, कुछ नहीं करना है, हो गया, बहुत बच्चों वाला को सुन था यह, लेकिन exam exam में आता है, तो हमसे हो नहीं पाता है, कैसे, हो जाएगा, देखो ध्यान से, add कर दिया, तो normal इससे यह कर दिया, x और x मिलके कितने होगे, 2x, और यहाँ से कितना जाएगा, 22 plus 16, तो 2x equal to कितना आ गया, 38, तो x equal to कितना आ गया, 38 upon 2, इससे यह कर दिया, मतलब 19, x की value कितने आगी मेरी, 19, किलिए रहे यहां तक, यह मेरा x आ जा, अब x को किसी एक equation में रख दो, तो मैं क्या लिखना हूँ, putting, putting, value of x, value of x, in equation कौन से, किसी में भी रख दो, 1 में रख दो, 2 में रख दो, 2 में रख दो, दोनों से आन सार जागा, मैं 1 में रख देता हूँ, in equation 1, equation 1 क्या है, x plus y equal to 22, x कितना आ आया, मेरा 19, तो मैं क् y equal to कितना जागा, 22 minus 19, तो y equal to कितना जागा, 3 unit, कितना जागा, 3 unit, इस तरीक से ये भी 3 unit, और ये कितना जागा, 19 unit, क्योंकि हमें पता नहीं ना, कि मिटर में है के centimeter में, आई बर समझे में, तो इस तरीक से ये question को करना होता है, बहुत simple सा, बहुत साधारन सा question था, 3 number में आ तो हमें ये सारी चीजे strike नहीं कर पाती, क्योंकि हम recall नहीं कर पाते, तो जितनी बात मैंने बताई, उसको अच्छे से note down करके लिख लेना, notes बना के, कि सरने वीडियो में बोला था, कि rectangle में आमने सामने की side equal होती है, मतलब इन दोनों को equal कर दो, और इन दोनों को equal कर दो, औ अंसर आजाएगा, आई वाज समय में इस तरीक से इस question को कड़ना होता है, बहुत ही साधरान सा question था, note down करो, question number next करते हैं, अब देखो, question number next, maximum बच्छे इस question को समझे नहीं पाएंगे, कि sir कड़ना कैसे है, ठीक है, ध्यान से देखो, the length of a room exceeds its breath by 3 meter, जो length है, वो breath से 3 meter से length is increased by 3 meter, and breath is decreased by 2 meter, the area of a room remains the same, अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात है, कि sir, area की चीज़ का लेंगे, square का, rectangle का, trapezium का, triangle का, देखो, normal सा common sense का कुछतन है, room की से में होता है, length into breath से में, अब कोई बच्छा बेवकूफ सा होगा, अड़ जाएगा, कहेगा, नहीं sir, मैं तो square की से म room नहीं होता है, बहुत rare होता है, normally length rectangle की shape में होता है, length बड़ी या breath चोटी, या breath बड़ी या length चोटी, ठीक है, अपनी room को भी देख लेना, तो उसी साब से करेंगे, कि हमारा room कैसा है, rectangle shape में, अब condition पढ़ता है, क्या कह रहा है, the length of a room exceeds its breath by 3, breath से कितना 3 बढ़ जा रहा है, तो मैं क्या लिखूंगा, breath let's, let's breath, b, r, e, a, d, t, h, breath of room, equal to कितना है, x, breath को क्या मैंना, मैंने x, तो क्या हो जागा, length, length of room, ये कितना हो जागा, ये breath से 3 बड़ जा रहा है, यहां अलग-अलग variable नहीं मानेंगे, बच्चे यहां अलग-अलग variable मानके, answer गलत कर देंगे, ग जी समय में आई कि नहीं, आज बाद समय में, अब area निकालता है, area क्या होता है, area equal to, area equal to rectangle का length into breath, यह होता है ना area, b, r, e, a, d, t, h, breath, length कितनी है, length है मेरी x plus 3, और breath कितनी है, x, यह होगी मेरी equation 1, यहां तक कोई समझ सेया, नहीं होनी चाहिए, अब आगे की case केस पढ़ते है ठीक है, if the length is increased by 3 meter, कौन सी length, यही वाली length, इसी वाली length को अब मैं 3 से बढ़ा दे रहा हूं, जान रखना, अच्छे से, length यही है में, क्योंकि length यही है, तो अब मैं क्या लिख रहा हूं, 80Q, according to question, length क्या हो जाएगी मेरी, length, जान से देखना, length of room, ठीक है, कितनी हो जा रही ह is increased by 3, तो पहली कितनी थी, x plus 3, x plus 3, और अब क्या हो गई, ध्यान से देखना, अलग मारकर से लिख रहा हूं, 3 से बढ़ गई, ठीक है, तो यह कितना हो जाएगा आप, x plus 6, कितना हो जाएगा यह, x plus 6, यहां तक कोई दिखका, second case पड़ो, and breath is decreased by 2 meter, breath को, तो breath लिख लिख हैं, breath, breath of room, यह कितना हो जाएगा, breath कितनी मानी है, मैंने, देखो, x, तो x से, यह दो कम हो जा रहे है, तो x रहा, और इससे, दो कम हो जाएगी, तो क्या लिखेंगे, x minus 2, यह चीज समझे माई ही कि नहीं, अच्छे से, अब क्या कहा रहा है, area, इस case में area निकालेंगे, area क् इकल टू, वही, l into b, l कितना है मेरे पास, यह, x plus 6, और यहां से कितना है, x minus 2, यह हो गई मेरी equation 2, ठीक है, अब देखो, जो main चीज है, the area of room remains same, इसको देखो, यहाँ पे अलग मारकर से लिख रहा हूँ, ठीक है, आपको तब ही समझ में आएगा, कि यहाँ पे देखो, area of room remains same, कि जो area है room का, वो दोनों case में same है, आई बास समझ में, दोनों case कौन से, यह वाले और यह वाले, ठीक है, तो देखो, यह भी area के equal है, यह भी area के equal है, तो equation 1 and 2 से यह दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे, बिल्कुल हो जाएंगे, तो वही लिख रहा हूँ, मैं, क्या बराबर, तो मतलब यह जब इसके बराबर है, यह इसके बराबर है, तो यह दोनों भी तो आपस में इकल हो जाएंगे, तो मैं क्या लिख रहा हूँ, x और x plus 3 equal to, कितना लिखा है, x plus 6 और x minus 2, यह चीज समझ में आई कि नहीं, अब इतना आपको समझ में आ गया, बस हमारा काम हो गया, देखो, question हो गया हमारा, यह मिटा देता हूँ, मैं इसका काम थाई नहीं कुछ, मतलब लिख लिया होगा आपने, यह कहने का मतलब यह नहीं है, कि कुछ भी काम नहीं था, इसे पर तो question है, अब इसको solve करना है, solve करेंगे, तो कैसे करेंगे, इसको अंदर बेज 3x, उसी तरीक से x की multiple है, इससे तो क्या जागा, x square, फिर x की से, तो minus का 2x, फिर 6 की, तो plus का 6x, और 6 2 यह 12, मतलब minus का 12, किलिया है, देखो, अब x square से x square कर दिया, क्या बचा, 3x is equal to, यहाँ देखो, 6 minus का 2, और यह, तो कितना जागा यह, तो कितना रहा है, 4x, और minus का 12, कि इस 12 को ले जाओ, इधर, और इस 3 को ले जाओ, तो कितना जागा यह, 12 is equal to, 4x minus 3x, तो यहाँ से कितना जागा, 12 equal to x, मतलब x आजा, x मेनी कितना मानी थी, length, मतलब मेरी breath कितनी आ गई, 12 unit, कितनी आ गई, 12 unit, किलिया रह, अब length निकालना है, तो length कितनी हो जाएगी, length equal to, length कि कितनी हो मेरी, x plus 3, x कितना है, 12, तो मतलब 12 plus 3, मतलब कितना जागा, 15 unit, इस तरीके से, एक ही variable मान के, इस question को solve करना था, दो variable मान के करोगे, तो answer उससे भी आ जागा, लेकिन बहुत लंबा आएगा, अई बास समझ में, unnecessary calculation हो जागी, और पहली बात तो दो variable मान के करना ही नह next question, वैसा ही same question है, बहुत जिवर्दस question है, note down करो, इसको अगला question करते है, question number 4 देखेंगे, अब तक का सबसे प्यारा question यही है, मतलब figure based question में, सबसे दंदार question अगर कोई है, तो वही यही question है, ultimate question है, ज्यान रखना, maximum अच्छे इस question को गलत करेंगे, समझी नहीं पाएंगे, क क्या लिखा हुआ है, इसको, area of rectangle, तो area of rectangle क्या होता है, हमें पता होता है, कि भाई, let's सबसे पहले क्या करेंगे, let's length, ध्यान से देखना हो, length of rectangle, let's length of rectangle को क्या माना मैंने, x, और breath को क्या माना, b, r, e, a, d, th, breath of rectangle equal to y, ठीक है, अब ध्यान से पड़ो, क्या क्या रहा है, area, area क्या होता है, area equal to, l into b, आई बाई समझ में, अब, a, t, q, according to question, क्या दिया हुआ है, जहान से देखो, the area of rectangle, gets reduced, reduced by 8 meter square, मतलब area क्या हो रहा है, 8 meter square से कम हो जा रहा है, तो area जो है, area यहाँ पर, area क्या है, यह l into b, l into b क्या हो रहा है, 8 meter square से, मतलब, minus का 8 meter square से कम हो जा रहा है, कब, यहाँ पर देखो, if, if its length is reduced by 3 meter, is equal to, कब, जब length को, length को क्या माना मैंने, x, length को reduce कर दे रहे हैं, 5 से, into, breath is increased by 3 meter, और breath को किसे increase कर दिया, y, मतलब y plus 3 से, यह चीज़ समझ में आई कि नहीं, आई बास समझे, यही line सबसे important है, यह समझ में आगए कि नहीं, क्यों, क्योंकि area ही तो है, area कैसे निकलता है, l into b से, तो वो कहा रहा है कि area, 8 meter square से कम हो जा रहा है, कब, जब हम length को 5 से reduce कर रहे हैं, और breath को 3 से बढ़ा रहे हैं, अब इसको solve करते हैं, तो यहाँ से कितना जागा, lb minus 8 equal to, x की multiply करो, तो xy, और यहाँ से यह जाएगा, तो plus का 3x, minus का 5y, और minus का 15, कि लिए रहे हैं यहाँ तक, अब क्या करेंगे, देखो, l into b, और l into b क्या होता है मेरा, xy, देखो देखो देखो, देखो देखो, l, यह हैं यह है, तो क्या हो जागा यह, xy minus 8 equal to, xy plus 3x minus 5, वो, 5y minus 15, कि लिए रहे हैं, अब देखो, इस xy से, यह xy कर दिए, minus 15 यहाँ सोट की यहाँ गया, तो क्या हो जागा, minus का 8 plus का 15 is equal to, 3x minus 5y, अब यहाँ से देखो, minus के 8 में से plus का 15 गया, तो 7 बचेंगे, तो यहाँ से कितना बचेंगा, 7, आज साथ 15, यह होगी मेरी equation 1, यहाँ तक समझे में आया की नहीं, ultimate को सुन था यह, अब second case पढ़ते हैं, दूसरा, क्या कहा रहा है, if, if we increase the length by 3 meter, तो length कितनी है हमारी x, तो length को मैं किसे 3 से increase कर दे रहा हूँ, और breath को, and breath by 2 meter, और breath को भी 2 meter से बढ़ा रहा हूँ, breath कितनी है य, तो breath को भी 2 meter से बढ़ा दिया, by 2 meter, the area, तो अब जो area आएगा, the area increase by 74, area क्या इससा होगा, x into y, तो मतलब x, y जो है, वो किसे बढ़ जा रहा है, पलस का 74 से, ये चीज़ समझ में है की नहीं, आई बास समझ में, ये दूसरी condition है, अब इसको solve करते हैं, क्या करेंगे, देखो, इसकी multiply करो तो क्या जागा, x, y, plus 2x, plus 3y, plus 6, इकोल तो कितना जागा, x, y, plus 47, तो x, y से x, y कर दिया, तो यहां से कितना जागा, 2x, plus 3y, इकोल तो 47, ओ, 47 नहीं है, बेटा, 74, अरे, 74 है, 47 नहीं है, 74 है, 74, minus 6, तो यहां से कितना जागा, 2x, plus 3y, इकोल तो 68, यह हो गई, equation 2, यहां तक समझ में, आया की नहीं, आई बास समझें, अब हो गया बस solve, equation 1 और 2 मिल गए, तो elimination यह substitution लगा, तो solve हो जाएगा, तो देखो, अब मैं दोनों equation को लिख देता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना, ठीक है, पहली equation क्या है, यह जिए, कि 3x, plus, minus, 3x, minus, 5y, equal to कितना है, 7, यह है मेरी equation 1, और दूसरी क्या है, 2x, plus, 3y, equal to, कितना, 68, यह है equation 2, किलियर है यहां तक, अब देखो, क्या कर रहा हूँ, मैं ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ठीक है, बहुत बढ़िया question है, दमदार question, इस पूरे को, मैं, 5 और 3 का लिजम क्या हूँआ, 15, तो 15, 5 को 15 मनाने के लिए, इसको मैं 3 से multiply कर दे रहा हूँ, दोनों साइड, ठीक है, और इधर क्या कर रहा हूँ, इसको 15 मनाने के लिए, इसको मैं 5 से multiply कर दे रहा हूँ, ध्यक है, into 5, किलियर है यहां तक, अच्छे से समझ में आया, तो अब मेरी equation क्या बन गई, देखो ध्यान से तो थिरी थिरी जा अलग पैंसे लेगे देता हूं ताकि आपको confusion ना हो थिरी थिरी जा 9x माइनस का 15y इकल टू 21 और यहां से क्या आएगा 10x प्लस का 15y is equal to 340 अब क्या करना है कुछ नहीं करना है हो गया 16 देखो ध्यान से सीधा सीधा add कर दो क्यूं क्यूंकि यह plus minus है तो सीधे सीधे add हो जाएंगे तो इससे यह कडिया तो यहां से कितना आ गया 19x equal to 361 किलिए रहे अब यहां पे इसको डिवाइड करेंगे तो कितना जाएगा x equal to 361 upon 19 तो यह जाएगा मेरे ख्याल से 19 वारी नहीं आपको पता होगा यह 19 का इसको आयर होता है तो यह पूरा-पूरा कितना जागा 19 ठीक है एक बार फिर भी कैलकुलेटर पर कल लेते हैं अपने इस अंतुष्टी के लिए ठीक है कि यह कितना आएगा यह देखो ध्यान से क्या अब लेंद्ध को x को किसी एक किवैशन है 1 इक्यूर्फ में पुट कर दो यह वाली मैं बिना मल्टिप्लाई वाली मैं यह मल्टिप्लाई वाली थी बिना मल्टिपलाई वाली है मतलब यह यह मेरी original equation है ठीक है तो इसमें put कर दो answer आज़ेगा क्या लिख रहा हूं मैं putting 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 value value of length length value of length means x value of length means x in equation 1 तो equation 1 कुन से ही तो यहां कितना हो जागा 3 into x कितना है देखो यहां से 19 minus 5y equal to 7 तो यह कितना हो जागा 19 तिया 57 57 और 7 को इधर ले जाओ तो minus का 7 और 5y को उधर ले जाओ तो 5y तो यहां से कितना जागा 50 equal to 5y तो y equal to कितना जागा 50 divided by 5 मतलब 10 meter तो इस तरीके से यह इसका पूर अंसर आया बहुत ही प्यारा बहुत जवर्दस कोसं था मेरे क्याल से समझ में आ गया हुआ एक एक point मैंने आपको समझानी की कोशिस किये ऐसा नहीं हो सकता कि आपको समझ में ना आए वीडियो को पूरी अच्छे से देखना बिल्कुल समझ के लिखना बिल्कुल समझ में लिएगा और वीडियो अच्छी लगे तू लाइकेंड सब्सक्राइब करना और बैल आइकन दबाना कि जैसे मैं कोई नई वीडियो डालू उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत विल जाए मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत अच्छे कोशन के साथ तब तक के लिए बा